हेलो एवरीवन, तो इस लेक्चर में हम लोग Wave Optics का कंप्लीट theory revision करने वाले हैं और उसके बाद JEE Main में जितने भी क्वेश्चंस आज तक पूछे गए इस टॉपिक के सब करने वाले हैं। तो जो लास्ट अटेम्प्ट हुआ है JEE Main का 2021 सितंबर, तब तक का क्वेश्चंस करेंगे। और स्टार्टिंग तो 2002 से हुआ है, तो 2002 से लेके 2021 के सितंबर अटेम्प्ट तक जितने भी क्वेश्चन है, तो अराउंड 105 JEE Main में क्वेश्चंस पूछे गए इस टॉपिक से, वो करने वाले, ठीक है। तो आप आपको टाइम अगर बचाना है आपका तो आप टाइम स्टैम्प मतलब डिस्क्रिप्शन में चले जाना, ठीक है। तो आपको कौन सा ईयर से कौन सा ईयर वाला कब स्टार्ट हो रहा है वो सबको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ना। फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ रहेगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। जैसे आपको अगर सिर्फ 2020 का देखना है तो वो कब स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, वो मिल जाएगा आपको। 2019 का देखना है तो वो मिल जाएगा, है ना। उस टाइम पे क्लिक कर देना, वो देख लेना, या पूरा देखना होगा तो पूरा देख लेना, ठीक है। जो भी मैं लिखने वाला हूँ वो सब आपको वो सब चीज़ एक PDF में मिल जाएगी। PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा या मेरे Telegram channel पर मिल जाएगा। फीडबैक बहुत ज़रूरी है, तो वीडियो देखने के बाद आपको फीडबैक देना चाहिए कि वीडियो कैसा लगा, क्या अच्छा लगा, क्या ख़राब लगा, ताकि फ्यूचर वीडियोस में वो सब चेंजेस इनकॉर्पोरेट करके और अच्छे वीडियोस बने, ठीक है। डाउट्स आप पूछ सकते हो, लेकिन टाइम स्टैम्प वाले मेथड से ही डाउट पूछना। तो टाइम स्टैम्प वाला मेथड का एग्जांपल कुछ ऐसा होता है, तो जब भी आप टाइम स्टैम्प वाला मेथड से डाउट पूछ लोगे, कमेंट एंटर करने के बाद आप देखना आपका जो टाइम लिखा गया वो ब्लू कलर में हो गया होगा। और ब्लू कलर में नहीं हुआ मतलब आपने गलत यूज़ किया, ठीक है। फिर से कमेंट को डालो, ठीक है। ट्राई करना पूरे लेक्चर को एक सीटिंग में ख़त्म करने का, चाहे कितना भी बड़ा लेक्चर हो जाए, क्योंकि मतलब <laughs> यूट्यूब में बहुत ज़्यादा इधर उधर की चीज़ें भी रिकमेंडेड वीडियो के कारण आप डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे। लेकिन अब तो बहुत ही कम दिन बचे हुए, तो अब उतना संयम होना चाहिए आप में, ठीक है। और अभी भी उतना संयम नहीं है, जब बारह चौदह दिन बचे हुए हैं तब तो आप मतलब क्या एग्ज़ाम की तैयारी क्या करोगे, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ मेरे वीडियो के लिए, किसी भी वीडियो के लिए, कोई भी चीज़ आप स्टार्ट करो, कोई बुक भी स्टार्ट करो तो ख़त्म करने की कोशिश किया करो, ठीक है, दूसरे दूसरे में जंप करने से पहले, है ना। और लाइक और कमेंट करना चैनल को सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। डिसलाइक भी करना अगर वीडियो अच्छा ना लगा तो, ऐसा कुछ नहीं कि लाइक he करना है। चलो theory revision स्टार्ट करते हैं। तो हाइगेंस प्रिंसिपल क्या होता है, या हाइगेंस प्रिंसिपल से रिलेटेड चीज़ें पढ़ लेते हैं। सबसे पहले वेव फ्रंट क्या होता है, a surface of constant phase is called wave front. तो फॉर एग्जांपल अगर किसी पॉन्ड में आप एक स्टोन को थ्रो करोगे तो जो सर्कुलर आपको शेप दिखता है, हर एक सर्कुलर शेप एक वेव फ्रंट है, ठीक है ना। तो सब सोर्स से सेम डिस्टेंस दूर है एक सेंस में, है ना, तो उसको वेव फ्रंट बोलते हैं ना। हमेशा ट्रू नहीं है, लेकिन मोस्ट ऑफ the cases में ट्रू रहेगा, मीडियम चेंज नहीं होगा, तो जो भी है वो बात की बात है। तो यहाँ पे जैसे एक पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है, ठीक है, तो उससे जो इस रेज आप ड्रॉ करोगे वो रेज के परपेंडिकुलर अगर आप सरफेस ड्रॉ करोगे तो स्फेरिकल शेप्स मिलेगा, तो ये स्फेरिकल वेव फ्रंट हो गया, ठीक है ना। अब यही स्फीयर जब बड़ा होता जाएगा तो इन्फानाइट डिस्टेंस बाद इस स्फीयर के स्मॉल पार्ट को देखोगे तो प्लेनर हो चुका होगा, तो यहाँ पे प्लेनर वेव फ्रंट है। अभी भी देखो लाइट रे मतलब रेज हमेशा वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर रहेगी, ये हमेशा याद रखना है ना। एनर्जी रे क्या करता है, एनर्जी प्रोपोगेट करता है, तो डायरेक्शन ऑफ एनर्जी प्रोपोगेशन हमेशा वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर रहेगा, ठीक है। ये याद रखना क्योंकि ये चीज़ यूज़ करेंगे हम क्वेश्चन सॉल्व करने में, है ना। अब हाइगेंस प्रिंसिपल क्या बोलता है कि जैसे यहाँ पे आपने स्टोन फेंका फॉर एग्जांपल, है ना, इस पॉइंट पे आपने स्टोन ड्रॉप किया तो आपको पता है सर्कुलर वेव फ्रंट्स ऐसे जनरेट होते हैं, ठीक है ना। तो भले आपने स्टोन यहाँ पे ड्रॉप किया है, लेकिन आप अज्यूम कर सकते हो कि आपने स्टोन इस सर्कल के हर पॉइंट पे ड्रॉप किया, सेकंड सर्कल के हर पॉइंट पे ड्रॉप किया है, ठीक है। और यहाँ से जब डिस्टर्बेंस इस इतना डिस्टेंस कवर करेगी, ये वाले स्टोन के कारण यहाँ पे पहुँचेगी, वैसे ये वाले स्टोन के कारण यहाँ पहुँचेगी, तो इन सब का अपना अपना सर्कुलर डिस्टर्बेंसेस होगा, जो कि यहाँ पे ऐसे डायग्राम में दिखाया गया है, ठीक है। आप मान लो इस सर्कल में आपने हर पॉइंट पर पत्थर रखा है, पत्थर फेंका है, ठीक है ना। तो हर एक डिस्टर्बेंस का खुद का एक अपना सर्कुलर वेव फ्रंट होगा और उन सब का अगर सुपरपोजिशन करोगे तो न्यू वेव फ्रंट आपको मिल जाएगा, जो कि एक्चुअल में उसी ओरिजिनल स्टोन के कारण ही आया है, लेकिन ये हम लोग सेकेंडरी वेवलेट्स के टर्म में समझने की कोशिश करें, ठीक है। तो हाइगेंस प्रिंसिपल बेसिकली ये बोलता है कि वेव फ्रंट का शेप अभी जो भी है ना, अगर वो आपको पता है तो उस वेव फ्रंट के हर पॉइंट को आप खुद सोर्सेज, सेकेंडरी सोर्सेज मान लो और उनसे उन पॉइंट सोर्सेज से आप वेव्स आगे बढ़ाओ और उन सबका सुपरपोजिशन से आपको वेव फ्रंट का शेप किसी लेटर टाइम पे मिल जाएगा, ठीक है। तो आगे के डायरेक्शन में ही काम करता है, पीछे के डायरेक्शन में काम नहीं करता है, ठीक है, बस ये याद रखना है ना। तो यहाँ पे अगर स्फेरिकल वेव फ्रंट है तो ये अगर वेव फ्रंट का शेप है अभी, तो यहाँ पे अगर तीन पॉइंट सोर्स अज्यूम कर ले तो इनके कारण खुद का स्फेरिकल वेव फ्रंट जो आएगा उनका सुपरपोजिशन करेंगे तो बड़ा स्फेरिकल वेव फ्रंट आ जाएगा, है ना। वैसे यहाँ प्लेनर वेव फ्रंट है, इस पॉइंट से स्फेरिकल, इस पॉइंट से स्फेरिकल, हर पॉइंट से स्फेरिकल, स्फेरिकल, क्योंकि हर पॉइंट पॉइंट सोर्स तो स्फेरिकल वेव फ्रंट ही एमिट करेगा, ठीक है। उन सब स्फेयर्स का सुपरपोजिशन करेगा तो फिर से एक नया प्लेनर वेव फ्रंट मिल जाएगा, ठीक है, ओके। अब आप रे ऑफ लाइट का तो पाथ वगैरह जानते हो रे ऑप्टिक्स से, तो अगर उन, उनका पाथ जानते हो तो आप वेव फ्रंट का शेप भी ड्रॉ कर सकते हो। सपोज एक प्लेनर वेव फ्रंट है, प्लेनर वेव फ्रंट है मतलब रे ऑफ लाइट तो परपेंडिकुलर, रे ऑफ लाइट हमेशा परपेंडिकुलर टू वेव फ्रंट रहेगा, है ना। तो दो रे ऑफ लाइट ले लिया आप, है ना। तो ये वाला रे ऑफ लाइट जो है कम डिस्टेंस ट्रैवल करेगा प्रिज्म का, ये वाला है ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, ठीक है। आपको पता है प्रिज्म में स्पीड तो कम हो जाती है रे की, है ना। तो ये जो है कम टाइम के लिए स्लो चलने वाला है, लेकिन ये जो है ज़्यादा टाइम के लिए स्लो चलने वाला है, स्लो वाला मीडियम में, है ना। तो जो भी ये पीछे रह जाएगा, ये आगे पहुंच जाएगा। तो इसलिए वेव फ्रंट जो प्लेनर था अभी भी प्लेनर ही है, लेकिन टिल्ट हो चुका है, समझ में आई बात, ठीक है। ये वेव फ्रंट अभी टिल्ट हो चुका है ना, क्योंकि ये ज़्यादा डिस्टेंस कवर सेम टाइम में ये वाला पॉइंट यहाँ से यहाँ पहुँच चुका है, लेकिन ये वाला पॉइंट यहाँ पहुँचा क्योंकि इसको ज़्यादा स्लोअर डिस्टेंस चलना पड़ा, ठीक है। वैसे यहाँ पे अगर आप दो रे लोगे, दो रे आप इंसिडेंट करवाओगे किसी आ, या पैरेलल रेस को इंसिडेंट करवाओगे किसी लेंस में, तो लोग फोकस पे मीट करेंगे, ठीक है ना। तो आपको पता है रे का पाथ तो कुछ ऐसा रहेगा और रे के परपेंडिकुलर ही वेव फ्रंट होता है, तो प्लेनर वेव फ्रंट किसी लेंस से पास होने का स्फेरिकल हो जाता है, क्योंकि अभी ये सब कन्वर्जिंग रेज है, उनमें परपेंडिकुलर ऑफ सरफेस ड्रॉ करोगे तो स्फेरिकल सरफेस ही आएगा, है ना। उससे ऐसे ही यहाँ पे रेज जो है आप किसी स्फेरिकल मिरर में इंसिडेंट करवाओगे तो लोग आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से पास होगा, आफ्टर रिफ्लेक्शन रेज ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, इनके परपेंडिकुलर इन सबके ऊपर परपेंडिकुलर बनाएंगे तो कुछ ऐसा सरफेस आएगा, तो फिर से स्फेरिकल वेव फ्रंट आएगा, ठीक है। तो ये सब तरीका याद रखना, कुछ कुछ क्वेश्चंस में हेल्पफुल रहेंगे, है ना। अब इस क्वेश्चन, इस फॉर्मूला पे अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, लेकिन तब भी क्योंकि एनसीईआरटी में दिया इसलिए हम लोग पढ़ ले रहे हैं। तो fractional change in frequency of light wave is equal to होगा V radial by speed of light, जहाँ पे वी रेडियल क्या है, तो जब आपका ऑब्जर्वर जो है वो रेस्ट पे है, ठीक है, या ऑब्जर्वर के फ्रेम से देखेंगे तो सोर्स का जो भी वेलोसिटी होगा उसका कंपोनेंट लेना वेलोसिटी का along the line joining source and observer, है ना। तो सोर्स का वेलोसिटी कुछ भी हो, रिलेटिव वेलोसिटी होगा ऑफकोर्स, क्योंकि ऑब्जर्वर को रेस्ट पे मान रहे हैं हम लोग, तो उसका component along the line joining source and observer ले लेना, उसको we radial बोलेंगे, उसको यहाँ पे यूज़ करना है। तो we radial का वैल्यू पॉजिटिव में लिखना अगर सोर्स जो ऑब्जर्वर को अप्रोच करोगे, जैसे यहाँ पे नेगेटिव में लिखना अगर सोर्स जो ऑब्जर्वर से दूर जा रहा होगा, अगर we radial इस तरफ आएगा तो नेगेटिव में लिखना, ठीक है। एनसीईआरटी में यहाँ माइनस साइन दिया है तो वहाँ पे कन्वेंशन उल्टा है, मैं ऐसे पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो ये मत बोलना कि सर यहाँ पे माइनस साइन आप भूल गए, कन्वेंशन उल्टा करके, माइनस साइन नहीं लिखो इसलिए कन्वेंशन उल्टा लिखो, एनसीईआरटी में उल्टा है, ठीक है। इन एनी वे आपका फाइनल आंसर हमेशा सेम आएगा, है ना। अब ये चीज़ तब ट्रू है जब V radial is very small compare to, V radial is very small compare to, यहाँ स्पेलिंग गलत है, very small compare to speed of light, ठीक है, तब ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं ना। तो अगर V radial comparable to speed of light होगी तो वो फिर रिलेटिविस्टिक, रिलेटिविस्टिक डॉपलर इफेक्ट में आ जाएगा, जो कि सिलेबस का पार्ट नहीं है, ठीक है। ऑल्दो शायद उससे एक बार एक क्वेश्चन पूछ लिया गया था, तो अगर क्वेश्चन पूछा गया था तो मैं जब क्वेश्चन सॉल्व करूँगा तो वहाँ पे मैं फॉर्मूला बता दूंगा, लेकिन ऐसा सच उसको जानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि वैसा आना तो नहीं चाहिए, वो गलती की होंगी उस साल वो लोग डाल के वैसा क्वेश्चन, ठीक है, जो भी है, ओके। अब यहाँ पे यंग्स डबल होल एक्सपेरिमेंट में आते हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि सोर्स ऑफ मोनोक्रोमेटिक लाइट है, यहाँ पे एक कार्डबोर्ड लिए, दो होल कर दिए, पिन होल्स, ठीक है, और यहाँ पे एक स्क्रीन रखे हैं, तो स्क्रीन में कुछ पैटर्न्स ऐसा बनते दिखते हैं ना, वो पैटर्न क्यों बनते हैं वो सब हम लोग नीचे पढ़ेंगे। तो अभी के लिए अगर इसमें जो काम की चीज़ उसको ड्रॉ करेंगे तो एस वन एस टू दोनों आपके point sources, coherent point source of light, coherent का मतलब नीचे समझेंगे, ये सोर्स से मतलब होल्स और स्क्रीन के बीच का डिस्टेंस कैपिटल डी है, ठीक है, और स्क्रीन के किसी किस पॉइंट का बात करें उसको हम लोग वाई से नोट करेंगे, ऑल्दो एनसीईआरटी में एक्स लिखा है, मैं वाई लिखता हूँ, ठीक है। तो बस अब यहाँ पे अगर आप पाथ डिफरेंस निकालोगे तो व्हाट इज़ पाथ डिफरेंस, तो उसके लिए हाँ, पाथ डिफरेंस निकालोगे तो पाथ डिफरेंस होता है S two P minus S one P, ठीक है ना, मतलब उस पॉइंट पे रे जो दो अलग अलग सोर्सेज से पहुंच रहा है उन दोनों के पाथ में कितने का फ़र्क है, ठीक है ना। तो सिंपली लेंस का डिफरेंस S two P minus S one P, तो उसको आप थोड़ा ज्योमेट्री ट्रिग्नोमेट्री लगाओ तो डी साइन थीटा आ जाएगा, लेकिन ये तब आएगा जब कैपिटल डी की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा कंपेयर टू स्मॉल डी, है ना, ओके। और अगर कैपिटल डी की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा compare to small D as well as theta small है तो साइन थीटा को हम लोग टेन थीटा से रिप्लेस कर देंगे और टेन थीटा इस ट्रायंगल से आप देख सकते हो स्मॉल वाई बाई डी हो जाएगा, ठीक है। तो पाथ डिफरेंस इतना हो जाएगा, लेकिन ये फॉर्मूला कब यूज़ करेंगे हम लोग, जब ये वाला कंडीशन दोनों फुलफिल हो रहा होगा, है ना, ठीक है, याद रखना, ठीक है। अब यहाँ पे उन सब पॉइंट्स को अगर आप जोड़ोगे जहाँ पे पाथ डिफरेंस की वैल्यू कांस्टेंट है, तो उन सब पॉइंट्स को जोड़ने के बाद जो चीज़ मिलता है उनको हम लोग फ्रिंजेस बोलते हैं, ठीक है, ओके। तो जैसे दो टर्म्स आएंगे आपको दिखेंगे, डार्क फ्रिंजेस, ब्राइट फ्रिंजेस। तो डार्क फ्रिंजेस मतलब जहाँ पे path difference multiple of lambda रहेगा उसको हम लोग बोल देंगे वहाँ पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा होगा, मतलब वहाँ पे समझ लो दोनों वेव्स एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं मैक्सिमम, और जहाँ पे पाथ डिफरेंस इंटीग्रल मतलब क्या बोलें odd multiple of lambda by two होगा, जिसको एन माइनस पॉइंट फाइव या एन प्लस पॉइंट फाइव के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ पे एन एक इंटीजर है, जैसे one point five, two point five, minus seven point five, वो सब नंबर, कोई भी नंबर पॉइंट फाइव एंड होना चाहिए, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव। तो वैसे केसेस में वहाँ पे डिस्ट्रक्शन डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, वहाँ पे मैक्सिमम कैंसिलेशन हो रहा है, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे एस वन एस टू और एक पॉइंट स्क्रीन में दिखाया गया है जहाँ पे पाथ डिफरेंस जो है मल्टीपल ऑफ लैम्डा, तो यानी क्यू पॉइंट पे कंस्ट्रक्टिव हो रहा होगा, ठीक है। और वैसे यहाँ पे आर पॉइंट पे आप देख सकते हो पाथ डिफरेंस जो है ऑड मल्टीपल है, फाइव लैम्डा बाई टू है ना, तो odd five by five times of lambda by two, odd multiple of lambda two है यहाँ पे, ठीक है, माइनस साइन भी है जो भी है, तो वो एक आर पे डिस्ट्रक्टिव हो रहा होगा, ठीक है। तो क्यू पॉइंट को हम लोग ब्राइट स्पॉट बोलते हैं, आर को हम लोग डार्क स्पॉट बोलते हैं, ठीक है ना। ओके, तो जैसे यहाँ पे एन इक्वल टू थ्री बोला गया, मतलब इन सब पॉइंट्स पे, जैसे ये वाला जो आपको यहाँ पे जो कर्व दिख रहा है, इन इस कर्व के हर पॉइंट पे पाथ डिफरेंस जो होगा थ्री लैम्डा है, ठीक है। वैसे इस कर्व के हर पॉइंट में पाथ डिफरेंस जो है टू लैम्डा, इस कर्व के हर पॉइंट में पाथ डिफरेंस वन लैम्डा है, ठीक है। यहाँ पे minus one lambda and so on. तो ये सब ब्राइट फ्रिंजेस को ड्रॉ किया गया है, ठीक है। ओके, ये सब का शेप क्या है, हाइपरबोला है ना। ओके, मैक्सिमम इंटेंसिटी मतलब जहाँ पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और उस पॉइंट का इंटेंसिटी, तो हो जाएगा root I one plus root I two का स्क्वायर, और मिनिमम इंटेंसिटी के लिए root I one minus root I two का स्क्वायर देंगे। अगर I one I to दोनों इक्वल है, आई नॉट के बराबर है, तब मैक्सिमम इंटेंसिटी इस फॉर्मूला से फोर आई नॉट हो जाएगा, मिनिमम जीरो हो जाएगा, ठीक है। ओके, यानी जहाँ पे डार्क बनेगा वो कम्प्लीटली डार्क है, मतलब एकदम जीरो इंटेंसिटी, ठीक है। ओके, अगर I one I two equal नहीं रहेंगे तो डार्क स्पॉट्स भी कम्प्लीटली डार्क नहीं रहेंगे, वहाँ पे खाली इंटेंसिटी कम रहेगा, लेकिन अगर I one I two equal हो गया तो कंप्लीट डार्कनेस हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। जो भी है, अब आई का value intensity at any point हो जाएगा I max into cos square phase difference at that point divided by two, ठीक है। इंटेंसिटी प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होता है, इलेवंथ में हम लोग पढ़े थे, है ना। अब यहाँ पे फेज डिफरेंस क्या होता है, तो फेज डिफरेंस जो होता है उसमें दो टर्म्स आएंगे, एक तो initial phase difference, phase difference वाला चीज़ इलेवंथ वाला चीज़ है, ठीक है, तो उस पर डिटेल में नहीं जाऊँगा। एक तो इनिशियल फेज डिफरेंस मतलब जब वेव यहाँ से निकल रहा था, ये जो है ये वेव जो चल के आया है, ये जब यहाँ से निकल रहा था, वैसे ये वेव जो यहाँ से निकल रहा था इनिशियली निकलते वक्त ही इनका फेज में कितने का फ़र्क था, उसको इनिशियल फेज डिफरेंस बोलते हैं, plus phase difference due to path difference, है ना। तो दोनों डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस चलेगा तो ऑफकोर्स जो ज़्यादा डिस्टेंस चलेगा उसका फेज ज़्यादा बढ़ेगा, जो कम डिस्टेंस चलेगा उसका फेज कम बढ़ेगा। तो जो भी है पाथ लेंथ का फ़र्क के कारण जो फेज डिफरेंस आएगा उसको phase difference due to path difference बोलते हैं, ठीक है। ये आपको बुक में नहीं दिखेगा ऐसा टाइप का लिखा हुआ, ऐसे मेरा समझाने का तरीका है, ठीक है ना। अब ये जो है इनिशियल फेज डिफरेंस, ठीक है, मतलब वेव जो अपने सोर्सेज से निकल रहे हैं उस समय दोनों सोर्सेज के बीच में जो फेज डिफरेंस है वो चीज़ जो है इनकोहेरेंट सोर्सेज के लिए ये चीज़ जो होगा रैपिडली एंड रैंडमली चेंज होगा विथ टाइम। तो इनकोहेरेंट सोर्सेज के लिए बेस्ट एग्जांपल है, सोचना दो इंडिपेंडेंट सोर्सेज ऑफ लाइट रहेगा, जैसे दो बल्ब है, यहाँ पे एक बल्ब है, यहाँ पे एक बल्ब है, ठीक है। अब लाइट का एमिशन अगर आप उसका थ्योरी देखोगे तो आपको पता चलेगा कि वो बहुत रैंडम फिनोमेना है। तो दोनों बल्ब्स कभी फेज़ में हो ही नहीं सकते, मतलब लॉक हो ही नहीं सकते, मतलब डेफिनेट फेज रिलेशनशिप रहेगा ही नहीं। तो उन केसेस, उस केस में हम लोग बोलेंगे दोनों इनकोहेरेंट है। इनकोहेरेंट मतलब ये वाली चीज़ रैंडमली एंड रैपिडली टाइम के चेंज होगा। तो इतना जल्दी जल्दी ये चेंज होता है टाइम के साथ कि आपको फिर किसी भी given point on the screen पे एक कांस्टेंट क्या बोलेंगे इंटेंसिटी दिखेगा ही नहीं। समझ में आ रही बात? उस पॉइंट पर मैक्सिमम इंटेंसिटी, मिनिमम इंटेंसिटी और उनके बीच का सब का सब इंटेंसिटी, मतलब बहुत ही कम टाइम में सब के सब इंटेंसिटी एक साथ दिख जाएंगे। तो आपका आँख जो ह्यूमन है उतना ज़्यादा क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, उतना ज़्यादा उतना ज़्यादा <laughs> वर्ड क्या बोलते हैं, मैं वो नहीं बोल पा रहा, रिएक्टिव नहीं है, मतलब उतना ज़्यादा चेंजेस को देख ही नहीं सकता है, ठीक है, ऑब्जर्व नहीं कर सकता। तो हम लोग को क्या दिखेगा, हम लोग खाली टाइम एवरेज इंटेंसिटी देखेंगे, तो इसका एवरेज वैल्यू देख लेंगे। इसका एवरेज वैल्यू अब, क्योंकि ये वाली चीज़ जो है फेज डिफरेंस में ये वाला चीज़ रैंडमली एंड रैपिडली चेंज हो रहा है टाइम के साथ, तो ये पूरा चीज़ का सम भी, अब ये वाला चीज़ तो किसी पॉइंट के लिए ऑन the screen constant रहेगा, है ना, पाथ डिफरेंस फिक्स है और पाथ डिफरेंस के कारण जो फेज डिफरेंस आएगा किसी पॉइंट के लिए वो भी फिक्स होगा, तो ये चीज़ कांस्टेंट है, लेकिन ये चीज़ रैपिडली एंड रैंडमली वेरी कर रहा है टाइम के साथ, जिसके कारण ये चीज़ भी रैपिडली एंड रैंडमली वेरी करेगा टाइम के साथ। तो देयरफॉर अगर इसका एवरेज निकालोगे तो कॉस स्क्वायर का एवरेज वैल्यू हो जाएगा आपका हाफ, तो ये I max by two हो जाएगा, ठीक है, जो कि होता ही आपका I max by two मतलब क्या, I max क्या था, I one plus I two by, जो I max by two sorry वो हो जाएगा आपका I one plus I two, ठीक है। I max कितना आया था, इतना आया था ना, तो इसको आप स्क्वायर करोगे, ऐड करोगे, तो इसको ऐसे नहीं लिखना चाहिए, इसको I one plus I two लिखना चाहिए। ये तो इंटरफेरेंस के, हाँ, इसको मैं ऐसे लिख दिया हूँ, इसको I one plus I two लिख देते हैं, ठीक है, वो ज़्यादा सही रहेगा। ये अपने, ये आपका बेसिकली आ जाएगा I one plus I, ठीक है, ओके, जो कि इस केस में हो जाएगा आपका टू आई नॉट, है ना। इसका एवरेज वैल्यू आप निकालोगे तो टू आई नॉट होगा, और जब दोनों डिफरेंट रहेंगे तो मैं अगर ये क्योंकि लिख चुका हूँ तो मैं इसलिए इसको टू आई नॉट रहेगा, अगर डिफरेंट रहा, ठीक है, तो ये I one plus I two हो जाएगा, if I one I two are different, ठीक है, I one I two equal नहीं रहेंगे, if I one I two are not equal तो I one plus I two हो जाएगा, ठीक है, दोनों इक्वल रहेंगे तो I one plus I two two I naught हो जाएगा, ठीक है, ओके। coherent sources के लिए ये वाला चीज़ कांस्टेंट रहता है, कांस्टेंट रहता है तो रैपिडली एंड रैंडमली चेंज नहीं होगा टाइम के साथ। तो किसी भी given point on the screen पे आपको जो मतलब या पूरे स्क्रीन पे आप देखोगे तो स्टेबल इंटरफेरेंस पैटर्न, इंटरस्टेबल मतलब यही है कि किसी पॉइंट पर अगर डार्क दिख रहा है अभी तो पाँच सेकंड बाद भी वहाँ पे डार्क ही दिखने वाला है, ये नहीं कि एक सेकंड के अंदर उस पॉइंट पे डार्क ब्राइट और बीच के सभी चीज़ें सभी इंटेंसिटीज़ फॉर्म हो गई हो, ठीक है, वो नहीं होगा, है ना। तो coherent sources के लिए delta initial phase difference remains constant और hence we obtain a stable interference pattern, ठीक है, ह्यूमन आई उसको परसीव कर सकता है। यहाँ पे ये बन रहा होगा इंटरफेरेंस पैटर्न, लेकिन इतना जल्दी वो चेंज हो रहा है कि हमें सिर्फ एवरेज दिख रहा है, ठीक है, ओके। फ्रिंज विथ को बीटा से नोट करते होता है lambda D by capital D, ठीक है।
जहाँ पे सॉरी ये फ्रिंज विथ का डेफिनेशन क्या है, distance between two consecutive bright spots और टू कंसेक्यूटिव डार्क स्पॉट्स या ब्राइट फ्रिंजेस और डार्क फ्रिंजेस, ठीक है। तो एंथ ब्राइट फ्रिंज के लिए आप ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, N lambda D by D. वैसे एंथ डार्क फ्रिंज के लिए N minus point five lambda D by D, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे दो आ, मतलब दो डिफरेंट डिफरेंट केसेस के लिए आपको फ्रिंज का पैटर्न दिखाया गया है, ठीक है ना। तो सबके लिए डेटा यहाँ पे लिखा गया है, तो आप देख सकते हो हाइपरबोलिक ही होता है, ठीक है। लेकिन अगर कैपिटल डी बहुत ही बड़ा है कंपेयर टू फ्रिंज विथ, तो उसमें ऐसा दिखेगा, स्ट्रेट लाइन दिखेगा। वो एजेस में तो हाइपरबोला रहेगा ही रहेगा, ठीक है। ये खाली दिखने वो है, समझ लो, है ना, अप्रॉक्सीमेशन एक सेंस में समझ लो, ओके। अब ऊपर जितना भी चीज़ पढ़ रहे थे होल्स के लिए पढ़ रहे थे, स्लिट्स के लिए अगर पढ़ना है तो स्लिट मतलब बहुत सारे होल्स रहेंगे इस लाइन पे, तो बहुत सारे होल्स कर सकते हो ना इस लाइन सेगमेंट में, उसी को स्लिट्स बोलते हैं, ठीक है ना। मतलब होल होल का लेंथ है समझ लो एक सेंस में, है ना, ब्रेथ वगैरह नहीं लेकिन लेंथ है कुछ, ठीक है। तो यहाँ से लाइट, अब देखो ऊपर वाले केस में याद रखना, इसलिए एक सोर्स ही यूज़ किए थे हम लोग लाइट का, समझ में आई बात। एक सोर्स ही क्यों यूज़ किए थे, क्योंकि एक सोर्स से जो लाइट निकल रहा होगा उनका डेफिनेट फेज रिलेशनशिप रहेगा, ठीक है। तो मतलब कोहेरेंट सोर्सेस होने के लिए आप चाहोगे दोनों का सेम फ्रीक्वेंसी हो, ठीक है, और दोनों का फेज डिफरेंस फिक्स हो, है ना, वो चेंज ना हो रहा हो टाइम के साथ, ठीक है ना, कांस्टेंट फेज रिलेशनशिप हो, है ना। उसी केस में आपको इंटरफेरेंस पैटर्न दिखे। जो भी है, यहाँ पे स्लिट है, है ना, मतलब सॉरी यहाँ पे एक स्लिट है, यहाँ पे दो स्लिट्स हो गए, तो डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट हो गया, स्लिट्स इंस्टेड ऑफ होल। तो यहाँ पे फ्रिंज का पैटर्न स्ट्रेट लाइन्स है, ठीक है। ये भी अगर पेरीफेरी में देखेंगे, एजेस में देखेंगे तो हाइपरबोला ही होता है, ठीक है। Okay, intensity as a function of position on the screen ऐसा रहेगा ना, ठीक है। हर एक ब्राइट इक्वली ब्राइट है, हर एक dark equally dark and so on, वैसा कुछ, ठीक है। ओके, Diffraction में क्या होगा, एक ही स्लिट है, मतलब दो होल्स नहीं है, या समझ में आ रहा है, यहाँ पे दो स्लिट थे ना, एक ही स्लिट है ना, तो सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट बोलते हैं Diffraction. जो भी है, इसमें लाइट रेज एंटर किया तो हाइगेंस प्रिंसिपल से हर एक पॉइंट खुद सोर्स से बिहेव करेगा, तो स्क्रीन के किसी भी पॉइंट पे इन्फिनाइटली मैंने सोर्सेज के कारण लाइट वेव पहुँच रहा होगा, तो उन सबका इंटरफेरेंस या कॉम्बिनेशन देखेंगे तो कुछ ऐसा पैटर्न इंटेंसिटी का बनता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, सबसे पहली बात तो इंटेंसिटी ग्राफ जो है वो सेम हाइट तक नहीं जा रहा है। ये फर्स्ट, ये सेंट्रल मैक्सिमा का इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा है, फर्स्ट मैक्सिमा का कम हो गया, उसके बाद एक सेकंड मैक्सिमा का और कम हो गया, एंड सो ऑन, ठीक है। तो जो एंथ मिनिमा है या एंथ मैक्सिमा है, एंथ मिनिमा के लिए ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे, A sine angular location of nth minima is equal to n into lambda. वैसे एंथ मैक्सिमा के लिए ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, एन के लिए जीरो मत पुट कर देना बस, ठीक है। स्मॉल एंगल्स के लिए साइन थीटा को थीटा से रिप्लेस कर देंगे तो ये चीज़ आ जाएगी, फिर से एन के लिए जीरो मत पुट कर देना। सेंट्रल मैक्सिमा इसको बोलेंगे, ठीक है, ये पूरा इसका एंगुलर लोकेशन आप देखोगे तो ये फर्स्ट मिनिमा है, है ना। तो फर्स्ट मिनिमा का एंगुलर लोकेशन आप देखोगे तो यहाँ पे एन का वैल्यू वन पुट करेंगे तो लैम्डा बाय ए, तो यहाँ पे जो फर्स्ट मिनिमा है ये लैम्डा बाय ए एंगल पे है और नीचे वाला फर्स्ट मिनिमा भी लैम्डा बाय ए एंगल पे होगा। तो बेसिकली ये जो रीजन है इसका एंगुलर एंगुलर विड्थ कितना हो जाएगा, टू लैम्डा बाय, ठीक है। और इसका ज्योमेट्रिकल लेंथ देखेंगे तो टू लैम्डा बाय इंटू ये डिस्टेंस हो जाएगा, क्योंकि एंगल्स वगैरह बहुत स्मॉल है, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे आप एक चीज़ पूछ सकते हो कि क्यों सेंटर वाला सबसे ज़्यादा ब्राइट है और इसके अलावा, तो इसमें एनसीईआरटी में इसका रीज़न अच्छे से दिया गया है, वो मैं यहाँ पे उतना डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा। बेसिकली आप ये समझो जो जो फर्स्ट ब्राइट है ना, उसमें जो है खाली one third of the slit he contribute कर रहा है, टू थर्ड एक दूसरे को कैंसिल कर दे रहा है, ठीक है। वैसे जो ये जो है फर्स्ट ब्राइट है ना, सेकंड ब्राइट में क्या हो रहा है, one fifth of the string slit ही वहाँ पे लाइट कंट्रीब्यूट कर रहा है, फोर फिफ्थ पार्ट जो है कैंसलेशन हो जा रहा है, ठीक है। वैसे जो थर्ड ब्राइट स्पॉट होगा उसमें वन सेवन्थ है ना, तो इसमें one third of the slit responsible, इसमें वन फिफ्थ है, ठीक है, उसके बाद वन सेवन्थ है एंड सो ऑन। तो उसके लिए क्योंकि जैसे जैसे हम लोग दूर जाते जा रहे हैं सेंटर से, उतना कम part of the slit responsible है उस ब्राइट फ्रिंज को प्रोड्यूस करने के लिए, इसलिए उसका इंटेंसिटी घटते जा रहा है, ठीक है। ओके, अब Interference और Diffraction के बीच में कुछ जो डिफरेंसेस हो यहाँ पे लिखा गया है, बहुत ही आसान है, पढ़ लेना, ठीक है। अब रिजॉल्विंग पावर में आते हैं। तो रिजॉल्विंग पावर क्या होता है, तो ऐसे दो पॉइंट, दो ऑब्जेक्ट्स है, वो दोनों बहुत ही पास पास है, ठीक है। अब उसको किसी लेंस से देखेंगे तो हम लोग यहाँ पे ऊपर पढ़े थे कि Diffraction से क्या होता है। Diffraction से बेसिकली, जैसे यहाँ पे Diffraction का मतलब बेसिकली देखो क्या है, जितने रीजन में लाइट पहुँचना चाहिए था उससे ज़्यादा रीजन में लाइट फैल गया है ना। जैसे अगर कोई होल इतना बड़ा है तो आप क्या एक्सपेक्ट करोगे इतने एरिया में लाइट पहुँचने का, लेकिन लाइट देखो, लाइट देखो ज़्यादा एरिया में पहुँच गया है, ठीक है ना। ये सब तो बहुत ही कम रहता है। तो बेसिकली आप मान लो लाइट इतने एरिया में ही पहुंचा है, तो जो भी ये होल का साइज़ है बड़ा एरिया में लाइट पहुंचा है, उसी को बोलते हैं लाइट फैल गया है, डिफ्रैक्ट हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब सिर्फ यही है कि जैसे एक पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट है, उसका किसी लेंस में आप इमेज देखोगे तो पॉइंट इमेज नहीं बनने वाला, जैसा कि हम लोग रे ऑप्टिक्स में पढ़े थे, वो एक रीजन मतलब एक आ, मतलब क्या बोलेंगे, एक डिस्क बनेगा, पॉइंट इमेज नहीं बनेगा, डिस्क इमेज बनेगा, ठीक है। वैसे दूसरे का भी डिस्क इमेज बनेगा। अब अगर ये दोनों पॉइंट्स बहुत ही पास रहेंगे तो इसका डिस्क और इसका डिस्क इतना ज़्यादा ओवरलैप हो जाएगा कि हमें वो दोनों इमेजेस डिस्टिंक्ट दिखेंगे नहीं, तो हम लोग बोलेंगे तो अनरिजॉल्व है, क्योंकि हमें वो लग रहा है एक ही जगह है वो लोग, ठीक है। अब अगर इनका सेपरेशन को बढ़ाओगे तो इसका डिस्क और इसका डिस्क डिफरेंट डिफरेंट लगने लगेगा एक पॉइंट के बाद, है ना, तो उसको हम लोग बोलेंगे जस्ट रिजॉल्व, ठीक है ना, ओके। और अगर एकदम डिस्क सेपरेट हो गया तो हम लोग उसको बोलेंगे वेल रिजॉल्व, है ना। तो अनरिजॉल्व में क्या होगा, ये जो पीक्स आ रहा था सेंट्रल मैक्सिमा का पीक, है ना, सेंट्रल मैक्सिमा ही है, बाकी ये सब पीक्स को आप इग्नोर कर सकते हो क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइट, मतलब नाइन्टी परसेंट लाइट मान लो यही रीजन में रहता है, ठीक है। तो अगर दोनों का पीक्स बहुत ही ज़्यादा पास पास है तो अनरिजॉल्व है, ठीक है, क्योंकि उसका सुपर पोजिशन करेंगे तो एक ही पीक आ रहा है। जस्ट रिजॉल्व में क्या होगा, आपको जस्ट दिख जाएगा कि हाँ दो अलग अलग पीक्स है, ठीक है। सुपर पोजिशन करेंगे मतलब पहला वाला सोर्स के कारण ऐसा पीक आ रहा है, दूसरे के कारण ऐसा पीक आ रहा है, दोनों का सुपर पोजिशन में एक यहाँ पे डिप दिख रहा है, मतलब दो पता चल जाएगा। वेल रिजॉल्व में दोनों अपना अपना अप एंड डाउन कर लेगा, उतना मतलब उतना सेपरेशन है उनके बीच में, इसको वेल रिजॉल्व बोलेंगे, जो भी, ठीक है। तो लेंस के लिए जो दो पॉइंट सोर्सेस है, दो पॉइंट ऑब्जेक्ट्स है, उनके बीच का मिनिमम सेपरेशन क्या होना चाहिए ताकि वो लोग क्लियरली डिस्टिंक्ट दिखे, डिस्टिंक्ट दिखे, है ना, डिस्टिंक्ट दिखना इंपॉर्टेंट है ना, उसको रिजोल्यूशन बोलते हैं। तो वो तो one point two two lambda divided by D. अब डी तो डायमीटर ऑफ लेंस होता है या डायमीटर ऑफ अपर्चर होता है, दोनों में से जो भी छोटा है, है ना, वो मैं लिखा नहीं हूँ। तो डी क्या है, डायमीटर ऑफ लेंस और अपर्चर, ठीक है, whichever is small, whichever is smaller, ठीक है, ओके। <clears throat> तो ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे। अब जो डेल्टा थीटा है वो क्या हो जाएगा, डी स्मॉल डी, मतलब अगर सोर्सेज के एस वन एस टू के बीच का डिस्टेंस डी है डिवाइडेड बाय एस, ठीक है। तो डेल्टा थीटा मिनिमम है तो डी मिनिमम बाय एस, तो इससे डी मिनिमम का वैल्यू इतना है, रिजॉल्विंग पावर हो जाएगा वन बाय इतना, ठीक है, ओके। माइक्रोस्कोप के लिए आपको पता है ऑब्जेक्टिव लेंस के फोकल के फोकस में ही ऑब्जेक्ट को हम लोग रखते हैं ना, तो ऑब्जेक्टिव लेंस के फोकस पे रखते हैं। तो यहाँ पे अगर दो पॉइंट सोर्सेस रखे हैं, दो पॉइंट ऑब्जेक्ट्स रखे हैं, तो लेंस से कितनी दूर पे हो जाएगा ऑब्जेक्ट, एस एफ नॉट के बराबर। तो लेंस से यहाँ पे था एस के बराबर, और माइक्रोस्कोप जब यूज़ करेंगे तो लेंस से एफ नॉट के बराबर, मतलब एस की वैल्यू एफ नॉट यूज़ कर सकते हैं। तो एस की वैल्यू एफ नॉट यूज़ करेंगे तो ये वाला फॉर्मूला डी मिनिमम वाला एस के बदले एफ नॉट यूज़ करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि माइक्रोस्कोप में वही करते हैं हम लोग, ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखते हो ऑफ ऑब्जेक्टिव, ठीक है ना, ओके। अब ये वाला ट्रायंगल अगर आप देखोगे तो ये बीटा है, तो टेन बीटा हो जाएगा डी बाई टू, डायमीटर का आधा, D by two divided by F naught, ठीक है। तो टू टेन बीटा हो जाएगा डी बाई एफ नॉट, तो उसको सब्सटीट्यूट करेंगे डी का वैल्यू तो इतना आ जाएगा, है ना। तो अब अगर बीटा स्मॉल है तो टेन बीटा को साइन बीटा से रिप्लेस कर देंगे, ठीक है ना। अब अगर ये पूरा का पूरा सेटअप किसी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और म्यू वाले मीडियम में अगर पूरा का पूरा सेटअप को डाल दे, तब लैम्डा को रिप्लेस कर देंगे लैम्डा बाय म्यू से, क्योंकि लैम्डा जो है आपका वेवलेंथ ऑफ लाइट है इन वैक्यूम, ठीक है, लैम्डा बाय म्यू कर देंगे, है ना। ये पूरा सेटअप जब वैक्यूम में है तो वेवल फॉर्मूला यूज़ करेंगे, किसी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वाले मीडियम में इसे इंसर्ट कर देंगे तो लैम्डा को रिप्लेस करना होगा लैम्डा बाय म्यू से, है ना। तो इसमें लैम्डा को लैम्डा बाय म्यू से रिप्लेस कर दिए, तो डी मिनिमम का ये एक्सप्रेशन है। अब refractive index of the medium into sine beta को हम लोग बोलते हैं न्यूमेरिकल अपर्चर, ठीक है। तो ये फॉर्मूला याद रखना है, D minimum is one point two two lambda by twice of numerical aperture, है ना। वो आपका इसी का रेसिप्रोकल को हम लोग क्या बोलेंगे, रिजॉल्विंग पावर, ठीक है, जो भी याद रखना। पोलराइजेशन में आते हैं तो जैसे यहाँ पे आपको मान लो आपका लाइट वेव जो एक्स के अलॉन्ग चल रहा है, तो हमें पता है लाइट वेव के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड वाइब्रेट करते रहता है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इस प्लेन पे वाइब्रेट करोगे ना। तो अगर अनपोलराइज लाइट है तो इलेक्ट्रिक फील्ड का vibration, direction of vibration randomly change होते रहेगा, ठीक है, अलग अलग पॉइंट पे अलग अलग डायरेक्शन में वाइब्रेट करता रहेगा, ठीक है। लेकिन अगर पोलराइज लाइट है, वाई के अलॉन्ग पोलराइज है तो वाई के अलॉन्ग ही इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेट करते रहेगा, जैसे यहाँ पे जेड के अलॉन्ग ही वाइब्रेट करते हैं, तो इसको पोलराइज लाइट बोलते हैं, इसको ही पोलराइज बोलते हैं, या ज़्यादा क्लियरली लीनियरली पोलराइज लाइट बोलते हैं, या प्लेन पोलराइज लाइट बोलते हैं, ठीक है, ओके। अब अगर लीनियरली पोलराइज लाइट है आपके पास, उसको अगर किसी पोलराइजर से पास करेंगे और पोलराइजर का जो पास एक्सिस है वो पैरेलल टू पोलराइजेशन का डायरेक्शन है, तो पूरा का पूरा पास हो जाएगा, ठीक है ना। और अगर 90 डिग्री परपेंडिकुलर तो कुछ भी पास नहीं होगा, तो इंटेंसिटी आई नॉट अगर इंसिडेंट हुआ पोलराइजर में और उसका पास एक्सिस जो है, पास एक्सिस 90 डिग्री पे है टू डायरेक्शन ऑफ पोलराइजेशन, तो जीरो इंटेंसिटी पास होगा, ठीक है। और अगर आई नॉट इंटेंसिटी का light linearly polarise light incident हो रहा है किसी पोलराइजर में या पोलरॉइड में, और जिसका पास एक्सिस, ये लाइन पास एक्सिस है, है ना, उसके साथ डायरेक्शन ऑफ पोलराइजेशन का एंगल थीटा है, तो कॉस स्क्वायर थीटा टाइम्स ही पास हो पाएगा, ठीक है। इसको मलूस लॉ बोलते हैं। तो आई नॉट इंसिडेंट होगा तो लीनियरली पोलराइज्ड जिसका इंटेंसिटी आई नॉट है वो किसी पोलराइड के थ्रू पास होगा तो जो ट्रांसमिटेड लाइट होगा उसका intensity I naught into cos square theta होगा। यहाँ पे theta angle between path axis of polarise polarizer and आपका ये डायरेक्शन ऑफ पोलराइजेशन, ठीक है, ओके। अब अनपोलराइज लाइट को अगर आप किसी पोलराइजर से पास करोगे तो अनपोलराइज में तो हर डायरेक्शन में वाइब्रेशन प्रेजेंट है और सब डायरेक्शन इक्वली पॉसिबल है, ठीक है ना, मतलब सभी डायरेक्शन का इक्वल वेटेज है। तो उस केस में पोलराइजेशन का मतलब आप पास एक्सिस किसी भी ओरिएंटेशन में रहे तो आधा ही पास होगा। तो अगर आप आई not unpolarise light है, अनपोलराइज्ड लाइट को पास करोगे पोलराइज़र से, जिसका पास एक्सिस कैसा भी रखो, ठीक है, ये इसका पास एक्सिस तो हमेशा आई not by two ही पास होगा, है ना, पोलराइड से पास करो, ठीक है ना। आप क्वेश्चंस में आपको पोलराइजर एंड एनालाइजर ऐसे ऐसे करके बोलता है, तो फर्स्ट पोलराइड जिससे पास होगा उसको पोलराइजर बोलते हैं, सेकंड पोलराइड जिससे पास होगा उसको एनालाइजर बोलते हैं, ठीक है। वैसा क्वेश्चंस में दिखेगा तो डर मत जाना, एनालाइजर भी एक पोलराइजर ही है, ठीक है, ओके। अब इसमें आते हैं तो जैसे यहाँ पे दिखाया गया किसी मॉलिक्यूल से लाइट टकरा के पोलराइज हो गया, ठीक है, स्कैटर्ड वाला है। स्कैटरिंग मतलब क्या होगा, मॉलिक्यूल पहले इस लाइट को रिसीव करेगा और फिर एमिट कर देगा, रिसीव एंड एमिट, ठीक है। एमिट किसी भी डायरेक्शन में रैंडमली करता है, है ना, तो उसको हम लोग पोलराइज लाइट बोलते हैं, ठीक है, स्कैटर्ड लाइट बोलते हैं, मतलब वो स्कैटर्ड लाइट बोलते हैं सॉरी, और वो पोलराइज्ड रहेगा, ठीक है, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो स्कैटरिंग होगा इनिशियल डायरेक्शन से वो होता है, ठीक है, उसका कारण आपको समझने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे पोलराइजेशन ड्यू टू रिफ्लेक्शन देखा जा रहा है, तो मान लो ये इंसिडेंट रे आया, यहाँ पे टकराया, रिफ्लेक्ट हुआ और कुछ रिफ्रैक्ट हुआ, ठीक है। तो अगर ये इंसिडेंट एंगल आईबी के बराबर है, जहाँ पे आईबी का मतलब होता है ब्रूस्टर एंगल, तब ये रिफ्लेक्टेड रे जो होगा ये टोटली पोलराइज रहेगा, फुल्ली पोलराइज रहेगा, ठीक है ना। तो वो दिखाने के लिए देखो ये डॉट मतलब डॉट तो आपको पता है ना, डॉट मतलब perpendicular to the plane of drawing, उसके अलॉन्ग भी इलेक्ट्रिक फील्ड का वाइब्रेशन है और ऐसे भी along the plane of the है, ठीक है ना। लेकिन टकराने के बाद फुल्ली पोलराइज्ड है रिफ्लेक्टेड वेव, तो इसमें खाली डॉट के अलॉन्ग ही बचेगा, along the plane of incidence जो वाइब्रेशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड था वो ऑसिलेशन जो था वो एब्जॉर्ब हो गया, ठीक है। और रिफ्लेक्टेड जो है ये इसमें दोनों ही प्रेजेंट है, लेकिन ये पार्शियली पोलराइज्ड है, ठीक है ना। तो ब्रूस्टर लॉ क्या बोलता है, tan of this angle of incidence is equal to mu of refracted rays जिस मीडियम में प्रेजेंट है, जैसे यहाँ पे ब्लू वाले मीडियम में रिफ्रैक्टेड रेज उसका म्यू लिखेंगे डिवाइडेड बाय इंसिडेंट रेज जिस मीडियम में प्रेजेंट है, ठीक है। आई बी को हम लोग बोलते हैं ब्रूस्टर एंगल। तो I hope आपको थ्योरी समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट हम लोग हंड्रेड एंड फाइव JEE Main के क्वेश्चंस करेंगे जो टू थाउजेंड टू से लेके अभी तक मोस्ट रिसेंट एग्जाम तक पूछे गए होंगे, ठीक है।
Wavelength of light used in an active optical instrument are 4000 angstrom and 5000 angstrom, then ratio of resolving power. तो हमें पता है रिजॉल्विंग पावर जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू लैम्डा होता है, ठीक है। अब सेम ही ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है तो बाकी सब फैक्टर्स जैसे 1.22 लैम्डा बाय कैपिटल डी जो होता है एक्चुअली में यहाँ पे 1.22 लैम्डा डिनोमिनेटर में ऊपर में कैपिटल डी, तो डी की वैल्यू दोनों के लिए सेम रहेगी क्योंकि सेम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर, तो डायमीटर ऑफ अपर्चर या डायमीटर ऑफ लेंस सेम ही आएगा, ठीक है। तो हमें सिर्फ ये वाला चीज़ कैलकुलेट करना है, तो रिजॉल्विंग पावर फर्स्ट केस में divided by resolving power second case में ये हो जाएगा lambda two divided by lambda one, lambda two five thousand है, लैम्डा वन फोर थाउजेंड है, तो ये रेशियो लेंगे तो फाइव बाय फोर यानी option D. Option number two, to demonstrate the phenomena of interference we require two sources which emit radiation. अब इंटरफेरेंस तभी दिखेगा जब दोनों सोर्सेज कोहेरेंट हो, और कोहेरेंट होना मतलब दोनों का सेम फ्रीक्वेंसी होना और कांस्टेंट फेज रिलेशनशिप होना। Maximum number of possible interference maxima for slit separation which is equal to twice the wavelength. Okay, तो हमें पता है जो पाथ डिफरेंस होता है वो डी साइन थीटा होता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे आप एक्सपेरिमेंट का सेटअप ड्रॉ करो तो इसको हम लोग y इक्वल टू ज़ीरो बोलते हैं, यहाँ पे पाथ डिफरेंस ज़ीरो होता है, ठीक है। कहीं ना कहीं पाथ डिफरेंस वन लैम्डा के बराबर होगा, कहीं ना कहीं पाथ डिफरेंस टू लैम्डा के बराबर होगा एंड सो ऑन, वैसे three lambda four lambda and so on, है ना। अब क्योंकि स्लिट्स के बीच का सेपरेशन इस केस में ही दिया हुआ आपको टू लैम्डा, तो मैक्सिमम पाथ डिफरेंस हो सकता है टू लैम्डा हो सकता है, ठीक है। जैसे इस पॉइंट पे ये वाला लाइट सोर्स से जो रे ट्रैवल करके पहुंचेगी डिस्टेंस और ये वाला लाइट सोर्स से पहुंचेगी, इन दोनों डिस्टेंस का डिफरेंस टू लैम्डा होगा, है ना। और वो तब जब y की वैल्यू क्या हो, इन्फिनिटी हो, ठीक है। Similarly path difference minus two lambda के बराबर होगा at y equal to minus infinity. अब एक्चुअली में तो आप ये वाला पॉइंट स्क्रीन का देख ही नहीं पाओगे क्योंकि इन्फिनाइट डिस्टेंस दूर है, बस इसको भी नहीं देख पाओगे, ठीक है। तो मैं बोलना क्या चाहता हूँ यहाँ पे कि ये दोनों यहाँ पे ब्राइट और यहाँ पे ब्राइट बन तो रहा है, लेकिन क्योंकि इन्फिनाइट डिस्टेंस दूर है हमें दिखने नहीं वाला, हमें सिर्फ ये तीन दिखने वाला है जहाँ पे पाथ डिफरेंस माइनस वन लैम्डा हो, पाथ डिफरेंस जीरो लैम्डा हो और, और वन लैम्डा, तो यही तीन आपको दिखेगा, तो थ्री हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि थ्योरेटिकली इस क्वेश्चन में मैक्सिमम पाथ डिफरेंस इतना हो सकता है, लेकिन इतना पाथ डिफरेंस भी कब आएगा, x y equal to infinity पे, और इन्फिनाइट डिस्टेंस दूर वाला फ्रिंज आपको नहीं दिख सकता, ठीक है। तो ये तीन ही होने चाहिए यहाँ पे, है ना। Angle of incidence at which reflected light is totally polarised for reflection from air to glass. Okay, तो लाइट रे एयर से ग्लास की तरफ जा रही है, तो ये एयर है, ये ग्लास है, लाइट रे ऐसे गई, ये इंसिडेंट लाइट रे है ना, रिफ्रैक्टेड लाइट रे तो इधर में कहीं होगी, ये रिफ्रैक्टेड है, ठीक है, रिफ्लेक्टेड इधर में ही रहेगी, है ना, ये रिफ्लेक्टेड जो भी है। आपको यहाँ पे पूछा है, ओके, एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा टोटल पोलराइजेशन के लिए, ठीक है। तो हमें पता है कि ब्रूस्टर लॉ क्या बोलता है, tan of angle of incidence या tan of angle of Brewster, tan of Brewster angle is equal to mu of refracted ray वाला medium divided by mu of incident ray वाला मीडियम, है ना, ठीक है। रिफ्रैक्टेड रे किस मीडियम में, ग्लास में है, और इंसिडेंट रे किस मीडियम में, एयर में है। और म्यू ऑफ ग्लास एन दिया हुआ है और म्यू ऑफ एयर वन है, तो एन आई बी की वैल्यू हो जाएगी टेन इनवर्स एन। इसी एंगल ऑफ इंसिडेंस पे हमें पता है ब्रूस्टर लॉ से कि अगर angle of incidence I B के बराबर होता है तो लाइट आपका टोटली रिफ्लेक्टेड लाइट जो होता है टोटली पोलराइज होता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा option D. Young's double slit experiment uses monochromatic source, the shape of the interference fringes formed on the screen. Okay, अब अगर डबल होल एक्सपेरिमेंट यहाँ लिखा रहता तब तो आंसर आप पक्का है कि हाइपरबोला मार्क करते हैं। डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट अगर है तो दोनों में से कुछ भी हो सकता है, क्योंकि सेंटर ऑफ द स्क्रीन के अराउंड वहाँ पे जो शेप रहेगा स्ट्रेट लाइन होता है और एजेस में हाइपरबोला होता है, ठीक है। तो इन दोनों में से कुछ भी मार्क कर सकते हो, मैं तो इसको मार्क करूँगा, ठीक है, क्योंकि एक्चुअली में हाइपरबोला ही है, उसी का प्रोजेक्शन आपको बीच में स्ट्रेट लाइन, हाइपरबोलाइड होता है थ्री डायमेंशन में सोचे तो उसका प्रोजेक्शन स्ट्रेट लाइन दिखता है सेंटर ऑफ द स्क्रीन में, और एजेस में तो हाइपरबोला दिखता है, तो मैं इसको मार्क करूँगा, ठीक है। हो सकता है जेई वाले इसको भी करेक्ट ऑप्शन या इसी को करेक्ट ऑप्शन दे दियो, है ना, डिपेंड करता है किस तरफ का पूछ रहे हो और अप्रॉक्सीमेशन लेना है कि नहीं, वो क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, तो मैं मोस्ट जनरल आंसर को पिक कर रहा हूँ यहाँ, ठीक है। If I naught is the intensity of the principal maximum in single slit diffraction pattern, then what will the intensity when the slit width is doubled? Okay, अब स्लिट का विड्थ को आप डबल करोगे तो एनर्जी जो एंटर करेगा स्लिट को क्रॉस करेगा वो डबल हो जाएगा, पावर यानी डबल हो जाएगा। अब इंटेंसिटी जो होता है वो होता है पावर डिवाइडेड बाय एरिया, ठीक है। ओके, तो पावर तो डबल होने वाला है, पावर क्या होने वाला है, डबल होने वाला है ना। तो न्यू इंटेंसिटी जो आप निकालोगे उसे पावर डबल हो गया होगा, स्लिट का विड्थ को डबल करोगे, ठीक है, तो पावर डबल एंटर करेगा, है ना। ओके, एरिया ऑफ स्लिट क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ स्लिट आपका, सॉरी ये ओके ठीक है, सॉरी एरिया ऑफ स्लिट नहीं, ये एरिया ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा वाला है, ठीक है। मतलब क्या है, जैसे ये स्लिट है आपका, तो यहाँ पे सेंट्रल मैक्सिमा जिस एरिया में बनता है, इस एरिया को मैं बोल रहा हूँ, ठीक है ना, ये वाला एरिया है ना, इसको मैं एरिया बोल रहा हूँ, ठीक है। अब एरिया में क्या फ़र्क आएगा वो देखते हैं। अब एरिया में दो चीज़ें रहेगी, लेंथ और ब्रेथ रहेगी, तो मैं मान लेता हूँ इसको विथ बोले तो विथ रहेगा और जो भी दूसरा डायमेंशन रहेगा, तो मैं दूसरा डायमेंशन को मान रहा हूँ अनचेंज्ड है, ठीक है, खाली स्लिट का एक डायमेंशन चेंज हो रहा है विथ वाला पार्ट, है ना, बाकी के डायमेंशन से लंबाई जो है स्लिट का, जो स्लिट का लंबाई होगा वो चेंज नहीं करे, खाली विथ चेंज कर रहे हैं मान लो, ठीक है। तो यहाँ पे भी एरिया का एक ही डायमेंशन चेंज होगा, तो मैं बोलना चाहता हूँ एरिया क्या हो जाएगा आपका, एरिया, अब एरिया कैसे निकालते हैं वो देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा होगा, तो सबसे पहले स्लिट बना लेते हैं। ये आपका स्लिट, ठीक है, ये स्क्रीन, ओके। तो अगर आप स्लिट का विड्थ को डबल करोगे, है ना, तो आपको पता है कि जो सेंट्रल मैक्सिमा होता है वो कहाँ तक जाता है, लैम्डा बाय बी तक, ठीक है ना। तो बी को डबल करोगे तो ये आधा हो जाएगा, है ना। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, length of central maxima एक सेंस में ये वाला दूरी जो है ये आधी हो गई, ठीक है। तो ये एरिया जो है आधा होने वाला है, समझ रहे बात को ना, ठीक है ना। ये मैं वन डायमेंशन में दिखा रहा हूँ, इसका जो दूसरा डायमेंशन है वो उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, खाली ये वाला डायमेंशन जो मतलब जैसे एक रेक्टेंगल ले ले, लेंथ को चेंज नहीं किए, ब्रेथ को आधा कर दिया, वही टाइप का चीज़ है, ठीक है। तो ये basically four times of P by A हो जाएगा, जो कि ओरिजिनल इंटेंसिटी के फोर टाइम्स हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए करेक्ट है ना। When an unpolarized light of intensity I naught is incident on a polarizing sheet, the intensity of light which does not get transmitted, ठीक है। तो आई not unpolarized light है, तो अनपोलराइज्ड लाइट जब पोलराइजर के थ्रू पास होता है तो एग्जैक्टली हाफ एब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है ना। तो does not get transmitted, half of intensity will not get transmitted. Two point white dots are one millimetre apart on a black paper, they are viewed by eye of pupil diameter 3 millimeter. Approximately what is the maximum distance at which these dots can be resolved by the eye, ठीक है, ओके। तो कितनी दूर पे इन डॉट्स को रखा जाए ताकि ये दोनों डॉट्स हमें क्लियरली सेपरेटली दिखे, ठीक है। रिजॉल्व मतलब सेपरेटली दिखना है ना, ओके। तो मान लेते हैं ये डॉट्स है, ये आपके आँख से हम लोग को रखना पड़ रहा है एस डिस्टेंस दूर, ठीक है। यहाँ पे आपका आई है ना, ओके। तो ये डॉट्स जो है आई पे जो एंगल सबटेंड करेंगे उसी को तो हम लोग लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन जैसे डेल्टा थीटा बोलते हैं ना, ठीक है। तो डेल्टा थीटा क्या हो जाता है, इन दोनों के बीच का separation which is one millimetre यानी टेन की पावर माइनस थ्री, तो डेल्टा थीटा हो जाएगा, याद रखना ये एंगल बहुत छोटा है तो this arc length divided by S, ठीक है, ओके। अब मान लेते हैं यही मैक्सिमम डिस्टेंस है, और मैक्सिमम डिस्टेंस पे ये एंगल जो होगा एग्जैक्टली आपका लिमिट ऑफ रेजोल्यूशन के बराबर होगा ना, वही डेल्टा थीटा मिनिमम होगा, ठीक है, जब ये मैक्सिमम होगा, ठीक है ना। समझ में आ रही बात, क्योंकि जितना ज़्यादा ये होता जाएगा इतना छोटा ये होता जाएगा, तो जब ये सबसे छोटा होगा उस समय ये मैक्सिमम होगा, ठीक है। ये आपका डेल्टा थीटा मिनिमम है ना, और ये होता है one point two two lambda by diameter of eye, जो भी आई का लेंस का डायमीटर हो, ठीक है। तो यहाँ से एस मैक्स मुझे दिख रहा है D divided by one point two two lambda into ten की पावर माइनस थ्री। अब डायमीटर ऑफ आई आपको दे दिया है थ्री मिलीमीटर, ठीक है। और लैम्डा की वैल्यू आपको दे दी गई है 500 नैनोमीटर। ये तो इसको कैलकुलेट करें अगर तो दो से मल्टीप्लाई कर दो ऊपर नीचे तो ये थाउजेंड हो जाएगा, थाउजेंड यहाँ पे सिक्स कर देगा, ठीक है। यहाँ नहीं लिख रहा हूँ, फिर आप लोगों को कैलकुलेशन में कंफ्यूजन होगा। दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो six divided by one point two two ten की पावर नाइन माइनस सिक्स थ्री, ठीक है। और बाई थ्री भी हो गया ना, बाई थाउजेंड, हाँ, तो ये बेसिकली इतना बचेगा यूनिट्स में, मतलब मीटर। अब six divided by one point two two होता है four point nine metres, four point nine one metres है अप्रॉक्सीमेटली ये। तो नियरेस्ट आंसर फाइव मार्क करूँगा मैं, ठीक है। Young's double slit experiment, the intensity at a point where the path difference is lambda by six is I, if I naught denotes the maximum intensity. तो हमें पता है इंटेंसिटी जो होता है वो maximum intensity into cos square phase difference divided by two होता है, ठीक है। और जो फेज डिफरेंस होता है वो आपका होता है two pi by lambda into path difference, ठीक है। तो two pi by lambda into path difference कितने का है, लैम्डा बाय सिक्स का है, तो ये पाई बाय थ्री हो गया, तो cos square pi by six, ठीक है। इसका मतलब क्या है, आई बाय आई नॉट की value cos square pi by six है, कॉस स्क्वायर थर्टी डिग्री यानी रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर यानी three by four, option A. In an experiment electrons are made to pass through a narrow slit of width d which is comparable to the de Broglie wavelength, okay. मतलब बेसिकली आपको इलेक्ट्रॉन को वेव से ऐसा ट्रीट करना है क्योंकि मॉडर्न फिजिक्स में पढ़े ही हो, ठीक है। और तो वेव पार्टिक वेव मतलब पार्ट, हर एक चीज़ का दो नेचर होता है, पार्टिकल नेचर भी वेव नेचर भी। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को वेव जैसा ट्रीट करना है, तो वही बेसिकली यहाँ पे वेव्स यहाँ पे इस स्लिट में इंसिडेंट हो रहे हैं ना, मतलब आपका डिफ्रैक्शन पैटर्न बनने वाला है, ठीक है। They detected on a screen which is at a distance d apart. वही जस्ट लाइक यहाँ पे रेज इंसिडेंट करवाते हैं हम लोग, डी डिस्टेंस स्क्रीन रख के वहाँ पे पैटर्न देखते हैं, यहाँ भी वही हो रहा है। Which of the following graphs can be expected to represent the number of electrons, okay, detected as a function of detector position, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्लिट का विथ डी है और डिफ्रैक्शन होना मतलब क्या होता है एक्चुअली, बेसिकली क्या होता है, आप जो ऐसे बोलते हो कि ये डी विथ है तो यहाँ पे लाइट जैसे भेजते हो तो लाइट यहाँ पे जो गिरता है वो डी विथ से ज़्यादा डिस्टेंस पे गिरता है, उसी को तो बोलते हैं लाइट फैल गया, ठीक है। वैसे ही इलेक्ट्रॉन जो है सिर्फ इतने रीजन में ही डिटेक्ट नहीं होगा, डी डिस्टेंस में नहीं, डी के उस मतलब बियॉन्ड भी चला जाएगा, ठीक है ना। तो हमें पता तो है ऐसा शेप आना चाहिए, ठीक है। तो ये दोनों हो नहीं सकता क्योंकि ऐसा शेप नहीं आ सकता, तो ये दोनों तो नहीं हो सकता, ठीक है। अब यहाँ पे और ये दोनों में गलतियाँ है, ये डी डिस्टेंस नहीं मार्क करना चाहिए था, डी से छोटा कहीं ना कहीं मार्क करना चाहिए था, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से दोनों ही गलत है, बेसिकली कुछ ऐसा बनना चाहिए था। ऐसा होने के बावजूद ये यहाँ पे कहीं डी होगा, डी से ज़्यादा डिस्टेंस दूर तक होना चाहिए था, ठीक है। तो ये लोग लेकिन सेंट्रल मैक्सिमा का विथ ही डी बोल रहा है, डी से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है ना। तो ऐसा कुछ ये करेक्ट ऑप्शन होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो अगर ये डी छोटा दिखाता तब ये करेक्ट हो जाता है ना। A mixture of light consisting of wavelength 590 nanometer and unknown wavelength illuminates Young's double slit slit and gives rise to two overlapping, ठीक है, दो वेवलेंथ्स है तो दोनों का अपना अपना इंटरफेरेंस पैटर्न बन रहा होगा, तो दोनों ओवरलैप कर रहा है। सेंट्रल मैक्सिमा दोनों का कोइंसाइड कर रहा है, जो कि होना भी चाहिए। Further it is observed that the third bright fringe of known coincides with fourth bright fringe of unknown, ठीक है। तो third bright fringe of 590 coincides with fourth bright fringe of unknown, ठीक है, जिसको मैं लैम्डा बोल दे रहा हूँ, है ना, उसका वेवलेंथ लैम्डा मान लो, ठीक है। From this data the wavelength of unknown, ठीक है, तो ब्राइट फ्रिंज का फॉर्मूला क्या होता है, lambda N lambda D by D है ना, थर्ड ब्राइट है तो N lambda D by D, ठीक है, और यहाँ पे फोर्थ का N lambda D by D. अब यहाँ पे ध्यान देना है कि दोनों सेटअप तो सेम ही है, तो डी बाई डी दोनों केस में सेम रहेगा, लैम्डा डिफरेंट डिफरेंट रहेगा, ठीक है ना। तो ये लैम्डा 590 वाला है और ये लैम्डा लैम्डा वाला है, ठीक है। तो three into five ninety is equal to four into lambda, तो लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी three five ninety by four, four forty two point five nanometre, क्योंकि ये भी नैनोमीटर में था तो रिजल्ट भी नैनोमीटर में आएगा, ठीक है। An initially parallel cylindrical beam travels in a medium of refractive index, of refractive index जो है वेरी कर रहा है as mu naught plus mu two into I, where mu naught and mu two are positive constant and I is the intensity of light beam. Intensity of light beam decreases with increasing radius, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे रेडियस की बात करूँ, जितना दूर जाएंगे सेंटर से उतना कम हो जा रहा है इंटेंसिटी, ठीक है। तो आई उतना कम होगा, है ना, तो उतना जैसे यहाँ से सेंटर जो है, सेंटर से जितना दूर जाएंगे, ठीक है, आई उतना कम होगा, है ना। Intensity decreases with increasing radius, ठीक है। इंटेंसिटी कम होगा तो आपका म्यू भी कम होगा, जितना दूर जाएंगे सेंटर से उतना, यानी R as R increases mu decreases, ठीक है, ये चीज़ हो गया है ना। Okay, as the beam enters the medium it will क्या होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो, सपोज ये मीडियम है, सिलेंड्रिकल बीम यहाँ से घुस रहा है, ओके, यहाँ पे ध्यान देना कि यहाँ पे के लिए तो आपका म्यू कम है, ठीक है, और एकदम यहाँ के लिए म्यू सबसे ज़्यादा है, ठीक है ना। तो म्यू सबसे ज़्यादा वाला मतलब वेलोसिटी ऑफ लाइट सबसे कम हो जाएगा, तो यहाँ वाला लाइट स्लो स्लो चलेगा, ये फास्ट चलेगा, ये सबसे ज़्यादा फास्ट चलेगा। वैसे जितना सेंटर दूर जाएंगे लाइट का वेलोसिटी बढ़ता जाएगा, समझ रहे हो ना बात को, ठीक है। अब ये सब का फेज सेम रहेगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे सबका फेज सेम था, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे म्यू ज़्यादा है तो लाइट स्लो चला और सेम टाइम में यहाँ का लाइट ज़्यादा दूर चल गया। जो भी ये सब का फेस तो सेम है, तो इन सबको ज्वाइन करेंगे तो आपका वेव फ्रंट का शेप कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। अब वेव फ्रंट का शेप अगर ऐसा आया है तो आप क्या बोलोगे कि लाइट क्या हुआ है, कन्वर्ज हुआ है। क्यों? क्योंकि वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर होता है आपका ये, ठीक है ना, तो इसके perpendicular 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 perpendicular, है ना, तो लाइट बीम क्या हो रहा है, कन्वर्ज हो रहा है, ठीक है। तो लाइट बीम क्या हो रहा है, कन्वर्ज हो रहा है। समझ में आई बात, ठीक है। चलिए मैं ड्रॉ कर रहा था ये मतलब लाइट रे का वो दिखाने के लिए अलग अलग, मतलब सेम टाइम के बाद देखेंगे तो जो पॉइंट्स का इनिशियली फेज सेम था, ठीक है, वो पॉइंट्स कहाँ पहुँच गए होंगे। जहाँ पे यहाँ पे म्यू कम है तो ज़्यादा स्पीड से चल रहे हैं, जहाँ पे म्यू ज़्यादा है वहाँ पे कम स्पीड से चले, ठीक है। तो यहाँ पे बीम क्या हो रहा है, इसको बोलते हैं एक पॉइंट की तरफ कन्वर्ज कर रहा है ना, तो कन्वर्जिंग है, ठीक है। Initial shape of the wave front is planar. Initially जो शेप होगा वो प्लेनर है, क्योंकि इनिशियली आपका ऐसा है ना, ये सब है इनिशियली, ठीक है। ये परपेंडिकुलर जो मतलब इनको ज्वाइन करने वाला जो प्लेन मिलेगा, मतलब जो ज्वाइन करने वाला जो सरफेस मिले बनेगा वो तो प्लेनर रहेगा, ठीक है। Speed of light in the medium is, तो स्पीड ऑफ लाइट तो मैं बता दिया मैं कि यहाँ पे एक्सिस के अलॉन्ग मिनिमम रहेगा और एक्सिस से अवे में मैक्सिमम रहेगा, ठीक है। तो minimum on the axis of the beam, क्योंकि वहाँ पे म्यू सबसे ज़्यादा है ना। बेसिकली देखो इंटेंसिटी जो सबसे ज़्यादा है ऑन द एक्सिस, ठीक है। Intensity decreases with increasing radius, तो रेडियस जहाँ पे सबसे कम होगा वहाँ पे इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होगा, सबसे कम रेडियस आपका एक्सिस पे ही होगा। तो जो एक्सिस एक्सियल पोजीशन है वहाँ पे सबसे ज़्यादा म्यू की वैल्यू है, तो वहाँ पे स्पीड ऑफ लाइट सबसे कम रहेगा, ठीक है। दो पैराग्राफ दो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन हैं। स्टेटमेंट वन, सॉरी स्टेटमेंट वन तो यहाँ पे तो पहले लिखा गया है thin air film is formed by putting a convex surface of a plano convex lens over a plane glass surface. तो इसको ड्रॉ कर लेते हैं। तो आपको कैसा लेंस चाहिए, कन्वेक्स और प्लेनो कॉन्वेक्स, ठीक है। तो एक प्लेन और एक कॉन्वेक्स, ये प्लेनो कॉन्वेक्स हो गया और इसको रखा गया ओवर ए ग्लास प्लेट, ठीक है। तो मान लो ये ग्लास प्लेट है, इसके ऊपर रखा गया है ना, ये आपका ग्लास प्लेट, ओके, और ये आपका लेंस है ना, ठीक है। लेंस मतलब यहाँ पे याद रखना फील्ड होगा ये मटेरियल से, मैं ड्रॉ नहीं किया हूँ, बस खाली बाउंड्री उसका ड्रॉ किया हूँ, ठीक है। With monochromatic light, the this film gives an interference pattern due to light reflected from the top surface and the bottom surface, okay, ठीक है। अब यहाँ पे जो एयर ट्रैप्ड है, थिन एयर फिल्म है ना, ये दोनों सरफेस के बीच में, एक ये वाला सरफेस और एक ये, यहाँ पे जो एयर ट्रैप्ड है उसको मैं सपोज इससे दिखा रहा हूँ पर्पल से, है ना, ये आपका फिल्म है, है ना, थिन एयर फिल्म, ठीक है, तो इसका टॉप सरफेस तो इस शेप कैसा है, कॉन्वेक्स है, और बॉटम सरफेस प्लेनर है, है ना। तो आपको बोला गया है कि मोनोक्रोमेटिक लाइट यूज़ किए तो this film gives an interference pattern due to reflected light from the top surface and from the bottom surface. सही बात है, ठीक है। जैसे मैं आपको अगर यहाँ पे खाली पॉइंटर से दिखाऊं, ठीक है, तो यहाँ से जैसे लाइट आई है, है ना, तो इस सरफेस से भी रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है, और बॉटम सरफेस से भी रिफ्लेक्शन होगा, है ना। तो दो, दोनों का पाथ डिफरेंस रहेगा तो कुछ इंटरफेरेंस वगैरह आएगा, ठीक है, जो भी है, मतलब दो लाइट सोर्सेस, दो लाइट मीट करेंगे, इंटरफेरेंस होगा, है ना। ओके, अब स्टेटमेंट वन क्या है, when light reflects from the air glass plate interface the reflected wave suffers a phase difference of pi. Air glass, air और ग्लास, ये ग्लास है, ठीक है ना। अब आपको पता है कि जब रिफ्लेक्शन होता है फ्रॉम रेयरर टू डेंसर, है ना, तो रेयरर से डेंसर की तरफ अगर लाइट वेव जा रही है, है ना, रेयरर से डेंसर की तरफ अगर लाइट वेव जाती है तो रिफ्लेक्ट होता है, तो यहाँ पे फेज चेंज कितने का होता है, पाई का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एयर से ग्लास की तरफ जो लाइट रे जाती रहेगी वो जब यहाँ से रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, तो यहाँ पे कितने का फेज आएगा, पाई आएगा। तो ये तो स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। The centre of the interference pattern is dark, okay, तो सेंटर की बात करें मतलब यहाँ की बात कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे यहाँ से जो लाइट रे ऐसे जा रही है ना, मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, ये चलो एक लाइट रे यहाँ से ऐसे लाइट रे गई, ठीक है, वो पहले याद रखना इससे रिफ्लेक्ट होगा एक, है ना, इस पॉइंट से याद रखना इस सरफेस से पहला रिफ्लेक्शन है वो रिफ्लेक्ट होकर चल गया, तो दूसरा वाला है वो बॉटम से रिफ्लेक्ट होगा। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, दोनों का पाथ लेंथ तो सेम है, ठीक है ना, तो मैं बोलना चाहता हूँ सेंटर के लिए पाथ लेंथ इज सेम, ये और ये, है ना। तो एक तो रे ऐसा आया और रिफ्लेक्ट होके ऐसा ही चला गया, है ना, इसका पाथ लेंथ, और दूसरा रे जो ऐसा आएगा, ठीक है, और नीचे वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट होगा, तो इसमें आपको लग रहा होगा नीचे से ही रिफ्लेक्ट हुआ, एक तो ऊपर से रिफ्लेक्ट होगा, ऐसा आया, है ना, और ऐसा चला गया, ठीक है, ऊपर वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट हो गया, है ना, और एक नीचे वाले तक जाएगा, ठीक है। तो उसको ड्रॉ करूँ मैं, हटा के नहीं, थोड़ा ऊपर ड्रॉ करते समझाने के लिए, है ना, और एक आपका नीचे तक आएगा, ठीक है, नीचे वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट होगा, ठीक है, ओके। अब देखो पाथ लेंथ तो दोनों सेम कवर कर रहे हैं, जो रे ऊपर वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट हुआ, जो रे नीचे वाले, क्योंकि इन दोनों के बीच का गैप ऑलमोस्ट जीरो है ना, तो पाथ लेंथ तो सेम है, तो फेज डिफरेंस मतलब पाथ डिफरेंस जीरो है, ठीक है, लेकिन फेज डिफरेंस कितने का है, पाई का है, क्योंकि यहाँ पे फेज चेंज ऑफ पाई होगा, यहाँ पे फेज चेंज ऑफ जीरो होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखो ग्लास से एयर की तरफ जा रहा है ना, यहाँ एयर है, ठीक है, ग्लास से एयर से जब जाते समय रिफ्लेक्शन होगा तो डेंसर से रेयर की तरफ जा रहा है तो there will be no phase change, है ना, रिफ्लेक्शन पे, यहाँ पे लेकिन इतने का होगा। तो effectively path length, path difference तो कुछ नहीं है, लेकिन फेज डिफरेंस रिफ्लेक्शन के कारण कितना आ रहा है, पाई का आ रहा है, तो इसका मतलब है डिस्ट्रक्टिव है, डिस्ट्रक्टिव है मतलब, मतलब डिस्ट्रक्टिव है, डिस्ट्रक्टिव मतलब आपका क्या होगा, डार्क बनेगा, ठीक है, तो स्टेटमेंट टू भी करेक्ट है और उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन स्टेटमेंट वन ही तो है, ठीक है, क्योंकि एक्चुअली में पाई का फेज चेंज आ रहा है उसके कारण ही तो डार्क बन रहा है, है ना। तो करेक्ट एक्सप्लेनेशन होगा ऑप्शन ए यानी सही है। Viewing the clear blue portion of sky through a calcite crystal the intensity of transmitted light varies as the crystal is rotated. ठीक है, तो जो ब्लू पोर्शन हम लोग स्काई का देख रहे हैं, है ना, तो ब्लू लाइट जो होता है वो आपका सबसे ज़्यादा स्कैटर्ड लाइट होता है, तभी स्काई ब्लू दिखता है, मतलब, ठीक है ना। तो सबसे ज़्यादा स्कैटर्ड लाइट है, एक्चुअली वायलेट सबसे ज़्यादा स्कैटर्ड लाइट होता है, लेकिन हमारे आँख वो बायोलॉजी वाला चीज़ है कि हमें ब्लू ज़्यादा अच्छे से दिखता है, समझ लो, ठीक है, इवोल्यूशन वाला चीज़ है जो भी है। तो हम लोग को ब्लू जो कलर है यानी स्काई को अगर हम लोग देखें थ्रू अ कैल्साइट क्रिस्टल, अब एक पोलराइज़र होता है, ठीक है ना, तो intensity of transmitted light varies as the crystal is rotated. तो, तो लाइट जो भी आ रही है, आप अगर क्रिस्टल का ये पास एक्सिस है, आप अगर अब लाइट रे जो आ रही है उसका पोलराइजेशन कुछ ऐसा है, क्योंकि याद रखना पोलराइज्ड ब्लू लाइट होगा वो, ठीक है ना, ठीक है, वो स्कैटरिंग के कारण जो पोलराइजेशन तो पोलराइज्ड है ना, पोलराइज्ड लाइट को अगर आप पोलराइजर के थ्रू देखोगे और पोलराइजर को रोटेट करते रहोगे तो ऑफकोर्स ट्रांसमिटेड लाइट जो होगा उसका इंटेंसिटी वेरी होगा, ठीक है ना। अनपोलराइज्ड लाइट को अगर आप पोलराइजर के थ्रू देख रहे हो, पोलराइजर को रोटेट कर रहे हो, तो अब ट्रांसमिटेड लाइट हमेशा हाफ इंटेंसिटी का रहेगा, लेकिन पोलराइज लाइट को देखोगे तो जब ट्रांसमिशन एक्सिस परपेंडिकुलर हो जाएगा तो जीरो ट्रांसमिशन होगा, जब transmission axis parallel to polarisation direction हो जाएगा तो मैक्सिमम होगा, ठीक है ना। जो भी है पोलराइज लाइट है, इसके कारण ही ट्रांसमिशन जो इंटेंसिटी ऑफ ट्रांसमिशन वो वेरी कर रहा है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट तो सही है। The light coming from the sky is polarized due to scattering of sunlight by particles in the atmosphere. Scattering is largest for blue light. ये भी सही है, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है और उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो ऑप्शन बी करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। ब्लू लाइट वाला जो कारण है ये scattering is largest for actual में तो वायलेट होना चाहिए, लेकिन उस सेंस में लोग नहीं बोल रहे होंगे प्रॉब्ली, ठीक है। मतलब ब्लू बोल रहे हैं इसलिए यहाँ पे ब्लू है, मतलब वो पूरा उस सबको एक साथ ब्लू बोल दे रहे हैं ना, वायलेट ब्लू इंडिगो सबको ब्लू बोल दे रहे होंगे, ऐसा समझ लो, ठीक है। At two points P and Q on screen in Young's double slit experiment, waves from slits S1 and S2 have a path difference of 0 and lambda 4. तो रेशियो ऑफ इंटेंसिटी क्या होगा, ठीक है। पाथ डिफरेंस जब ज़ीरो होगा तो ज़ीरो के लिए फेज डिफरेंस ज़ीरो होगा, और पाथ डिफरेंस जो लैम्डा फोर होगा वहाँ पे phase difference two pi by lambda into lambda by four यानी पाई बाय टू, ठीक है। तो जो इंटेंसिटी होता है वो तो होता है maximum intensity into cos square delta phi by two, ठीक है। तो ज़ीरो बाय टू सेकेंड केस के लिए cos square this by two, है ना, क्योंकि इंटेंसिटी जो होता है वो maximum intensity into cos square delta phi by two. तो ये फॉर्मूला हम लोग यूज़ कर रहे हैं दो बार, क्योंकि दो अलग अलग केस का हमें कंपेयर करना है, ठीक है। अभी तो कॉस ज़ीरो वन हो जाएगा और पाई बाय फोर ये हाफ हो जाएगा, तो ये two is to one option A.
In Young's double slit experiment, the two slits act as coherent sources of wave of equal amplitude A and wavelength lambda. In another experiment, with the same arrangement of the two slits made to act as incoherent sources of the same amplitude and wavelength, if the intensity at the middle point of the screen in the first case is I1 and in the second case is I2. ठीक है, तो क्योंकि दोनों का इक्वल एम्पलीट्यूड है तो दोनों का इंटेंसिटी इक्वल होगा। ठीक है, तो इक्वल एम्पलीट्यूड बोल दिया मतलब दोनों इंटेंसिटी इक्वल होना चाहिए, है ना। तो हमें पता, अब I one I two use नहीं करना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी ये सिंबल यूज़ हो रहा है, तो मुझे कुछ और यूज़ करना चाहिए। ठीक है, एनीवेज इंटेंसिटी फर्स्ट केस में, तो फर्स्ट केस में तो आपका कोहेरेंट सोर्सेस है, ठीक है, और सेकेंड केस में इनकोहेरेंट है, है ना। ठीक है, ओके। अब याद रखना दोनों केसेस में मिडिल पॉइंट ऑफ द, अ, जो होता है वहाँ पे मैक्सिमम आता है ना। तो इनकोहेरेंट के केस में मैक्सिमम क्या हो जाता है, सिंपली दोनों इंडिविजुअल इंटेंसिटीज़ का सम, है ना, मतलब कोई इंटरफेरेंस हो ही नहीं रहा है एज if वैसा। ठीक है, और कोहेरेंट के केस में ये हो जाता है square root of first intensity plus square root of second intensity का स्क्वायर, अगर मैक्सिमम वैल्यू निकालना है तो। ठीक है, तो ये आंसर क्या हो जाएगा इसका फोर, नहीं फोर नहीं two, option A. Young's double slit experiment, the two slits act as coherent sources of wave in another experiment. अरे ये तो रिपीट हो गया ना, हो गया। Young's double slit experiment, one of the slit is wider than the other so that the amplitude of light from one slit is double of that of other. ठीक है, तो जो स्लिट से डबल एम्पलीट्यूड का निकल रहा है वहाँ का intensity amplitude of light is double. ठीक है, तो अगर एम्पलीट्यूड डबल है तो जैसे amplitude of second slit is double of amplitude of first slit, तो यानी intensity of second, second slit से जो लाइट बाहर निकल रही है उसका इंटेंसिटी फोर टाइम्स होगा। ठीक है, क्योंकि इंटेंसिटी प्रोपोर्शनल टू एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होता है, है ना। ओके, ये हो गया, इसको यूज़ करेंगे हम लोग। तो मैक्सिमम इंटेंसिटी क्या होगा, ठीक है, ओके, तो मैक्सिमम इंटेंसिटी यहाँ पे क्या होना चाहिए अगर फेज डिफरेंस फाइव का है दोनों में तो, ठीक है ना। तो ये पता है जो मैक्सिमम इंटेंसिटी होता है, होता है ये आपका, सॉरी रूट नहीं, I one plus I two plus two I one I two, ठीक है, cos phi, cos of phase difference यही होता है, ठीक है ना। अब वैल्यूज पुट कर लेते हैं। ओके, I one और आई टू का वैल्यूज पुट कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे गलती कर रहा हूँ, यहाँ मैक्सिमम नहीं लिखना चाहिए, यहाँ तो इंटेंसिटी का वेरिएशन ऐसा है, ठीक है ना। ओके, अब मैक्सिमम अगर आपको निकालना है तो मैक्सिमम का वैल्यू निकाल लेते हैं, उससे फिर I one I to का value in terms of maximum मिल जाएगा, क्योंकि आंसर में हमें मैक्सिमम ही पुट करना है, ठीक है। तो जो मैक्सिमम इंटेंसिटी होगा वो तो हमेशा याद रखना root I one plus root I two का स्क्वायर होता है, ठीक है। अब इसको अगर सॉल्व करें तो आई टू को I one के टर्म्स में अगर लिखे तो I two is four times I one, दो एक तीन, तो तीन का स्क्वायर मतलब इतना, अरे sorry nine I one, calculation error, ठीक है ना। Two plus one three, three का नाइन और I one, ठीक है ना। तो I max हो गया नाइन I one, है ना। I max को ये लोग I am से डिनोट कर रहा है, तो अब तो यानी आई टू की वैल्यू हो जाएगी फोर टाइम्स I one, और I one की वैल्यू है I am by nine, two इतना है और I one तो आपको पता ही है, I one आपका I am by nine है। अब I one I to का वैल्यू जो है यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है ना। I one का वैल्यू है I am by nine और आई टू का वैल्यू है four I am by nine. समझ में आ रहा है ना। बेसिकली यहाँ पे देखो क्वेश्चन हार्ड नहीं है, क्वेश्चन में जो ऑप्शन दिया गया है ना, ऑप्शन जो I am के टर्म्स में है, ठीक है, और यहाँ पे आपका इंटेंसिटी जो है I one I to के टर्म्स में है, तो I one I to को I am के टर्म्स में लिखना पड़ेगा। और मैक्सिमम इंटेंसिटी निकालने के लिए हमेशा square root of first intensity plus square root of second intensity, इन दोनों का सम का होल स्क्वायर करना है, ठीक है। तो बस अभी थोड़ा कैलकुलेशन करना है, दोनों का प्रोडक्ट करेंगे तो four by nine square I M square cos phi, ठीक है। तो five I M by nine, two into two by nine into I M into cos phi, तो चार बाय नाइन, हमें ऑप्शन किस फॉर्म का चाहिए, I M by nine common ले ले अगर, five plus four cos phi, ठीक है। और फिर से कॉस स्क्वायर के टर्म में लिखा है, ओके, मतलब ऑप्शन बार बार देखना पड़ रहा है किस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इसलिए। तो कॉस टू थीटा को two cos square theta minus one, ठीक है, इससे हो जाना चाहिए। तो I am by nine bracket में five minus four one plus eight cos square theta by two, है ना। तो ये one plus eight cos square theta by two I M by nine, यानी ऑप्शन डी से मैच कर रहा है, ठीक है। ये मत सोचना I am by nine क्यों कॉमन लिया, आप कुछ और कॉमन लो, बेसिकली आपको चारों में से कोई भी एक फॉर्म में लाना है, ठीक है ना। तो नाइन दो जगह दिख रहा है, इसलिए मैं पहले नाइन को कॉमन लिया है ना, वो मैच नहीं करता तो फिर फाइव को कॉमन लेके करता मैं, ठीक है। In Young's double slit experiment one of the slit is wider than other so that the amplitude, अरे फिर से रिपीट यार। Coherent plane light waves of equal amplitude makes a small angle alpha which each other they fall. Okay, अरे ये क्वेश्चन देना नहीं चाहिए, इसको मैं लास्ट में सॉल्व करूँगा, अभी के लिए खाली इसका आंसर मार्क कर देता हूँ लैम्डा बाय, मतलब ये क्वेश्चन एक्चुअली में देना नहीं चाहिए JEE Main में, ठीक है। थोड़ा इसमें मैथमेटिक्स थोड़ा है इसको सॉल्व करने में, तो इसको मैं लास्ट में सॉल्व करूँगा, जस्ट कि आप डीमोटिवेट ना हो जाओ, ठीक है, इसके लिए, ठीक है। अगर मैं सॉल्व करना भूल जाऊँ तो कमेंट में बताना, एक अलग से वीडियो बना के उसका लिंक डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है।
The first diffraction minimum due to single slit diffraction is seen at 30 degree for light of wavelength 5000 angstrom falling perpendicularly on the slit. तो width of the slit क्या होगा, ठीक है। तो मैं बोल दिया कि फर्स्ट डिफ्रैक्शन पैटर्न कहाँ पे दिख रहा है, 30 डिग्री। अब ज़्यादा ना 30 डिग्री छोटा मोटा एंगल नहीं, बड़ा एंगल है, तो आप अप्रॉक्सीमेशन यूज़ नहीं करोगे, एग्जैक्ट वाला वैल्यू है ना। एग्जैक्ट वैल्यू क्या होता है, A sine theta equal to N lambda है ना। और क्योंकि फर्स्ट मिनिमा का बात हो रहा है, डिफ्रैक्शन मिनिमा, मिनिमा के लिए ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट के लिए आप एन का वैल्यू क्या पुट करोगे, 1 पुट करोगे, है ना, ठीक है। तो आपको स्लिट का विड्थ पूछा है तो ये 2 लैम्डा हो जाएगा, यानी 2 टाइम्स ऑफ 5000 यानी 10,000 एंगस्ट्रॉम। 10 की पावर माइनस टेन चार, तो 10 की पावर माइनस सिक्स मीटर, सेंटीमीटर में हो जाएगा 10 की पावर माइनस सेंटीमीटर, है ना, ठीक है। यह 10 की power minus four centimetre. Two polaroids having have their polarizing directions parallel so that the intensity of transmitted light is maximum, ठीक है। तो दोनों पोलराइजर का पास एक्सिस जो है पैरेलल है। The angle through which either polaroid must be turned if the intensity drops to half, ठीक है। तो अगर फाइनल इंटेंसिटी आपको हाफ चाहिए, ठीक है ना, तो अभी क्या हो रहा होगा, अभी तो ये और ये दोनों पैरेलल है, ठीक है, समझ में आई बात। और फाइनल इंटेंसिटी आपका अगर यहाँ पे आई नॉट मिल रहा है, अब आपको final intensity I naught by two चाहिए, ठीक है। तो इसको आप रोटेट कर दिए, है ना, तो कितने एंगल से रोटेट किया, मान लो थीटा से, तो अब इंटेंसिटी कितना हो रहा है, हाफ हो रहा है ना, लाइट निकल रही है जो हाफ इंटेंसिटी की निकल रही है ना। तो जो भी मलूज लॉ से, लॉज ऑफ मलूज से देखे तो यहाँ पे तो आई नॉट इंसिडेंट हुआ होगा तो आई नॉट बाहर निकला क्योंकि पास एक्सिस पैरेलल था, ठीक है। यहाँ पे आई नॉट इंसिडेंट हुआ है लेकिन आई नॉट बाई टू बाहर निकला है, तो यहाँ पे मलूज लॉ लगाया अगर, तो transmitted intensity is equal to incident intensity, ठीक है। याद रखने पोलराइज लाइट होगा तभी मलूज लॉ लगा सकते हैं, किसी पोलराइजर के थ्रू पोलराइज लाइट को भेज रहे होंगे तभी मलूज लॉ लगाएंगे, ठीक है। कॉस स्क्वायर आपका जो भी थीटा है, है ना, तो कॉस थीटा यहाँ पे वन बाय रूट टू आया, मतलब थीटा फोर्टी फाइव डिग्री या वन थर्टी फाइव डिग्री, जो बोलना है बोलो, ठीक है। थीटा आपका फोर्टी फाइव डिग्री है ना, वन थर्टी फाइव डिग्री, जो बोलना है बोलो, ठीक है। In Young's double slit experiment with light of wavelength lambda, the fringe, uh, fringe pattern on the skin has a fringe with beta. When two transparent glass slabs of thickness of plates of thickness T1 and T2, T1 greater than T2 are placed in the path of the two beams respectively, the fringe pattern will shift by a distance. Okay, तो यहाँ पे ये होल, ठीक है, अब यहाँ पे एक रख दिए है टी वन थिकनेस का, बहुत छोटा होता है लेकिन मैं क्लैरिटी के लिए थोड़ा बड़ा बना रहा हूँ, और यहाँ पे टी टू थिकनेस का रख दिया स्लैब, है ना। इस होल के सामने एक स्लैब रख दिए, मतलब स्लिट के सामने, इस स्लिट के सामने भी एक स्लैब रख दिए, ठीक है, ओके। अब अगर इस स्लैब्स को नहीं रखते तब तो आपको पता है एकदम यहाँ पे ही आपका पाथ डिफरेंस ज़ीरो होता है, ठीक है। लेकिन स्लैब्स को रख देंगे तो अब क्या हो जाएगा, इसके थ्रू जो लाइट पास होगा वो ज़्यादा ऑप्टिकल लेंथ कवर करेगा, है ना। तो बेसिकली आप इस पॉइंट पे देखोगे तो यहाँ कहीं आप नया सेंट्रल ब्राइट आना चाहिए, पाथ डिफरेंस जीरो होना चाहिए, क्योंकि ज्योमेट्रिकली तो ये लेंथ छोटा है लेकिन ऑप्टिकली ये, अ, मतलब ओवरऑल ये लेंथ इसके बराबर हो सकता है ना। ज्योमेट्रिकली जो लेंथ बड़ा रहेगा, ठीक है, और ज्योमेट्रिकली जो लेंथ छोटा रहेगा, ज्योमेट्रिकली छोटे लेंथ में अगर बड़ा लेंथ ऑफ ग्लास आ रहा है तो ऑप्टिकली दोनों लेंथ इक्वल हो सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कहीं मतलब इसके तरफ शिफ्ट हो जाएगा, मोटे वाले ग्लास के तरफ शिफ्ट हो जाएगा, है ना। ये न्यू ब्राइट है आपका, ठीक है ना। यहाँ पे तो आपको बताना है फ्रिंज पैटर्न में शिफ्ट पाए। तो पहले तो फ्रिंज का सेंट्रल ब्राइट जो है यहाँ पे बन रहा था, अब सेंट्रल ब्राइट यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। तो हम लोग बोलेंगे इतना का शिफ्ट आया है, शिफ्ट तो निकालना है आपको, ठीक है। जो भी है आपको यहाँ पे पाथ डिफरेंस जीरो करना है ना, ओके। तो बेसिकली याद रखना ये सब लाइन को आप स्ट्रेट स्ट्रेट मान सकते हो, ठीक है। ये जो इतना तिरछा दिख रहा है इसको भी ऑलमोस्ट, क्योंकि एक्चुअली में सब पॉइंट बहुत क्लोज टू सेंटर होते हैं, ठीक है ना। और ये दोनों तो क्लोज टू ये लाइन है ही, सब के सब ऑलमोस्ट पैरेलल ही है, है ना। तो बेसिकली आप ऐसा समझो कि इस पॉइंट पे जो लाइट जा रही है और इस पॉइंट पे जो ये लाइट जा रही है, ये लाइट भी इसको ऐसे ही क्रॉस कर रही है और ये वाला लाइट भी ऐसे ही क्रॉस कर रही है, ठीक है। क्योंकि ये सब एक्चुअली में बहुत ही क्लोज टू सेंटर है, ठीक है ना। ये पॉइंट भी बहुत यहाँ पे, तो सब लाइन ऐसे ऐसे ही जा रही है ऑलमोस्ट, ठीक है, ऑलमोस्ट हॉरिजॉन्टल है, सबके सब पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, है ना। तो इस पॉइंट पे आप अगर ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस देखते हैं, ठीक है ना, तो अगर ये डिस्टेंस वाई है, ठीक है, शिफ्ट की वैल्यू अगर वाई है, ये कैपिटल डी है, तो आपको पता है यहाँ पे ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस कितना होता है, ई टैन थीटा यानी डी वाई बाई डी ही होता है ना, ठीक है, जो ठीक है ना, ओके। अब ये इस पॉइंट पे ये वाला पाथ बड़ा होगा इस पाथ से, है ना, ज्योमेट्रिकल इतने अमाउंट से, लेकिन वो उसको मेकअप कर देगा जो एक्स्ट्रा पाथ यहाँ पे, मतलब जो इसका एक, मतलब क्या बोलते हैं, एक्स्ट्रा ग्लास का जो लेंथ कवर हो रहा है, है ना, ओके। अच्छा, कितना कवर हो रहा है, तो ये हो रहा है T two, T one minus T two, दोनों में डिफरेंस क्या है, अगर इसको आप जीरो कर दोगे तो यहाँ क्या करोगे, T one minus T two कर दोगे, है ना। तो T one minus T two वाला ग्लास का लेंथ उसको कंपनसेट कर देगा, तो जो भी ज्योमेट्रिकली आ रहा होगा उसको कंपनसेट करेगा T one minus T two वाला डिफरेंस, ठीक है। बेसिकली आप मान सकते हो यहाँ पे ज़ीरो लेंथ का ग्लास शीट रखा गया है, तो ज़ीरो लेंथ का यहाँ रखा गया तो इफेक्टिवली यहाँ कितना हो जाएगा, T one minus T two length का, ठीक है, क्योंकि डिफरेंस निकालने वक्त यहाँ T one minus T two लेना है, है ना। तो इतना, अब इतने लेंथ में जो आपका पाथ डिफरेंस आएगा वो हो जाएगा mu minus one into this, यही तो होता है पाथ डिफरेंस, है ना। तो mu minus one into thickness of slab, ठीक है। तो यहाँ से वाई का वैल्यू आपको मिल जाएगा, वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, D by D mu minus one, okay. अब ये डी बाई डी को आप बीटा के टर्म्स में लिखो तो फ्रिंज विड्थ होता है लैम्डा डी बाई डी, तो capital D by small D आपका हो जाएगा बीटा बाय लैम्डा, तो इसके बदले बीटा बाय लैम्डा लिख सकते हो आप। तो beta by lambda mu minus one T one minus T two, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है। क्लियर है? ओके, इफेक्टिवली देखो मैंने क्या किया यहाँ पे, ये टी टू को मिटा दो, यहाँ पे इसका थिकनेस को माइनस टी टू कर दो, तो ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस जो भी आ रहा होगा इसका पाथ इससे बड़ा है ज्योमेट्रिकली, लेकिन ये जो ग्लास का लेंथ है उसमें ट्रैवल करेगा जो लाइट, उससे उसका फेज जो है बढ़ जाएगा इतने अमाउंट से, ठीक है। तो फेज जो बढ़ता है वो mu minus one into thickness of glass slab होता है ना, मतलब पार्ट जो एक्स्ट्रा पाथ ट्रैवल होता है वो उतना होता है, ठीक है। तो दोनों को इक्वेट कर दो, है ना, ज्योमेट्रिकली जो लेंथ ज़्यादा रहेगा यहाँ पे फिर कंपनसेट हो जाएगा उससे, ठीक है। Maximum number of possible interference maxima for slit separation equal to 1.8 lambda in Young's double slit experiment, ठीक है। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ मैक्सिमा पूछा है, तो मैक्सिमा के लिए पार्ट डिफरेंस जो होता है मल्टीपल ऑफ लैम्डा होता है ना, तो 1.8 लैम्डा ही मैक्सिमम हो सकता है, ठीक है। तो यानी जो 1 लैम्डा का होगा, 0 का होगा और माइनस वन लैम्डा का होगा। 2 लैम्डा और माइनस टू लैम्डा का पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैक्सिमम जो है इतना तक हो सकता है, ये तीनों पॉसिबल है। नेक्स्ट जो है यहाँ से नेक्स्ट 1 लैम्डा पे तो आपको दिख जाएगा कंस्ट्रक्टिव, इन सब पे कंस्ट्रक्टिव ही दिखता है, लेकिन ये तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि मैक्सिमम पार्ट डिफरेंस जो है 1.8 लैम्डा तक जा सकता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, 3। डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में interference, sorry the slit widths are in the ratio of one by twenty five, तो ratio of maximum to minimum intensity क्या होगा। ओके, अब स्लिट का विड्थ जिस रेशियो में होगा इंटेंसिटी भी उसी रेशियो में होगा, तो इंटेंसिटी का रेशियो स्लिट के विड्थ के रेशियो के बराबर होता है। अब इंटेंसिटी का रेशियो जो होता है एम्पलीट्यूड के स्क्वायर होता है, तो यहाँ से एम्पलीट्यूड का जो रेशियो हो जाएगा, या एम्पलीट्यूड में अगर नहीं जाना आपको तो root I one I two वाला कंसेप्ट से भी कर सकते हैं। तो चलो मैं इसको लिख दिया तो इसी से कर लेते हैं। तो ए वन ए टू का ratio one plus one by five, तो maximum intensity divided minimum intensity, यही ना पूछा है। मैक्सिमम इंटेंसिटी हो जाएगा आपका A one plus A two, maximum amplitude A one plus A two हो सकता है इंटरफेरेंस में, minimum A one minus A two magnitude wise, ठीक है। वन प्लस ए टू करेंगे तो सिक्स होगा, A one minus A two करेंगे तो फोर होगा, उसका स्क्वायर करेंगे तो ये थ्री बाई टू मतलब नाइन बाई फोर, ठीक है। Option C. Of unpolarized light of intensity I naught is passed through a polaroid A and then through another polaroid B. Okay, तो अनपोलराइज्ड लाइट को दो पोलराइड्स के थ्रू पास किए, which is oriented so that its principal axis makes an angle 45 degree relative to A. Intensity of the emergent light is, ठीक है। तो लाइट अनपोलराइज्ड लाइट जो है वो आई नॉट इंटेंसिटी का है, तो पहला पोलराइड से पास होने के बाद तो इंटेंसिटी आधा हो जाएगा, हमेशा आधा हो जाता है, ठीक है। अनपोलराइज्ड लाइट को पास करेंगे तो पोलराइज लाइट मिलेगा और इंटेंसिटी आधा हो जाएगा, ठीक है। अब पहला पोलराइजर और दूसरे पोलराइजर के बीच का एंगल है 45 डिग्री, पहला पोलराइजर दूसरे पोलराइजर के बीच का एंगल है 45 डिग्री, तो पोलराइज लाइट है ये, तो अनपोलराइज्ड है, ये पोलराइज्ड है, पोलराइज्ड लाइट को किसी पोलराइजर से पास करते हैं तो मलूज लॉ लगाना पड़ता है। इंटेंसिटी क्या होता है, incident intensity into cos square of ये वाला एंगल, ठीक है। कॉस फोर्टी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा हाफ, तो ये आई not by four हो जाएगा, ठीक है। तो स्टेटमेंट वाला, out of radio waves and microwaves the radio waves undergo more diffraction. अब मोर डिफ्रैक्शन मतलब मोर बेंडिंग, तो आपको पता है जैसे सेंट्रल मैक्सिमा जो हम देखते हैं उसका विथ देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट मिनिमा है, ये भी फर्स्ट मिनिमा है, ये सेंट्रल मैक्सिमा का जो भी है बोलते हैं इसको, है ना। तो ये जो होता है ये एंगल, ठीक है, ये आपका लैम्डा बाय स्लिट विथ होता है, है ना, ठीक है ना। तो लैम्डा के प्रोपोर्शनल होता है, मतलब लैम्डा जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा फैलाव होगा, है ना, फॉर ए गिवन ए, ठीक है ना। तो for a given slit size जितना बड़ा लैम्डा होगा उतना ज़्यादा आपका फैलाव दिखने वाला है ना, फैलाव मतलब स्प्रेडिंग, ठीक है। तो यूजुअली तो अगर स्प्रेडिंग नहीं होता तो इतने रीजन में लाइट दिखना चाहिए, लेकिन लाइट हमें ज़्यादा रीजन में दिखती है ना, ठीक है। तो ये जो फैलाव होता है जहाँ तक लाइट चली गई एक्स्ट्रा, ठीक है, तो ये फैलाव जो है लैम्डा के प्रोपोर्शनल है ना, ओके। तो हम लोग ये बोल सकते हैं यहाँ पे, बहुत ही गंदा डायग्राम है, मिटा देता हूँ, मुझे देख के हंसी आ रही है बार बार, आप भी बाद में देखोगे तो डर जाओगे, ठीक है। तो स्प्रेडिंग जो है प्रोपोर्शनल टू लैम्डा होता है, तो लैम्डा ज़्यादा होगा तो ज़्यादा डिफ्रैक्शन होगा। अब रेडियो वेव्स का लैम्डा ज़्यादा होता है तो स्टेटमेंट वन तो सही है, ठीक है। Statement two radio waves have greater frequency, ये तो गलत है, स्टेटमेंट रेडियो वेव का लैम्डा ज़्यादा होता है, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है। अगर मुझे याद है तो ई एम वेव्स में शायद रेडियो वेव्स का सबसे ज़्यादा लैम्डा होता है ना, तो देख लेना एक बार, जहाँ तक मुझे लगता है मैं नाइन्टी नाइन परसेंट श्योर हूँ, ये याद रखने वाली चीज़ है, रेडियो वेव्स का ज़्यादा लैम्डा होता है ना। तो स्टेटमेंट टू यहाँ पे फॉल्स है, ठीक है। अगर आपको ये स्टेटमेंट वन नहीं भी कन्विंसिंग लग रहा है तो सीधा ये देखो ना, radio waves have greater frequency जो कि इनकरेक्ट है, तो स्टेटमेंट टू इनकरेक्ट वाला एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन सी, ठीक है। N identical waves each of intensity I naught interfere with each other, the ratio of maximum intensity if the interference is coherent incoherent, ठीक है। तो अगर कोहेरेंट हुआ तो आपके पास एन आइडेंटिकल वेव से ईच ऑफ इंटेंसिटी इतना, ठीक है ना। तो कोहेरेंट के केस में मैक्सिमम कितना हो जाएगा, स्क्वायर रूट का सम करते जाएंगे, है ना, तो वैसे करके टोटल एन टर्म्स होंगे, एन टर्म्स है ना, ये एंथ टर्म है। और इनकोहेरेंट के लिए तो सिंपली ऐड कर दूंगा, तो ऊपर में देखेंगे तो एन इतना स्क्वायर, नीचे में एन आई नॉट, तो ये एन आ जाएगा, तो रेशियो कितना आ जाएगा आपका एन, ठीक है। तो वैसे भी सोच सकते हो अगर ये कन्विंसिंग नहीं लगा तो एन आइडेंटिकल वेव से सबका एम्पलीट्यूड मान लो ए है, तो इस केस में रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हो जाएगा एन ए, ठीक है। नीचे वाले केस में तो आपको पता ही है, तो ये इसके स्क्वायर का प्रोपोर्शनल होगा, फर्स्ट केस का इंटेंसिटी इसके प्रोपोर्शनल होगा, और एम्पलीट्यूड का स्क्वायर मतलब आई नॉट, ठीक है, तो फर्स्ट केस में इंटेंसिटी इतना होगा, सेकंड केस में इंटेंसिटी जो होगा वो आपका सिंपली एन आई नॉट होगा, तो दोनों का रेशियो लेंगे तो एन आ जाएगा, ठीक है। अगर ये वाला मेथड किसी को कन्विंसिंग नहीं लगा तो एम्पलीट्यूड में कन्वर्ट करके कर लो क्वेश्चन को, ठीक है। इनकोहेरेंट में तो सिंपली ऐड करना है इंटेंसिटीज को, है ना, स्क्वायर रूट स्क्वायर रूट में simple addition. A ray of light is incident on a parallel glass slab at point A. Okay, it undergoes partial reflection and partial reflection. Okay, partial reflection and refraction. Each reflection में 25% ऑफ लाइट रिफ्लेक्ट हो जाता है। Okay, rays A B and A B dash under, ठीक है, अल्टीमेटली बोला जा रहा है ये रे और ये रे का कॉम्बिनेशन हो रहा है, इंटरफेरेंस हो रहा है, तो मैक्सिमम इंटेंसिटी और मिनिमम क्या होगा, ठीक है ना। ओके, तो इसका इंटेंसिटी और इसका इंटेंसिटी निकालते हैं, तो इंटेंसिटी इनिशियल कितना आई है, तो आई आया, रिफ्लेक्ट हो जाएगा eighty to twenty five percent is reflected, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट इधर चला गया, ठीक है, तो यहाँ कितना गया होगा, सेवेंटी फाइव परसेंट ट्रांसमिट हो गया होगा, है ना। और फिर से इसमें इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट रिफ्लेक्ट हो जाएगा, तो दिस इंटू ट्वेंटी फाइव ये रिफ्लेक्ट हुआ, ठीक है। और ट्रांसमिट कितना होगा, सेवेंटी फाइव परसेंट, तो इसका सेवेंटी फाइव मतलब पॉइंट सेवन फाइव, तो इसका बेसिकली हो जाएगा इसका सेवेंटी फाइव परसेंट। तो इसका इंटेंसिटी और इसका इंटेंसिटी पता है, तो इसको let us call it I two और इसको हम लोग बोल रहे हैं I one. तो मैक्सिमम इंटेंसिटी जो होता है I one plus I two का और मिनिमम में I one minus I two का स्क्वायर करते हैं ना, तो ये रेशियो निकालना है हमें, ठीक है। तो I one का वैल्यू तो पॉइंट टू फाइव पुट करो, पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर रूट करेंगे तो पॉइंट फाइव, वैसे इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो पॉइंट फाइव और पॉइंट सेवन फाइव, वैसे I one minus I two का स्क्वायर, ठीक है। इसी चीज़ को मैं यहाँ लिखा हूँ, है ना। अब इसको बस सिंप्लीफाई करना है, पॉइंट फाइव फाइव तो कॉमन लेके कैंसिल कर दो, तो one point seven five point two five, तो पच्चीस छः पच्चीस सत्ते, तो ये forty nine is to one आ रहा है, ऑप्शन है, ठीक है। Two coherent point sources S one S two are separated by small distance D, fringes obtained on the screen will be, ठीक है। तो फ्रिंजेस मतलब वो पॉइंट्स, लोकस ऑफ वो पॉइंट्स जिनका, जिन, जिनके लिए पाथ डिफरेंस कांस्टेंट हो, है ना, ठीक है। तो यहाँ पे आप अगर देखोगे तो भैया यहाँ पे जैसे कोई पॉइंट लेते हैं हम लोग, तो इससे अगर इस पॉइंट का पाथ डिफरेंस मतलब इससे और इस पॉइंट को जोड़े और इस सोर्स से जोड़े, ठीक है, तो यहाँ पे जो भी पाथ डिफरेंस आएगा वही सेम पाथ डिफरेंस यहाँ के लिए भी आएगा, समझ रहे हो ना, सेम पाथ डिफरेंस आएगा यहाँ के लिए भी, ठीक है ना। इनफैक्ट अगर आप थ्री डायमेंशन में सोचोगे तो ये जो सर्कल है, कोई भी एक सर्कल ले लो जिसका सर्कमफ्रेंस में ये दोनों पॉइंट आ रहा है, इस सर्कल के हर एक पॉइंट के लिए पाथ डिफरेंस सेम रहेगा, क्योंकि थ्री डायमेंशन में सोचो ना आप, ठीक है ना। तो सबके लिए पाथ डिफरेंस क्या रहेगा, सेम रहेगा, है ना। तो यहाँ पे एक सर्कल अगर ड्रॉ करें तो इस सर्कल के हर पॉइंट पे डेल्टा एक्स आपका ज़ीरो आएगा। इस सर्कल के हर पॉइंट के लिए डेल्टा एक्स क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, है ना। मतलब ज़ीरो नहीं, क्या बोल रहा हूँ मैं, डेल्टा एक्स का वैल्यू कांस्टेंट आएगा, ठीक है ना, ज़ीरो क्यों बोल रहा हूँ मैं, ठीक है ना। ओके, तो आपका यहाँ पे फ्रिंजेस का शेप कैसा आएगा, सर्कुलर आएगा, है ना। एक रटना तो नहीं ना फ्रिंज का शेप हाइपरबोला होता है, वो तो उस केस में क्या होता था, उस केस में आपका पॉइंट सोर्सेस वाला जो लाइन था वो पैरेलल टू द स्क्रीन होता था। यहाँ पे पॉइंट सोर्सेस वाला जो लाइन है वो परपेंडिकुलर टू द स्क्रीन है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे कैसा आएगा, कंसेंट्रिक सर्कल्स आएंगे, ठीक है। ये तो एक पाथ डिफरेंस वाला दिखाया ना, मैं किसी डिफरेंट पाथ डिफरेंस के लिए अलग सर्कल आएगा, ठीक है। तो different different circles will correspond to different different path differences, है ना। The source that illuminates the double slit in double slit interference experiment emits two distinct monochromatic waves of wavelength 500 nanometer and 600 nanometer, each of them producing its own pattern on the screen. At the central point of the pattern, when path difference is zero, maxima of both the patterns coincide and the resulting interference pattern is most distinct at the region of zero path difference. Okay, तो इतना बड़ा क्वेश्चन है कि मैं भूल जा रहा हूँ। द सोर्स, मतलब स्टार्टिंग ही भूल गया। The source that illuminates double slit in double slit experiment emits two, ठीक है, दो अलग अलग वेवलेंथ यूज़ कर रहे हैं हम लोग। सेंट्रल पे पाथ डिफरेंस जीरो है, ठीक है, होना भी चाहिए। मैक्सिमा कोइंसाइड कर रहे हैं एंड रिजल्टिंग, ठीक है, अरे ठीक है, कहानी लिखा हुआ है। But as one moves the two fringes, ठीक है, ओके। बेसिकली आपको बोला गया maxima due to one of the wavelengths coincide with minima due to the other, okay. तो this may happen when the path difference is, ठीक है। तो, तो किस पाथ डिफरेंस पे एक का मैक्सिमा दूसरे का मिनिमा से कोइंसाइड करेगा, मतलब एक का किसी पोजीशन पे कंस्ट्रक्टिव हो रहा होगा, दूसरे का डिस्ट्रक्टिव हो रहा होगा, ठीक है, ओके। अब कंस्ट्रक्टिव होने के लिए जो पाथ डिफरेंस होता है मल्टीपल होना चाहिए लैम्डा का, है ना, और डिस्ट्रक्टिव होने के लिए ऑड बाय टू का मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल 2000 को देखें तो 500 इंटू फोर टू थाउजेंड होता है, तो इसका मल्टीपल आ रहा है, मतलब इस वेवलेंथ के लिए तो इस पोजीशन पे, इस पाथ डिफरेंस के लिए, इस पाथ डिफरेंस वाले पॉइंट पे तो ये वेवलेंथ कंस्ट्रक्टिव करेगा, ठीक है। लेकिन ये वाला वेवलेंथ के लिए ये वाला पॉइंट ना ही मल्टीपल है, क्योंकि आप 2000 डिवाइडेड बाय 600 करोगे तो ट्वेंटी बाई सिक्स आएगा, जो कि इंटीजर नहीं आएगा, ना ही कोई इंटीजर प्लस पॉइंट फाइव के फॉर्म में आएगा, ठीक है। तो जैसे twenty two thousand by twenty by six करूँ मैं एग्जैक्टली, तो ये थ्री पॉइंट थ्री थ्री आ रहा है। अगर थ्री पॉइंट फाइव आता, सपोज दिस बाय दिस 3.5 देता, तो यहाँ यानी इस पाथ डिफरेंस पे ये वाला वेवलेंथ डिस्ट्रक्टिव देता है ना, लेकिन नहीं दे रहा है। इस पे तो दोनों ही कंस्ट्रक्टिव देगा, क्योंकि दिस 500 इंटू सिक्स होता है 3000 और 600 इंटू फाइव होता है 3000, ठीक है। मतलब दोनों का इंटीग्रल मल्टीपल आ रहा है।
ठीक है। यहाँ पे फिर से कुछ नहीं होगा, यहाँ पे ये वाला कंस्ट्रक्टिव देगा लेकिन ये वाला नहीं कंस्ट्रक्टिव देगा नहीं डिस्ट्रक्टिव देगा, है ना, क्योंकि टेन बाई सिक्स आपका five by three which is one point six seven, जो कि नहीं वन पॉइंट फाइव है नहीं टू है, है ना। इस पे देखो हो जाएगा six hundred into two point five, तो ये फिफ्टीन हंड्रेड जो होता है वो इस वेवलेंथ का टू पॉइंट फाइव टाइम्स है, <clears throat> है ना, और फिफ्टीन हंड्रेड जो है फाइव हंड्रेड वाले वेवलेंथ का थ्री टाइम्स है, ठीक है। तो टू पॉइंट फाइव है मतलब डिस्ट्रक्टिव, मल्टीपल है मतलब कंस्ट्रक्टिव, बात ओके। तो यानी ऑप्शन डी सही है, यही पोजीशन पे मतलब इस पाथ डिफरेंस वाले पॉइंट पे ही एक कंस्ट्रक्टिव देगा दूसरा डिस्ट्रक्टिव देगा, ठीक है। Glass, thin glass plate of thickness इतना एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इतना is inserted between one of the slits and the screen in double slit experiment at a point on the screen equidistant from the slits. The ratio of intensities before and after the introduction, ठीक है। बिफोर द introduction तो आपको पता ही है, बिफोर द introduction इस पॉइंट पे, यही पॉइंट तो होगा equidistant from this two points, है ना। वाई इक्वल टू जीरो की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे इंटेंसिटी कितना होता है आपका फोर आई नॉट होता है। अगर ये इंटेंसिटी आई नॉट है, ये आई नॉट है, तो यहाँ पे फोर आई नॉट होता है, ठीक है। तो आपको बोलता है लेकिन after the insertion of this glass sheet या ग्लास प्लेट आपका इंटेंसिटी कितना होगा वो निकालते हैं, ठीक है। तो उसके लिए इस पॉइंट पे देखेंगे कितना पाथ डिफरेंस क्रिएट हो रहा होगा, है ना। तो path difference at y equal to zero after glass plate, ठीक है, वो तो हो जाएगा सिंपली यहाँ पे अगर ग्लास प्लेट पुट कर दें, है ना, तो इसको मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। ग्लास प्लेट अगर पुट कर दें, थिकनेस का ग्लास प्लेट, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे y इक्वल टू ज़ीरो पे कितना हो जाएगा, mu minus one into T, इतना पाथ डिफरेंस इंट्रोड्यूस कर देता है ग्लास प्लेट, है ना, ठीक है, ओके, बस हो तो गया। तो इतना पाथ डिफरेंस, इस पाथ डिफरेंस का वैल्यू निकाल लेते हैं। म्यू का वैल्यू कितना है, one point five, one point five minus one मतलब point five into thickness, thickness कितना है twenty five hundred by three into lambda, ठीक है। पाथ डिफरेंस का new value twenty five hundred by six lambda, तो अगर पाथ डिफरेंस इतना है तो फेज डिफरेंस कितने का है, फेज डिफरेंस हो जाएगा two pi by lambda into path difference. Lambda lambda cut गया, टू लैम्डा लैम्डा कट गया, टू थ्री ज़ा twenty five hundred pi by three इतना आ रहा है, ठीक है ना, ओके। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, तो इसको ट्वेंटी फोर हंड्रेड प्लस हंड्रेड लिख सकते हैं, twenty four hundred by three हो जाएगा एट हंड्रेड, और हंड्रेड बाई थ्री जो होगा उसको ninety six plus four by three, ninety six by three हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर नहीं, नाइन्टी सिक्स बाई थ्री हो जाएगा थर्टी टू, ठीक है। तो eight thirty two plus four by three, तो बेसिकली मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ आपको अभी समझ में आ जाएगा।
Eight thirty two, thirty two pi plus four pi by three है ना, जस्ट इन दोनों को ऐड करना, इतना मिल जाएगा, ठीक है। अब इस फॉर्म में लिखने का क्या फ़ायदा है, ये टू पाई का मल्टीपल है, ठीक है। तो अगर कोई चीज़ टू पाई की मल्टीपल होती है तो उसका कॉस या साइन निकालने में उस चीज़ को भूल सकते हैं, है ना। जैसे two pi plus thirty degree का कॉस निकालेंगे तब भी वही आएगा, ठीक है, जो थर्टी डिग्री का डायरेक्टली आएगा, ठीक है। तो ये टू पाई का मल्टीपल है, देख लो एट थ्री टू लास्ट में टू है ना, तो टू पाई का मल्टीपल है ना, तो this is multiple of two pi, तो इग्नोर कर सकते हो। तो डायरेक्टली आपका फेज डिफरेंस जो है वो फोर पाई बाय थ्री का इक्विवेलेंटली आ रहा है, ठीक है ना। ओके, तो एक बार ये हो गया, अब मुझे लिखने के लिए जगह चाहिए तो मैं यहाँ ऊपर लिख देता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद आपको ऊपर आना है, ये जगह ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो ऊपर क्या आना है यहाँ पे, तो इंटेंसिटी जो हो जाएगा वो होता है maximum intensity into cos square two, है ना, और maximum intensity into cos square ये कितना आया था, फोर पाई बाय थ्री यानी टू पाई बाय थ्री, ठीक है। तो कॉस सिक्सटी डिग्री वन फोर्थ हो जाएगा ना, कॉस सिक्सटी का स्क्वायर, ठीक है ना। और पहले यहाँ पे इंटेंसिटी कितना था, आई मैक्स ही था, ठीक है, क्योंकि सेंटर पे आई मैक्स होता है जब कोई ग्लास व्लास यूज़ नहीं कर रहे। तो I dash और आई मैक्स का रेशियो कितना हो जाएगा, बिफोर तो हो जाएगा I dash I max, after हो जाएगा आई, तो therefore I max by I dash का वैल्यू जो हो जाएगा फोर बाय वन, ठीक है, यानी ऑप्शन सी करेक्ट। इसमें स्टेटमेंट वन है YDSE में number of fringes observed in field of view is smaller for longer wavelength of light and larger for shorter wavelength of light. तो ये स्टेटमेंट तो सही है क्योंकि आपका जो नंबर ऑफ फ्रिंजेस होगा, ठीक है, वो आपका फील्ड ऑफ व्यू का लेंथ अगर एल है तो एल डिवाइडेड बाय बीटा इस टाइप का कुछ होना चाहिए, ठीक है ना, बीटा के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होना चाहिए, है ना। या आप ऐसा सोचो कि फ्रिंज विथ जो होता है, ये एग्जैक्टली सही नहीं जो मैं लिखा था, लेकिन इस स्टेटमेंट को सही है गलत बताने के लिए सफिशिएंट है। तो जो फ्रिंज विथ होता है वो लैम्डा डी बाई डी होता है, है ना। तो लैम्डा जितना ज़्यादा होगा उतना मोटा फ्रिंज, उतना जितना मोटा फ्रिंज उतना कम फ्रिंजेस फिट होंगे फॉर ए गिवन लेंथ, ठीक है, या इन ए गिवन लेंथ, है ना। तो वही बात है, जितना बड़ा फ्रिंज विथ उतना छोटा आपका वो, तो वही बात बोला गया लॉन्गर वेवलेंथ के लिए कम नंबर ऑफ फ्रिंजेस हटेंगे और नंबर ऑफ फ्रिंजेस कम रहेंगे और शॉर्टर के लिए ज़्यादा, तो ये स्टेटमेंट सही है। और डबल स्क्वायर में फ्रिंज विथ जो होता है प्रोपोर्शनल टू लैम्डा होता है, ये भी सही है, ठीक है। तो बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, है ना। ओके, अब यहाँ पे एक, एक बात अगर इसको फुल्ली तरीके से समझना है तो सच बोलूँ तो स्टेटमेंट वन इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट इन द सेंस कि ऐसे नहीं एक्सप्लेन करेंगे उसको।
क्योंकि ये चीज़ तो तभी ट्रू है जब आपका थीटा स्मॉल हो रहा होगा, है ना। थीटा लार्ज होगा तब आप ऐसे नहीं निकाल सकते, ठीक है, क्योंकि फिर फ्रिंज विड्थ आपका ऐसा फॉर्मूला आएगा ही नहीं। तो थीटा अगर लार्ज रहा तो स्टेटमेंट टू इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। स्टेटमेंट वन तब भी सही होगा, लेकिन ऐसे नहीं एक्सप्लेन करेंगे, उस समय सिंपली ऐसे एक्सप्लेन करेंगे कि जो ऑर्डर ऑफ फ्रिंज होगा आपका distance between the slits divided by lambda, इसी का ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन ही तो होता है, ठीक है, या जो भी इस ऑर्डर का रहता है वो, है ना, ऐसे एक्सप्लेन कर देंगे। यहाँ भी लैम्डा अगर ज़्यादा होगा तो नंबर ऑफ फ्रिंजेस कम हो जाएंगे, ठीक है। तो स्टेटमेंट में तो तब भी होल्ड करेगा स्टेटमेंट टू, लेकिन इनकरेक्ट हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं रहेगा, ठीक है। इन एनी वे अगर ऊपर ऊपर लेवल सोचे तो स्टेटमेंट वगैरह सही है यहाँ पे, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, ठीक है। Person lives in a high rise building on the bank of a river fifty metre wide, across the river is a well lit tower of height forty metre, ठीक है। आदमी यहाँ पे रहता है और ये नदी है पचास मीटर का और यहाँ पे एक टावर है जो कि चालीस मीटर हाइट का है, ठीक है। और यहाँ पे वेल लिट टावर है, मतलब हर जगह लाइट यहाँ पे जल रहा है ना। Okay, when the person looks through a polarizer at an appropriate angle at light of tower reflected from the river surface, तो टावर से लाइट जो रिवर से टकरा के पर्सन तक जा रही है, पर्सन उसको देख रहा है एक पोलराइजर के थ्रू, ठीक है ना। और पोलराइजर के थ्रू जब देख रहा है तो किसी अप्रोप्रिएट एंगल पे देख रहा है, तो तब वो नोट कर रहा है कि intensity of light coming from distance x from इस building is the least and this corresponds to light coming from light bulb at a height y on the tower, ठीक है। तो हाइट वाई से जो लाइट आ रही है वो इस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होके, किस पॉइंट से रिफ्लेक्ट होके, जो कि इसके बिल्डिंग से एक्स दूर है, वहाँ से रिफ्लेक्ट होके जब इसके आंखों में पहुँच रही है through polarizer at an appropriate angle, तो उसका इंटेंसिटी मिनिमम है, ठीक है। इन सब का मतलब समझेंगे अभी। तो आपको एक्स और वाई का वैल्यू निकालने बोला गया है ना। सबसे पहले बात समझो यहाँ पे कि यहाँ पे हम लोग बेसिकली अगर आपको बोल दिया गया है कि पोलराइजर यूज़ कर रहा है और पोलराइजर को एक पर्टिकुलर ओरिएंटेशन में रखते हुए उसको मिनिमम इंटेंसिटी दिख रहा है, इसका मतलब यही है कि पोलराइजर में जो लाइट गिर रहा होगा पोलराइज लाइट गिर रहा होगा। याद रखना, अगर अनपोलराइज लाइट किसी पोलराइजर में इंसिडेंट होगा तो पोलराइजर को आप रोटेट करोगे तब भी intensity of transmitted light change नहीं होगा, ठीक है ना, ठीक है। और आपको अगर मिनिमम इंटेंसिटी चाहिए तो आप चाहोगे कि आ, सबसे ज़्यादा लाइट का पोलराइजेशन है ना, मतलब टोटली पोलराइज होना चाहिए लाइट। टोटली पोलराइज लाइट कब होगा? रिफ्लेक्शन में, जब वो ब्रूस्टर एंगल पे गिरे, ठीक है। तो वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो इस पॉइंट पे हमें यहाँ पे नॉर्मल अगर ड्रॉ करें हम लोग तो नॉर्मल कुछ ऐसा है, है ना। तो यहाँ से वाई हाइट से जो लाइट निकल रही है, ये वाई हाइट से जो लाइट निकली ऐसे गई, ब्रूस्टर एंगल में टकराई, ठीक है, और यहाँ से रिफ्लेक्ट होके इसके आंखों तक पहुँची, है ना। और यहाँ आंखों तक मतलब आंखों से पहले पोलराइज़र होगा और उसको उस एंगल पे रख रहे हैं, ठीक है, मतलब अप्रोप्रिएट एंगल पे रखेंगे तो ज़ीरो इंटेंसिटी इसको दिखेगा, जो भी है, है ना। ओके, ज़ीरो नहीं बोले, मिनिमम बोलेंगे, है ना, ठीक है। तो बस ये निकालना है हमें, ये आई बी है तो बस ये निकल जाएगा। तो ये भी आई बी है तो ये भी आई बी हो गया, ये भी आई बी हो गया। तो यहाँ से आप देख सकते हैं टेन आई बी हो जाएगा एक्स बाई टेन, क्या हो जाएगा एक्स बाई टेन, है ना। अब टेन आई बी ब्रूस्टर लॉ से क्या होता है, ये होता है आपका mu refracted ray divided mu incident rays. Incident ray किस मीडियम में, एयर में है, और रिफ्रैक्टेड रे कहाँ पे गया होगा, यहाँ पे वाटर के अंदर गया होगा, तो mu water by mu air. Okay, mu water कितना है, फोर बाई थ्री है, म्यू एयर तो वन रहेगा, तो ये फोर बाई थ्री, तो ये चीज़ फोर बाई थ्री है। वैल्यू हो जाएगा आपका फोर्टी बाई थ्री, जो कि थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री होगा। तो थर्टीन पॉइंट थ्री वाला ऑप्शन तो बस एक ही है एक्स की वैल्यू में, वाई की वैल्यू निकालने की ज़रूरत नहीं है आपको, ऑप्शन ऐसा इतना गंदा गंदा दिया गया कि हो जा रहा, निकालना तो आप निकाल सकते हो। ये आई बी है तो फिर से ये भी आई बी, तो वाई की वैल्यू भी इस ट्रायंगल से निकाल लो अगर निकालने का मन हो तो। टेन आई बी हो जाएगा फिफ्टी बाय वाई, वाई की वैल्यू आपको पता ही है फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री यहाँ पुट करेंगे तो वाई का मिल, मिल जाएगा one fifty by four, approximately twenty seven होना चाहिए, है ना। बीस चौक अस्सी, सात चौक अट्ठाईस, नहीं होगा ट्वेंटी सेवन, ये तो कुछ गलत किया हूँ मैं। ये आपका फोर बाय थ्री है ना, tan I B fifty by Y, four by three, one fifty by four, ये तो मैच ही नहीं कर रहा है फिर। सेवन हाँ थर्टी सेवन होना चाहिए था तब मैच करता, ठीक है। ये प्रिंटिंग एरर है, थर्टी सेवन होता तब मैच करता, ठीक है। चार तिया बारह और सात चौक अट्ठाईस, one twenty, one twenty eight, हाँ ठीक है। तो ये थर्टी सेवन के आसपास होना चाहिए था ये, है ना। एनीवे ये भी देख लो ना, फिफ्टी है ये, अगर थर्टीन है तो ये fifty minus thirteen thirty seven होगा, तो ये थर्टी सेवन होना चाहिए था, ठीक है। तब तो वही होगा, आप इसको ऐसे निकाल लो, मैं लंबा तरीके से किया हूँ, वाई की वैल्यू माइनस एक्स करके निकालोगे जल्दी होगा, ठीक है। क्योंकि ये तो गलत नहीं था, लंबा था, के बाद रियलाइज़ किया। थर्टी सेवन्थ क्वेश्चन में interference pattern is observed at point P due to superimposition of two rays coming out from sources S, ठीक है। तो एस से लाइट रे पी तक पहुंच रहा है, दो रास्तों से, एक तो डायरेक्टली पहुंच रहा है एयर में ट्रेवल करके, एक ग्लास से रिफ्लेक्ट करके पहुंच रहा है, ठीक है। तो value of L for which maxima is obtained at P, तो पी पे मैक्सिमा चाहिए, ओके। तो पहले पाथ डिफरेंस देखते हैं। तो एस से पी जो लाइट रे जाएगा ये टू एल डिस्टेंस कवर करेगा, और यहाँ से ये सिक्सटी है तो ये एल हो गया, ये थर्टी है, ये सिक्सटी हो गया, ये नाइन्टी, मतलब जो भी है थर्टी थर्टी ऐसे डायरेक्टली करो। तो एल है, ये थर्टी है, तो ये हो जाएगा एल सेक थर्टी, ठीक है, एल सेक थर्टी, ये भी एल सेक थर्टी। डिफरेंस की बात करें तो पाथ डिफरेंस हो जाएगा, ये वाला लेंथ जो है टू एल सेक थर्टी, ये लेंथ है टू एल, ठीक है, ट्वेंटी वन दिख रहा है एल है ये। सेक थर्टी होता है टू बाय रूट थ्री ना, sine cos thirty root three by two by root three, two by root three इतना है ना। तो पाथ डिफरेंस हो गया four by root three minus two L, ठीक है। ये आ गया आपका पाथ डिफरेंस, है ना। अब यहाँ पे क्योंकि रिफ्लेक्शन हो रहा है और रिफ्लेक्ट होते हैं इससे पहले लाइट रे एयर में है, है ना, रिफ्लेक्ट हो रहा है फ्रॉम ए डेंसर मीडियम, तो यहाँ पे पाई का भी चेंज आएगा, फेज चेंज ऑफ पाई यहाँ पे मिलेगा ड्यू टू रिफ्लेक्शन, ठीक है ना। टोटल पाथ डिफरेंस जो होगा वो होगा path difference due to phase difference plus phase difference due to path difference plus phase difference due to reflection. तो इसके करस्पॉन्डिंग पाथ डिफरेंस, फेज डिफरेंस हम लोग निकाल लेंगे, इसके करस्पॉन्डिंग तो पाई है, ठीक है ना। बस वो दोनों को लिख देते हैं। उसी को ये जो है वो पाई का जो फेज डिफरेंस आ रहा है उसको आप ऑल्टरनेटिवली ये जो लंबा पाथ है उसी में फाई का फेज डिफरेंस आ रहा है ना पाई का, तो उसमें और लैम्डा बाई टू ऐड कर सकते हो इक्विवेलेंटली, ठीक है। तो वैसे भी कर सकते हो, उससे भी आ जाएगा। तो मैं वही कर देता हूँ क्योंकि आंसर लैम्डा के फॉर्म में है ना, बहुत बड़ा हो गया है इसलिए। क्रिटिकल पाथ लेंथ इतना है, पाथ डिफरेंस इतना है, और ये पाई के कारण जो है पाथ डिफरेंस जो इंट्रोड्यूस होगा, रिफ्लेक्शन के कारण जो पाथ डिफरेंस इंट्रोड्यूस होगा वो लैम्डा बाई टू का होगा, ठीक है ना। तो effectively this plus lambda by two, ठीक है। ये ज्योमेट्री और ये रिफ्लेक्शन, ठीक है, ओके। तो आपको पता है कि आपको आपको मैक्सिमा चाहिए तो for maxima path difference multiple of lambda होना चाहिए, ठीक है। बस इफेक्टिवली आप बोल सकते थे कि अगर रिफ्लेक्शन को कंसिडर करेंगे, ठीक है, तो उसको अगर नहीं लेना है यहाँ पे तो आप सिंपली बोलो पाथ डिफरेंस जब odd multiple of lambda by two रहेगा तब कंस्ट्रक्टिव होगा, एक ही बात है। कैलकुलेट करेंगे तो अपना आ जाएगा। तो हम लोग को एल का वैल्यू चाहिए ना, तो एल का वैल्यू यहाँ से n minus half lambda divided by, ठीक है, तो minus two root three n minus one lambda two common ले लेंगे तो फोर ऊपर भेज दो, हाँ तो आ जाएगा, ऑप्शन सी से मैच कर रहा है I guess. Two n minus one lambda root three divide four two minus root three, खाली कैलकुलेशन था, ठीक है, इससे मैच कर रहा है ना, कैलकुलेशन एरर हो सकता है, कमेंट बताना अगर हुआ होगा तो। Two monochromatic light beams of intensity sixteen and nine are interfering, okay, the ratio of intensity of bright to dark parts, ठीक है, ब्राइट और डार्क वाले पार्ट का, तो ब्राइट वाले पार्ट में तो आपको पता है I one और आई टू का स्क्वायर रूट का सम, तो ब्राइट में तो आपका हो जाएगा और डार्क में हो जाएगा I one minus I two, ठीक है, तो चार और तीन सात और चार माइनस तीन एक, तो forty nine is to one. Double slit experiment, the distance between two identical slits is six point one times larger than the slit width. Okay, तो स्लिट्स के बीच का जो सेपरेशन है ये six point one times of slit width है, ठीक है। स्लिट का विथ ए मान लेते हैं ना, तो अगर ड्रॉ करके दिखाना चाहूँ मैं तो स्लिट्स के बीच का सेपरेशन जो है स्लिट विथ सिक्स पॉइंट वन टाइम्स है, ठीक है। Then the number of intensity maxima observed within the central maxima of single slit. तो अगर ये सिंगल एक स्लिट को ढक दे तब तो सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट हो जाएगा, और सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट में जो सेंट्रल मैक्सिमा बनता है उतने ही लेंथ में कितना नंबर ऑफ इंटेंसिटी मैक्सिमा दिखेगा डबल स्लिट का, ठीक है ना। ओके, तो बेसिकली नंबर ऑफ फ्रिंजेस पूछा जा रहा है, ठीक है ना, कितने लेंथ में अगर सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट होता तो सिंगल स्लिट वाले केस में जो सेंट्रल मैक्सिमा होता है उतने विथ में कितना डबल स्लिट वाले केस का नंबर ऑफ मैक्सिमा फिट होगा, यानी कितना नंबर ऑफ फ्रिंजेस हटेगा, ठीक है। ओके, तो नंबर ऑफ फ्रिंजेस अगर एन हट रहा है, नंबर ऑफ फ्रिंजेस तो है ना, तो एन इंटू फ्रिंज विथ हो जाएगा आपका विथ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा, है ना, ठीक है। तो बोला गया है central maxima in single slit experiment, ठीक है, सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट, ठीक है। सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट में सेंट्रल मैक्सिमा का विथ कितना होता है, ट्वाइस एंगल, एंगुलर विथ होता है टू लैम्डा बाय ए, और डिस्टेंस डी दूर है अगर ये और स्क्रीन के बीच का डिस्टेंस अगर डी है तो इतना हो जाएगा ना। और बीटा क्या होता है, लैम्डा डी बाय की वैल्यू यहाँ से आ गई, लैम्डा डी कैंसिल हो जाएगा टू डी बाय ए, और डी का वैल्यू सिक्स पॉइंट वन ए था, है ना, ठीक है। तो ये ट्वेल्व पॉइंट टू हो गया, तो of course number can not be twelve point two, तो क्लोजेस्ट जो आंसर है वो इतना होगा, ठीक है, इतना हटेगा अब, लेकिन वो तो फ्रैक्शन नहीं हो सकता ना, जैसे अगर बोलोगे इतने लोग हट सकते हैं रूम में ट्वेल्व पॉइंट टू लोग, तो, तो बोलोगे यानी बारह लोग हट सकते हैं, ठीक है, यानी आंसर सी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में monochromatic light of lambda use किया गया है तीन अलग अलग वाई डी एस सी के सेटअप में। तो अगर वाई की वैल्यू बीटा डैश के बराबर है तो वाई और बीटा डैश का मतलब हमें मिल जाएगा इन डायग्राम से, तो वेवलेंथ की वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो फर्स्ट केस में तो वही नॉर्मल वाई डी एस सी है और जैसा रहता है नॉर्मली, कुछ भी नहीं है। सेकंड केस में आपका एस वन के सामने कोई स्लैब डाल दिए होंगे जिसके बारे में यहाँ पर लिख दिया गया है, क्योंकि देखो ना ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है ना, यानी यहाँ पे डाले होंगे, यहाँ पे कुछ नहीं डाले। और थर्ड केस में हम लोगों ने ये डी की वैल्यू को टू डी कर दी है, स्क्रीन पहले जितना डिस्टेंस दूर था अभी स्क्रीन और स्लिट्स के बीच का डिस्टेंस को डबल कर दिए। इस केस में जो फ्रिंज हुई थी उसको बीटा डैश बोल रहे हैं, और इस केस में जो शिफ्ट है सेंटर और न्यू सेंट्रल फ्रिंज का मतलब स्लैब नहीं डालेंगे तब तो सेंट्रल ब्राइट यहीं पे बनेगा, और स्लैब डालने का सेंट्रल ब्राइट यहाँ पे बन रहा है, ठीक है। उनके बीच का सेपरेशन है वाई, ठीक है ना। तो वाई और बीटा डैश इक्वल है ना। तो अगर आप वाई की वैल्यू निकालो, वाई क्या है, शिफ्ट है, शिफ्ट क्या होता है, वाई कैसे निकालते हैं हम लोग, तो वही डी जो आपका डी टेन थीटा होता है डी वाई बाई डी, है ना, पाथ डिफरेंस जो होगा वो कंपनसेट करेगा यहाँ पे स्लैब का के कारण जो इंट्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो स्लैब के कारण जो पाथ डिफरेंस आएगा, ज्योमेट्रिकल पाथ डिफरेंस दोनों इक्वेट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको वाई की वैल्यू मिल जाएगी, और क्योंकि वाई की वैल्यू बीटा डैश के बराबर है तो ये y is equal to beta dash, और बीटा डैश आप निकालो यहाँ से, तो बीटा डैश क्या होगा, लैम्डा डी बाय डी, और डी की वैल्यू टू डी है, है ना, यहाँ पे डी की वैल्यू, कैपिटल डी की वैल्यू टू डी है, ठीक है ना। तो बीटा डैश की value lambda two D by D, उसको यहाँ पुट करें तो lambda two D by D है ना, डी वाई बाय, तो यहाँ से देखना डी बाई डी कैंसिल हो जाएगा, D by D, D by D cancel, तो लैम्डा की value mu minus one into D है, ठीक है। ओके, म्यू माइनस वन मतलब point six by two into thickness one point two micrometer, micro मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक है। तो पॉइंट थ्री इंटू इतना यानी पॉइंट फाइव फोर मतलब फाइव फोर्टी नैनोमीटर है ना। तो ये फाइव फोर्टी नैनोमीटर यानी ऑप्शन बी से मैच कर रहा है। A and B of plane polarized light with mutually perpendicular planes of polarization <clears throat> are seen through a Polaroid, ठीक है। From the position when the beam A has maximum intensity and beam B of course zero रहेगा क्योंकि दोनों परपेंडिकुलर है ना, तो जिस पोजीशन पे, ठीक है, बीम ए का मैक्सिमम इंटेंसिटी दिखेगा वहाँ पे बीम बी का जीरो दिखेगा, है ना। बीम ए का मैक्सिमम दिख रहा है मतलब वो पैरेलल रहेगा ट्रांसमिशन एक्सिस के और बीम बी परपेंडिकुलर रहेगा, ठीक है। Rotation of Polaroid through thirty degree makes a two beams appear equally bright, ठीक है। तो थर्टी डिग्री का रोटेशन कर दिए बीम का, है ना। तो यानी बीम ए मतलब जो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ ए होगा उसके और पोलरॉइड के बीच का एंगल है, ठीक है, और जो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ बी है उसके और पोलरॉइड के बीच का एंगल कितना हो गया, सिक्सटी डिग्री, क्योंकि ए और बी म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, ठीक है ना, ठीक है। तो पोलरॉइड से पास होने वाला जो इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब ए का इंटेंसिटी है वो इक्वल टू बी का इंटेंसिटी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है ना। तो ए का initial intensity into cos square thirty, यही तो पास होगा पोलरॉइड से, ठीक है ना। वैसे बी का इनिशियल इंटेंसिटी मतलब before entering the Polaroid incident intensity जो बी का है इंटू कॉस स्क्वायर सिक्सटी, समझ में आ रही बात। यही पोलरॉइड में लाइट ए जब इंसिडेंट हो रहा है तब उसका इंटेंसिटी इतना है, लेकिन पोलरॉइड से पास होने का इतना बचेगा। वैसे बी के लिए इंसिडेंट इतना है और पोलरॉइड से पास होने का इतना बचेगा। तो ए और बी का रेशियो अगर आप निकालोगे, ठीक है, ये लोग इसको ऐसे बोल रहे हैं, मैं इसको ऐसे बोल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, cos square sixty by cos square thirty, तो कॉस सिक्सटी हाफ होता है तो वन बाय फोर ये रूट थ्री बाय टू यानी वन बाय थ्री है ना। मेरा सिंबल इनका सिंबल अलग अलग है, तो ये लोग जिसको आई ए बोल रहे हैं मैं आई नॉट ए बोल रहा हूँ, ठीक है, I naught A I naught B, है ना। कन्फ्यूजन ना हो बस इसलिए मैं क्वेश्चन में ही चेंज कर दिया, ठीक है। The diameter of the objective lens of a microscope makes an angle beta at the focus of the microscope. Further, the medium between the object and the lens is in oil of refractive index n, तो रिजॉल्विंग पावर क्या होगा, ठीक है। तो ओके, रिजॉल्विंग पावर का फॉर्मूला होता है आपका, चलो मैं फॉर्मूला मुझे याद तो नहीं है, मैं जल्दी जल्दी डिराइव कर लेता हूँ। तो 1.22 लैम्डा, मैं तो ये 10 सेकेंड दो, मैं डिराइव ही कर लेता हूँ यहाँ पे, वो लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो डेल्टा थीटा होता है 1.22 लैम्डा बाय डी, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका डेल्टा थीटा हो जाएगा minimum separation divided by distance, है ना, और माइक्रोस्कोप इसमें एफ नॉट पे रखते हैं ना, फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव पे रखते हैं। तो डी मिनिमम आ जाएगा 1.22 lambda F naught by D, ठीक है। अब एफ नॉट बाई डी जो होता है वो ट्वाइस ऑफ टेन बीटा होता है ना, ये बीटा है, ये डी बाई टू, ये एफ नॉट, तो टेन बीटा आपका D by two F naught, beta D by two F naught होता है, ठीक है। तो आपका क्या बोले रिजॉल्विंग पावर तो वन बाई डी मिनिमम हो जाएगा, तो D divided by 1.22 lambda F naught. मुझे याद नहीं इसलिए मैं लिख रहा हूँ, आपको याद होगा, आप डायरेक्टली इसको स्किप कर सकते हो या आप भी एग्जाम में भूल जाते हो ऐसे। और टेन बीटा आपका यहाँ पुट कर दे डी के बदले टू एफ नॉट टेन बदले two F naught tan beta है ना, one point two two F naught तो कैंसिल हो गया, टू टेन बीटा बाई दिस, और लैम्डा की वैल्यू लैम्डा बाय म्यू हो जाएगा, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब अगर वैक्यूम के अलावा कहीं और रखे हो तो two times of mu tan beta divided by 1.22 lambda, ये आपका रिजॉल्विंग पावर होता है। मतलब डायरेक्टली आप इस फॉर्मूला से ही स्टार्ट करो, ठीक है। मुझे याद नहीं था इसलिए मैं इतना मेहनत किया, आपको याद है तो डायरेक्टली इससे ही स्टार्ट करो, है ना। याद होना चाहिए लेकिन मुझे याद नहीं रहता इसलिए, जो भी है। तो रिजॉल्विंग पावर आपका increases with increasing value of, ठीक है, टू एन बीटा, है ना। अब ये जो है अगर बीटा स्मॉल होगा तो टेन बीटा को आप साइन बीटा लिख सकते हो, और स्मॉल है तो एंगल को अंदर भी ले सकते हो तो साइन टू बीटा भी हो जाएगा। मतलब इफ़ बीटा इज स्मॉल तो टू टेन बीटा आपका टू बीटा के बराबर है, which is sine two beta, ठीक है। तब आपका रिजॉल्विंग पावर जो हो जाएगा उसका फॉर्मूला अगर आप देखोगे तो हो जाएगा टू, टू को हटा दो, है ना, म्यू को अब एन लिखूंगा मैं, N into two tan beta के बदले हम लोग साइन टू बीटा लिख सकते हैं, divided by one point two two lambda, ठीक है। तो रिजॉल्विंग पावर आप देख सकते हो इसके प्रोपोर्शनल है, N into sine two beta, तो ऑप्शन सी सही है, ठीक है। बाकी सब चेक कर लो, गलत है, है ना। इसमें इतना टाइम नहीं लगना चाहिए, आपको डायरेक्टली फॉर्मूला याद है तो तुरंत एक मतलब दस सेकंड का भी चीज़ नहीं है, ठीक है। मुझे याद नहीं था इसलिए मुझे टाइम लगा।
Ray of light is incident from a denser to a rarer medium. The critical angle for total internal reflection is इतना and Brewster angle is I B, ठीक है। सच that critical angle का साइन और ब्रूस्टर एंगल का साइन का रेशियो 1.28 है, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा, ठीक है। अब रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब रेशियो ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और रेशियो आपका आप देख सकते हो लेस देन वन है, मतलब रेयरर बाय डेंसर लोग पूछ रहे हैं, भले बोला नहीं कि एक्सप्लिसिटली, लेकिन रेयरर बाय डेंसर क्योंकि लेस देन वन है ना, ठीक है। तो ये लोग रेयरर बाय डेंसर पूछ रहा है, तो मान लो रेयरर बाय डेंसर का वैल्यू क्या है, एन है, ठीक है। अब लाइट जो है डेंसर से रेयरर की तरफ इंसिडेंट हो रहा है, तो टैन ऑफ ब्रूस्टर एंगल हमें याद रखना हमेशा म्यू ऑफ रिफ्रैक्टेड रे जिस मीडियम में हो divided by mu of incident ray जिस मीडियम में हो। अब रिफ्रैक्टेड रे किस मीडियम में होगा, तो डेंसर से रेयर की तरफ जा रहे हैं तो रिफ्रैक्टेड रे रेयरर की तरफ होगा, रेयरर मीडियम में होगा, है ना, और ये डेंसर में होगा, है ना। तो रेयरर बाय डेंसर मतलब एन, तो आपका टेन आई बी तो एन के बराबर होगा, ठीक है। टेन ऑफ ये, सॉरी साइन ऑफ ये कर लेते हैं ना, चलो टेन आई बी है ना, तो इससे पहले साइन आई बी निकाल लेते हैं क्योंकि उसका ज़रूरत पड़ने वाला है ना। आई बी अगर इतना है तो साइन आई बी कितना हो जाएगा, ये एन बाय वन है तो P by B, P by H होता है ना। तो अगर आप साइन ऑफ क्रिटिकल एंगल निकालो, अब साइन ऑफ क्रिटिकल एंगल हमेशा mu rarer by mu denser होता है, तो ये हो जाएगा एन, है ना। ओके, तो ये एक्चुअली में जो एन है ये sine of critical angle, I I जुड़ा हुआ है साथ में, मैं डायरेक्टली ऐसे लिख रहा हूँ अभी, है ना, ठीक है। तो आपको बोल दिया sine theta C divided by sine I B, तो क्वेश्चन में बोल दिया है sine theta C divided by sine I B की वैल्यू, और हमारे इक्वेशन से sine theta C divided by sine I B अगर आप देखोगे, theta C divided by sine I B देखोगे तो हमारे हिसाब से इतना आ रहा है, ठीक है। और क्वेश्चन ने बोल दिया है इसका वैल्यू कितना है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इसका वैल्यू है 1.28, तो यहाँ से एन की वैल्यू मिल जाएगी आपको 1.28 का स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, का स्क्वायर रूट, है ना, 8 के आसपास आ रहा अप्रॉक्सीमेटली, है ना, जाएगा सी, ठीक है। Experiment of single slit diffraction pattern, first minima for red light occurs, uh, sorry coincides with first maxima for some other wavelength. If uh, wavelength of red light is 6600 तो wavelength of first wavelength of first maxima क्या होगा, ठीक है। तो minima for red, first minima for red है ना, तो मिनिमा के लिए फॉर्मूला क्या होता है, ए ए इंटू थीटा, ठीक है, ये दोनों कोइंसाइड कर रहे हैं ना, तो डायरेक्टली लिखते हैं ना। फर्स्ट मिनिमा जो होता है, हाँ फर्स्ट मिनिमा आपका होता है लैम्डा बाय ए पे, तो lambda of red divided by A, ठीक है, ये फर्स्ट मिनिमा होता है ना। और फर्स्ट मैक्सिमा जो होता है वो होता है three lambda by two A पे, है ना, तो फर्स्ट मैक्सिमा हो जो होगा वो थ्री लैम्डा ऑफ वही अननोन डिवाइडेड बाय टू ए, ठीक है। अब इन दोनों को इक्वेट करें तो आपका ए ए कट जाएगा, लैम्डा की value two third of lambda of red, ठीक है, यानी 4400 angstrom B. Summer right night the refractive index of air is smallest near the ground and increases with height, ठीक है। तो ग्राउंड पे म्यू कम है और ऊपर जा रहा है तो म्यू बढ़ते जा रहा है, तो जैसे जैसे ऊपर जाएंगे म्यू इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। When a light beam is directed horizontally, तो लाइट बीम इसमें हॉरिजॉन्टली आ रहा है, मान लो लाइट बीम ऐसा आ रहा है, इंसिडेंट हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे म्यू हर जगह सेम है अभी के लिए, इमेजिन कर लो ताकि ड्रॉ करना आसान हो। Huygens principle leads to conclude that as it travel the light beam, ठीक है। अब यहाँ पे म्यू ज़्यादा है, यहाँ पे म्यू कम है, तो यहाँ पे लाइट बीम फास्ट चलेगा और यहाँ पे लाइट बीम स्लो चलेगा, ठीक है, यहाँ पे इंटरमीडिएट चलेगा, है ना। तो यहाँ पे सबका सेम फेज था, ठीक है, लेकिन इस डिफरेंट मतलब वेरिएबल म्यू वाले रीजन में घुसा है तो वेव फ्रंट का शेप चेंज हो गया, ऐसा हो गया, वेव फ्रंट का शेप ऐसा हो गया, वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर होता है ना आपका वेव, तो ये ऐसा हो गया है, है ना। तो ये लोग क्या हो रहा है, it will bend upward, है ना। वेव फ्रंट किस तरफ बेंड होगी, अपवर्ड, है ना। लाइट रे, सॉरी लाइट रे की बात करें, लाइट रे बेंड होगी अपवर्ड, ठीक है, it will bend upwards, है ना। म्यू बढ़ रहा है तो जहाँ म्यू ज़्यादा रहेगा वहाँ पे स्पीड कम होगा, speed decreases as mu increases. तो यहाँ पे देखो ना, ये वाला जो था ये कम चला है, ठीक है, ये ज़्यादा चला है, सेम टाइम में ये और ज़्यादा चला होगा, ठीक है। तो वेव फ्रंट का शेप पहले प्लेनर था, अब ऐसा हो गया है, ठीक है। वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर होता है आपका रेस, तो रेस जो है बेंड हो गया ऊपर, पहले रे ऐसे चल रहा था, ऐसा बेंड हो गया, ठीक है। इन YDSE lambda के साथ यूज़ कर रहे वगैरह वगैरह। फ्रिंज विथ इज बी, ठीक है, the distance from point of maximum intensity to the point where the intensity falls to half of maximum, ठीक है। तो इंटेंसिटी हमें हाफ ऑफ मैक्सिमम चाहिए, तो इंटेंसिटी का फॉर्मूला होता है maximum intensity into cos square phase difference by two, है ना। ये हाफ ऑफ मैक्सिमम चाहिए, ठीक है, ये half of maximum cos square, ये हाफ हो जाएगा, ठीक है। यानी डेल्टा फाई जो होगा forty five degree pi by four pi by two, ठीक है, पाई बाई टू का आधा पाई बाई फोर और पाई बाई फोर का कॉस वन बाई रूट टू का स्क्वायर, हाँ, तो ये इतना हो गया, ठीक है। अब इतना आपका फेज डिफरेंस है, है ना। तो आपसे पूछा गया है फ्रिंज विथ डिस्टेंस, ठीक है, वाई की वैल्यू पूछी गई, ठीक है। तो फेज डिफरेंस इतना है तो पाथ डिफरेंस कितना हो जाएगा, पाथ डिफरेंस तो हो जाएगा lambda by two pi into phase difference, है ना, ठीक है। तो lambda by two pi into phase difference lambda by four, तो अगर पाथ डिफरेंस लैम्डा बाय फोर है, ठीक है, तो आपको बताना है कि वाई की वैल्यू क्या होगी। पाथ डिफरेंस क्या होती है, डी वाई बाई डी, है ना। पाथ डिफरेंस क्या होता है, D Y by D, D into tan theta, tan theta क्या होता है, वाई बाई डी, तो ये इतना है, तो वाई की वैल्यू हो जाएगी D lambda by four D, यानी बीटा बाय फोर, ठीक है, option C. Assuming human pupil to have a radius of 0.25 centimeter, okay, and a comfortable viewing distance of itna, the minimum separation between two objects such that human eye is able to resolve, ठीक है। तो आपको पता है कि डेल्टा थीटा जो होता है 1.22 लैम्डा बाय डायमीटर होता है ऑफ लेंस, ठीक है। डेल्टा थीटा हो जाएगा मिनिमम सेपरेशन जो भी होगा डिवाइडेड बाय आपका आँख और ऑब्जेक्ट के बीच का सेपरेशन, ठीक है, is equal to 1.22 lambda by D. तो हम लोग से मिनिमम सेपरेशन पूछा है ना, तो मिनिमम सेपरेशन हो जाएगा यहाँ से एंगुलर वाला इंटू एस, ठीक है। तो 1.22 इंटू लैम्डा, लैम्डा कितना है भैया 500 नैनोमीटर, कितनी दूर पे है ऑब्जेक्ट आंखों से 25 सेंटीमीटर है ना, मीटर में कन्वर्ट कर लिया, डिवाइडेड बाय डायमीटर, डी क्या है डायमीटर, डायमीटर कितना है 0.25 का डबल, ठीक है, 0.5 बस। तो ये, ये कट गया, ये 50 हो जाएगा और एक तीन तो टेन की पावर माइनस सिक्स इंटू पच्चीस इंटू दिस, पच्चीस दूनी पचास, थर्टी के आसपास आ रहा है, है ना, 30 माइक्रोमीटर, ठीक है। हो सकता है मैं कैलकुलेशन एरर हो, जब चेक कर लेना। मुझे तक लग रहा है twenty five into one point two तो थ्री हंड्रेड होता है ना, मतलब थर्टी होता है, ठीक है। Light of intensity I naught is incident on surface of a block of glass at Brewster angle. In this case कौन सा स्टेटमेंट ट्रू होगा, ठीक है। तो हमें पता है रिफ्लेक्टेड लाइट तो कम्प्लीटली पोलराइज होता है, तो वैसा ऑप्शन बस एक ही है यहाँ पे। यहाँ पे रिफ्लेक्टेड लाइट पार्शियली पोलराइज होती है तो गलत हो गया, कम्प्लीटली पोलराइज वाला ऑप्शन एक ही यही हो गया। लेकिन तब भी अगर इस क्वेश्चन को पूरे अच्छे से समझना है तो ये सेकंड वाला पार्ट का भी रीज़न हमें पता होना चाहिए कि इंटेंसिटी आधा से कम क्यों होता है, ठीक है। तो उसके लिए अगर आपको याद होगा ब्रूस्टर लॉ में हम लोग देखे थे कि जो इंसिडेंट लाइट है उसमें तो इस प्लेन के परपेंडिकुलर भी वाइब्रेशन प्रेजेंट है और प्लेन के अलॉन्ग भी वाइब्रेशन प्रेजेंट है ना, ठीक है। ये वाला लाइट तो कम्प्लीटली पोलराइज होता है, इसमें खाली प्लेन के परपेंडिकुलर वाले ही इलेक्ट्रिक फील्ड प्रेजेंट होते हैं, और जो ट्रांसमिटेड लाइट होता है उसमें दोनों होते हैं प्रेजेंट, ठीक है ना। तो ऑफकोर्स इसका इंटेंसिटी कम रहेगा क्योंकि इसमें एक ही डायरेक्शन के अलॉन्ग वाला वाइब्रेशन है, इसमें उस अलॉन्ग डायरेक्शन के अलॉन्ग भी उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, तो इसका इंटेंसिटी ज़्यादा रहेगा, इसका कम रहेगा। अब दोनों का सम आई नॉट होगा, इसका ज़्यादा है तो इसका आई not by two से, तो ये ट्रांसमिटेड वाला जो होगा this must be greater than incident intensity का आधा से ज़्यादा रहेगा, और जो रिफ्लेक्टेड वाला इंटेंसिटी होगा वो less than I naught by two होगा, ठीक है। इसलिए लेस देन रिफ्लेक्टेड वाला less than I naught by two होता है। Pinhole camera of length L has a hole of radius A. It is assumed that when the hole is illuminated by a parallel beam of light of wavelength lambda, the spread of the spot is sum of, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे आपके पास ये होल है, ठीक है। और यहाँ पे अपोजिट वॉल है, ये पिन होल कैमरा है, पिन होल का कैमरा है, ये होल है और अपोजिट वॉल है, तो यहाँ से लाइट आप इंसिडेंट करवा रहे हो तो आपको पता है लाइट जो है फैलता है ना। एक्चुअली में तो इतना ही बनना चाहिए, लेकिन लाइट जो आपको पता है फैलता है, ठीक है ना। ओके, कितना फैलता है उसके लिए एक और लाइन बना लेते हैं, ये दिख नहीं रहा है, ये वाला लाइन बना लेते हैं, आया, ठीक है। इसी को तो फैलना बोलते हैं ना। और ये एंगल हमें पता है, ये एंगल होता है लैम्डा बाय ए, ठीक है। ओके, अब ये आपको ए दिया हुआ है यहाँ पे, तो ये ए दिया हुआ है तो ये भी ए हो जाएगा, ठीक है। और ये लेंथ हो जाएगा आपका, ये कितना एल लेंथ का है ना, तो एल इंटू थीटा, ठीक है। इसको बी बोल रहे हैं हम लोग, तो बी आपका क्या है, ए प्लस एल थीटा, और थीटा क्या है, लैम्डा बाय ए। तो बी का value as a function of A इतना आ गया, तो बी मिनिमम करना है, तो बी मिनिमम कब होगा, जब D B by D A zero हो, तो इसका डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो करेंगे तो ए के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन हो जाएगा, इसको ए के रिस्पेक्ट में करेंगे तो इतना हो जाएगा। तो देख लो D B by D A zero कब हो रहा है, जब ए की value root L into lambda, ठीक है। उस समय बी का वैल्यू मिनिमम होगा, वो मिनिमम वैल्यू भी निकाल सकते हैं, यहाँ ए का वैल्यू इतना पुट कर दो तो root L lambda plus root L lambda, तो टू इतना यानी फोर, जो कि मैच कर रहा ऑप्शन ए से। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम ये है, शायद कोई कोई नोट कर लिया होगा, सबसे पहली बात तो ये जो एंगल होता है, ये एंगल में ये पूरा विथ आता है ना, मतलब स्लिट का पूरा विथ आता है, हाफ विथ नहीं आता है। तो जब हम लोग देखते थे ये ए का होता था तभी एंगल हम लोग देखते थे लैम्डा बाय ए, ठीक है। तो यहाँ पे हाफ में ही ले लिए, मतलब यहाँ पे एक्चुअली में टू ए लेना चाहिए था, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात ये कि जो हम लोग फॉर्मूला पढ़े स्प्रेड का लैम्डा बाय टू ए होता है, वो स्लिट के लिए वैलिड है, होल के लिए वैलिड नहीं है, और यहाँ पे होल हो रहा है, ठीक है। तो वो दोनों चीज़ें मैंने इग्नोर करके मैं आंसर लाया हूँ। अब मुझे पहले से पता था क्योंकि ये क्वेश्चन मुझसे पहले ए, मतलब कोई ना कोई स्टूडेंट पूछ चुका है, इसलिए मुझे याद है क्वेश्चन, इसे मैं डायरेक्टली ऐसे बनाया। लेकिन जो मैं एक्चुअल तरीका बोल रहा हूँ वैसे बनाऊँगा तो ऑप्शन मैच नहीं करेगा, लेकिन मोर और लेस इसी लेवल का आता है, ठीक है। शायद lambda L by two square root आता है अगर वो सब अप्रोक्सीमेशन को नेगलेक्ट वगलेक्ट, मतलब पहली बात तो ये होल में आप स्लिट वाला फॉर्मूला नहीं लगा सकते, मुझे नहीं पता लगा सकते नहीं क्योंकि थ्योरी के पार्ट में है नहीं वो होल वाला पार्ट, ठीक है। तो स्लिट वाला फॉर्मूला वैलिड है कि नहीं, आई हैव नो आइडिया, ठीक है। अगर होगा भी तो सिलेबस के बाहर का चीज़ है। दूसरी बात है यहाँ पे अगर, अगर मान भी ले होल और स्लिट का फॉर्मूला सेम रहता है तो तब भी यहाँ पे टू ए लेंगे ये, क्योंकि स्लिट का, इसको स्लिट भी मान ले तो ये टू ए होना चाहिए ना, तो ये अगर टू ए होगा तो यहाँ टू आएगा, समझ में आ रही बात? ये ए तो नहीं लेते ना, पूरा length of width of slit लेते हैं ना, तो टू ए आएगा, तो उसको लेके करेंगे तो square root of lambda L नहीं आता, square root of lambda L by two आता है, ऐसा कुछ आता है, ठीक है। तो उससे भी किसी से मैच नहीं करेगा, ठीक है। और ये भी उसी फॉर्म का आएगा, फोर का फैक्टर नहीं आता, कुछ और आता है, जो भी क्लोजेस्ट मैचिंग ऑप्शन यही रहेगा फॉर्म वाइज, तो इसलिए इसको सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। लेकिन इसको बनाते वक्त दो अप्रॉक्सीमेशन, मतलब एक सेंस में हम लोग लिए, दो चीज़ों को इग्नोर किए एक सेंस में, ठीक है ना। इसको ए लिए या फिर यहाँ टू ए लेना चाहिए। दूसरी बात ये होल और स्लिट का फॉर्मूला हम लोग मान लिए मैच होगा, लेकिन कहीं थ्योरी में पढ़े नहीं है, ठीक है। होल वाला पढ़े ही नहीं, इससे पता ही नहीं हमें होल का और स्लिट का मैच होगा कि नहीं, ठीक है। Are ten light years away from earth, they are seen through a telescope of objective diameter thirty centimetre, the wavelength of light is इतना, to see the star just resolve, ठीक है। जस्ट रिजॉल्व की बात हो रही है ना, तो डेल्टा थीटा जस्ट रिजॉल्व की बात होगी तो हमेशा आप वही डेल्टा थीटा यूज़ करो, one point two two lambda by diameter, ठीक है। अब डेल्टा थीटा हो जाएगा आपका स्टार्स के बीच का सेपरेशन जो होगा डी मिनिमम, मिनिमम सेपरेशन चाहिए, डिवाइडेड बाय स्टार्स कितनी दूर पे है अर्थ से, एस मान लो, ठीक है। तो बस यहाँ पे डी मिनिमम निकाल लो। अब मुझे डायरेक्टली डी मिनिमम का फॉर्मूला याद नहीं रहता, मुझे ये वाला याद रहता है, इसलिए मैं डायरेक्टली यहाँ, मतलब हमेशा यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। आप ये मत सोचना कि सर इतना घुमा फिरा के क्यों कर, आपको डायरेक्टली यहाँ से याद यह याद है तो डायरेक्टली वहाँ से, या डायरेक्टली ये फॉर्मूला स्टार्ट याद है तो यहीं से स्टार्ट करो, ठीक है। तो मेरा इसमें दस सेकंड वेस्ट होता है। इंटू लैम्डा, लैम्डा है छः सौ नैनोमीटर, एस कितनी दूर पे है, तो स्टार्स जो है वो अर्थ से, अर्थ से देख रहे हैं ना हम लोग, स्टार और अर्थ के बीच का डिस्टेंस एस है और स्टार्स के बीच का सेपरेशन है डी मिनिमम, ठीक है। तो स्टार्स जो है अर्थ पे जो टेलीस्कोप है उसमें कितना एंगल सबटेंड करे, डेल्टा थीटा, उसी से मैं स्टार्ट किया था ना। एनीवेज जितनी दूर है टेन लाइट ईयर्स अवे और एक लाइट ईयर इतना है, तो ten into one light year nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन डिवाइडेड बाय डायमीटर, तो अपना जो डायमीटर है वो थर्टी सेंटीमीटर है, मतलब पॉइंट थ्री मीटर, ठीक है। थ्री इंटू टेन के पावर हमें किलोमीटर में चाहिए ना, तो आठ तीन ग्यारह, तो इतना आ रहा है किलोमीटर में, तो ऑर्डर टेन की पावर एट, ठीक है। See the distance between slit and the screen is इतना, तो कैपिटल डी की वैल्यू दे देगी। मोनोक्रोमेटिक लाइट ऑफ इतना is used, person standing near the slit is looking at the fringe pattern. When the slit separation between the slits is varied, तो हम लोग स्मॉल डी को वैरी कर रहे हैं, the interference pattern disappears for a particular value of slit separation, ठीक है। If the angular resolution of eye is इतना, ठीक है, तो एंगुलर रेजोल्यूशन ऑफ आई आपको दे दिया है, है ना। तो आपको पता है angular resolution of eye delta theta जो है ये आपका स्लिट सेपरेशन, आपको दो नियर बाय स्लिट्स को सेपरेट सेपरेट देखना है ना, तो स्लिट्स के बीच का सेपरेशन अगर डी है, ठीक है, डिवाइड बाय स्लिट्स और आपकी आंखों के बीच का डिस्टेंस कितना है, वो तो कैपिटल डी है, है ना, ठीक है। अरे मैं क्या कर दिया यहाँ पे, एक गलती किया हूँ मैं, रुको आके मैं दिखाता हूँ आपको।
तो यहाँ पे distance between the slits and the screen, तो स्लिट्स यहाँ पे ये है, स्क्रीन इतना है, ठीक है। ये स्लिट्स का सेपरेशन को हम लोग डी को वेरी करा रहे हैं, okay. When the slit separation is varied that interference pattern disappears। और आदमी कहाँ पे खड़ा है, नियर द स्लिट, तो आँख भी यहीं पे है ना, ह्यूमन है भी यहीं पे, तो इस आँख से यहाँ पे ये इंटरफेरेंस पैटर्न देखा जा रहा है, ठीक है ना। तो दो स्लिट्स के बीच का दूरी, जो तो फ्रिंज विथ बोलते हैं, दो फ्रिंजेस, ठीक है, दो ब्राइट फ्रिंजेस या दो डार्क फ्रिंज के बीच का दूरी बीटा है, तो बीटा को देखा जा रहा है यूजिंग दिस, है ना। तो आपको पता है कि ये होता है 1.22 लैम्डा बाय डायमीटर, ठीक है, आँख का डायमीटर है ना, जो भी आपका वो, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है वैल्यू ऑफ स्मॉल डी क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा हमें, क्योंकि हमें पता है डेल्टा थीटा। अब बेसिकली यहाँ से काम का चीज़ अगर देखना है तो क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ बोला गया है, कंफ्यूज नहीं होना है आपका। बेसिकली अगर देखो तो आँख जो है ये आपका आई है और ये आपका दो फ्रिंजेस, ब्राइट या डार्क जो बोलना है बोलो, ठीक है, फ्रिंजेस बोल देते हैं या दो डार्क जो बोलना है बोलो, इनके बीच का एंगल इतना है ना, ओके। तो और ये डिस्टेंस तो आपको पता है कैपिटल डी है, ठीक है। तो डेल्टा थीटा हो जाएगा बीटा बाय डी, है ना, ठीक है। तो, तो क्या होता है lambda D by small D, ठीक है। तो डी डी कट गया, लैम्डा बाय स्मॉल डी, तो स्मॉल डी हो जाएगा लैम्डा बाय डेल्टा थीटा, है ना। लैम्डा का वैल्यू है 600 नैनोमीटर, थीटा जो है वन बाई सिक्सटी डिग्री है, उसको लेकिन रेडियन में कन्वर्ट करना होगा, रेडियन मतलब पाई बाय वन एट्टी से मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो स्मॉल डी आ जाएगा यहाँ से, मीटर आ रहा है। अब six point four eight divided by three point one four आपका टू, तो ये टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मीटर आ रहा है, जो कि टू मिलीमीटर के बराबर है, ऑप्शन सी। बहुत ही आसान था, आपको कन्फ्यूजन अगर हो रहा है तो आप इसको दूसरे तरीके से भी सोच सकते हो। यहाँ बेसिकली आपको दे दिया है कि जो ह्यूमन आई है, जो भी आँख देख रहा है इस फ्रिंजेस को, उसका रेजोल्यूशन आपको बता दिया है, ठीक है ना। तो मिनिमम जो चीज़ वो देख सकता है, अगर इसको दूसरे तरीके से करना चाहे मैं, तो मिनिमम जो उसको दिख सकता है वो दिस इंटू वो डिस्टेंस होगा, ये डिस्टेंस, ठीक है। मतलब इससे कम सेपरेशन वाले दो पॉइंट्स को डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएगा आँख, है ना। अब डेल्टा थीटा इंटू डी करोगे तो डेल्टा थीटा आपका है वन बाई सिक्सटी डिग्री, उसको रेडियन में कन्वर्ट कर लो, इंटू डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना है वन मीटर, ठीक है। तो ये इतना आएगा, है ना।
इतना ये आपका मिनिमम है, ठीक है ना। अब इससे अगर छोटा हो गया आपका स्लिट का सेपरेशन, ठीक है, तो आपको नहीं दिखने वाला है ना। अगर आपका सॉरी स्लिट का सेपरेशन इससे कम अगर बीटा हो गया तो आपको नहीं दिखने वाला, ठीक है ना। तो नहीं दिखने के लिए beta should be less than D minimum, या ठीक है, लिमिटिंग केस में इक्वल कर दो इसको, ठीक है, हम तो वहाँ पे इक्वल कर दिए बस। तो बीटा का value lambda D by D and this D minimum जो कितना आया, ठीक है, pi by sixty into one eighty. यहाँ से आप देख सकते हो आपको डी का वैल्यू पूछा था ना, तो डी का value is greater than sixty into one eighty into lambda, ये डी तो वन है, तो sixty into one eighty lambda by pi, यहाँ भी तो वही था sixty into one eighty into lambda by pi, ठीक है। तो ये दूसरा तरीका था, है ना, मतलब दोनों सेम ही है अगर आप थोड़ा सोचोगे तो, ठीक है। इसको हटाए थे क्योंकि अच्छा से नहीं लिखा नहीं था मैं, मतलब सिलेबस का पार्ट नहीं है, लेकिन क्यों आ गया, नहीं आना चाहिए था। तो क्योंकि यहाँ पे जो ऑब्जर्वर का वेलोसिटी है वो comparable to speed of light है ना, बहुत छोटा रहता तो जो नॉर्मली जो आप डॉपलर इफेक्ट यूज़ करते हो वो डायरेक्टली यूज़ कर लेना। यहाँ पर रिलेटिविस्टिक डॉपलर इफेक्ट यूज़ करना हो जो कि ट्वेल्थ लेवल पर नहीं पढ़ाते हम लोग, तब भी फॉर्मूला बहुत सिंपल है तो याद रख लो, क्योंकि एक बार आया तो आगे भी आ सकता है। तो ये होता है actual frequency, true frequency C plus velocity of observer divide by C minus velocity of observer का स्क्वायर रूट, ठीक है। तो एक्चुअल फ्रीक्वेंसी कितना है भैया, दस है, velocity of observer three by two C by two और ये भी सी बाई टू, तो टेन इंटू ये three by three C by two और ये रूट थ्री ना, ठीक है, तो वन पॉइंट सेवन, तो सेवनटीन पॉइंट समथिंग, ठीक है, वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो सेवनटीन पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ है ना, क्योंकि गीगाहर्ट्ज़ में था ओरिजिनल भी, इसलिए तो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए है, जिसका विड्थ आपको दे दिया है zero point one millimetre is illuminated by parallel beam of light, wavelength दे दिया है, स्क्रीन का डिस्टेंस दे दिया है, कैपिटल डी दे दिया है, मतलब distance of third dark band from the central band, ठीक है। तो थर्ड डार्क बैंड के लिए, मतलब डार्क फ्रिंजेस के लिए, डार्क बैंड्स के लिए जो फॉर्मूला होता है A theta is equal to N lambda है ना, तो थर्ड के लिए हो जाएगा थ्री लैम्डा, तो थीटा का वैल्यू हो जाएगा थ्री लैम्डा बाय ए। तो थीटा इतना है, तो थीटा जो होता है वो हो जाएगा आपका डिस्टेंस बाय, तो Y by D, three lambda by into D, six thousand angstrom, point five और स्मॉल ए है पॉइंट वन मिलीमीटर, मिलीमीटर आ रहा है, नाइन इंटू टेन के पावर माइनस थ्री मीटर आएगा, जो कि nine millimetre, option B. With B is illuminated by a coherent monochromatic light of wavelength lambda if the second and the fourth minima, तो सेकंड मिनिमा थ्री सेंटीमीटर दूर है सेंटर से और फोर्थ जो है सिक्स सेंटीमीटर दूर है। ऑफकोर्स सेकंड अगर थ्री है तो फोर्थ वाला डबल होगा, ठीक है, स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशन में। What is the width of central maxima, ठीक है, कोई भी एक यूज़ कर लो। तो सेकंड वाला जो होगा ठीक है, वो हो जाएगा आपका A into theta two second वाले के लिए is equal to two lambda, है ना। A theta is equal to N lambda होता है डार्क के लिए, है ना, ठीक है। तो थीटा टू हो जाएगा आपका टू लैम्डा बाय ए, है ना, ओके। और थीटा टू जो होगा, थीटा जो एंगल होगा वो एंगल कितना हो जाएगा, वाई टू बाय डिस्टेंस, है ना। पूछा क्या विथ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा, ठीक है ना। तो विथ ऑफ सेंट्रल मैक्सिमा हो जाएगा two lambda by A into capital D, ठीक है। तो two lambda by A two है सेकेंड एंड फोर्थ मिनिमा, टू कैसा है, हाँ ठीक तो है, तो वाई टू के बराबर ही तो होगा। तो वाई टू आपका two lambda by A into D है, तो ये वाई टू के ही बराबर है, ठीक है। तो आंसर आपका थ्री सेंटीमीटर ही आएगा, ऑप्शन बी सही है। YDSE में स्लिट्स सेपरेटेड बाय इतना, तो स्मॉल डी दे दिया, सॉरी वहाँ स्मॉल डी दे दिया है, कैपिटल डी भी दे दिया है। बीम ऑफ लाइट में दो वेवलेंथ्स है, ठीक है, डाइक्रोमेटिक लाइट है यानी, okay. The least distance from the common central maximum to the point where the bright fringes due to both the wavelengths coincide, ठीक है। तो कहाँ पे दोनों का ब्राइट फ्रिंजेस मैच करेगा, है ना। तो मान लेते ब्राइट फ्रिंजेस मैच कर रहा है at a distance Y from centre, ठीक है ना। तो मान लो फर्स्ट वाले का इस वेवलेंथ का एन वन ब्राइट कोइंसाइड कर रहा है या उस पोजीशन पे एन वन ब्राइट बन रहा है, तो N one time N one times of beta one should be equal to इस वेवलेंथ का एन टू वाला ब्राइट फ्रिंज वहाँ पे बन रहा है, N two times beta two, ठीक है, ओके। तो वाई का मिनिमम वैल्यू के लिए एन वन का मिनिमम वैल्यू यूज़ करेंगे या इक्विवेलेंटली एन टू का मिनिमम वैल्यू जो है, तो एन वन या एन टू का मिनिमम वैल्यू हमें पता होना चाहिए, ठीक है, ओके। तो N one into beta one हो जाएगा lambda one D by D, और सिमिलरली बीटा टू के लिए हो जाएगा lambda two D by D. Same setup है तो डी और डी वही रहेगा। तो N one lambda one equal to N two lambda two, ठीक है। लैम्डा वन कितना है छः सौ पचास और लैम्डा टू कितना है पाँच सौ बीस। तो यहाँ से आप देखोगे तो N one by N two का वैल्यू पाँच सौ बीस बाई छः सौ पचास, ठीक है। इसको लोएस्ट मतलब जितना भी कॉमन फैक्टर इसको ख़त्म कर दे तो तेरह चौक बावन तेरह पचपन, इससे छोटा तो हम लोग फ्रैक्शन नहीं कर सकते, मतलब और कोई कॉमन नहीं बचा, फोर और फाइव को प्राइम हो गया तो यहीं पे रुक जाएंगे। तो यानी एन वन का मिनिमम वैल्यू हो जाएगा फोर या एन टू का मिनिमम वैल्यू हो जाएगा फाइव। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं वाई का मिनिमम वैल्यू के लिए या तो ये वाला यूज़ करो या तो ये वाला, मैं एन वन का यूज़ कर रहा हूँ, एन वन का मिनिमम वैल्यू, और यहाँ से आपको पता है एन वन का मिनिमम वैल्यू, ठीक है, फोर बीटा वन यानी four lambda one D by D. Lambda one कितना था six fifty nanometre, small D capital D आपको दिया हुआ था मीटर और ये ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर, तो ये वन पॉइंट फाइव मीटर और ये ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर। पाँच दिया चार दिया बारह, बारह इंटू छः सौ पचास पर माइनस सिक्स मीटर, ठीक है। तो मिलीमीटर में हमें आंसर चाहिए तो एट मिलीमीटर आ रहा है, यानी ऑप्शन डी।
In YDSE slits are separated by इतना, अरे तो फिर से रिपीट हो गया उसका। Light of wavelength 550 nanometer falls normally on a slit of width इतना, angular position of second minima, ठीक है, ओके ठीक है। तो सेकेंड मिनिमा की बात हो रही है ना, तो ए साइन थीटा मिनिमा के लिए ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं एन लैम्डा। सेकेंड की बात हो रही है तो A sine theta two equal to two lambda, तो sine of theta two two lambda by A, ठीक है। लैम्डा चलो यहाँ पे लिखते हैं वैल्यूज पुट करके। लैम्डा है 550 नैनोमीटर, 22 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर है ना, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो और ये नंबर छोटा हो जाएगा, ठीक है। ये क्यों लिख रहा हूँ मैं, है ना, तो इसको कैलकुलेट करना है हमें, ठीक है। टेन की पावर माइनस टू यानी फिफ्टी बाई हंड्रेड मतलब हाफ, तो थीटा टू हो जाएगा थर्टी डिग्री यानी पाई बाई सिक्स, ठीक है। अब बोलोगे सर यहाँ पर अप्रॉक्सीमेशन क्यों नहीं यूज़ किया, एंगल्स देख लो ना, एंगल इतने बड़े बड़े दिए गए थे ना, छोटा एंगल तो दिया नहीं, मतलब अप्रॉक्सीमेशन यूज़ नहीं करना था, ठीक है। ऑप्शन देख के आपको आइडिया लग जाएगा, है ना। Unpolarized light of intensity I is incident on a system of two polarizers A and B. The intensity of emergent light is I by 2. If a third polarizer is placed between A and B, the intensity of emergent light reduces to I by 3. Angle between polarizer A and C is, ठीक है। तो यहाँ बेसिकली तीन पोलराइजर है, पहले तो A और B है बस, तो A और B के बीच का एंगल हमें नहीं पता, ठीक है, लेकिन इंटेंसिटी I जो है वो हाफ हो जा रहा है, तो उससे एंगल निकाल सकते हैं हम लोग, है ना। तो A और B के बीच का एंगल, ठीक है, अगर थीटा है तो इंटेंसिटी हमें हाफ चाहिए, ठीक है, टोटल हाफ चाहिए, आई बाई टू, ओके, तो, तो समझ में आ गया। अब अनपोलराइज लाइट अगर ए से घुसा रहे तो आई बाई टू होगा, ठीक है, और आई बाई टू ही बाहर निकल जा रहा, मतलब थीटा ज़ीरो होना चाहिए, निकल रहा मतलब ए और बी के बीच, ए और बी का ट्रांसमिशन एक्सिस पैरेलल होगा, ठीक है, ये फर्स्ट केस हो गया है ना। सेकंड केस में ए और बी के बीच में एक सी भी डाल दिया, तो ए और बी तो वैसे का वैसे ही है, उनका भी पैरेलल ही है। सी को ऐसा है मान लो ये सी है, है ना। तो अब देखो सी के साथ क्या होगा, यहाँ पे थोड़ा बड़ा बनाते हैं इसको, ए ये बी ये सी, ठीक है, अनपोलराइज लाइट है, ये घुसेगा ए से पार होगा तो हमेशा आधा तो हो ही जाएगा, है ना। अनपोलराइज लाइट किसी पोलराइजर को पास करता है आई बाई टू हो जाता है, ठीक है ना। तो ए और बी के बीच का एंगल मान लो थीटा है, ठीक है, तो क्योंकि पोलराइज लाइट है ये, तो पोलराइज लाइट अगर किसी पोलराइजर क्रॉस करेगा तो फिर मलूज लॉ यूज़ करेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है ना। अब बी और सी के बीच का एंगल भी तो थीटा है, तो फिर से क्योंकि इन दोनों के बीच का एंगल भी थीटा है तो ये आपका पोलराइज लाइट है, तो फिर से मलूज लॉ यूज़ करेंगे पर थीटा, ठीक है। अब ये चीज़ का वैल्यू आपको दे दिया है आई बाय थ्री, इसका वैल्यू आपको दे दिया आई बाय थ्री, थीटा का वैल्यू बताना है, ठीक है। आपका टू बाय थ्री का पावर वन बाय फोर यानी ऑप्शन ए। नाम सी है ना, तो मैं यहाँ पे नाम में थोड़ा गलती कर दिया हूँ, सी है इसका नाम, बी है। प्लेन पोलराइज लाइट है, वो इंसिडेंट हो रहा है पोलर किसी पोलराइज़र में, और पोलराइज़र का जो पास एक्सिस है वो थीटा एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस है, ठीक है। तो ये डॉटेड लाइन जो है पास एक्सिस ऑफ पोलराइज़र है, मतलब इस डॉटेड लाइन के पैरेलल वाला इलेक्ट्रिक फील्ड ट्रांसमिट करेगा पोलराइज़र, है ना। अब थीटा का चार अलग अलग वैल्यू के लिए देखा गया कि जो ट्रांसमिटेड लाइट का इंटेंसिटी है सेम है, तो angle between angle of direction of polarization and X axis पूछा गया, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और एक्सिस के बीच में क्या एंगल होगा सच that in चारों थीटास के लिए same intensity of light transmit करेगा ये वाला पोलराइजर, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे एक चीज़ नोट करो, eight degree one eighty eight degree, ठीक है ना। तो eight degree one eighty eight is one eighty plus eight है ना, ठीक है। वैसे थर्टी एट में वन एट्टी ऐड करेंगे तो दो सौ अठारह आ जाएगा। तो जो इसके लिए होगा इसके लिए तो होना ही है, वैसे जो इसके लिए होगा इसके लिए होना ही है, है ना। वन एट्टी डिग्री का फ़र्क है, कॉस स्क्वायर का वैल्यू में वन एट्टी डिग्री का फ़र्क रहेगा तो कोई फ़र्क नहीं आता है, ठीक है ना। ओके, मतलब कॉस स्क्वायर ऑफ एट डिग्री और cos square of one eighty eight degree same होता है, ठीक है ना। तो कल इन दोनों को डील करते हैं हम लोग, एट डिग्री और थर्टी एट डिग्री, ठीक है। तो उसको ड्रॉ करता हूँ मैं सिंपल यहाँ पे ऐसा। तो ये आपका पोलराइज़र है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। पोलराइज़र का पास एक्सिस का एंगल जब एक्सिस के साथ एट डिग्री है, जब एक्सिस के साथ एट डिग्री बना रहा है, और एक केस में पास एक्सिस जो है एक्सिस के साथ थर्टी एट डिग्री बना रहा है ना। इसमें जो पास्ट ट्रांसमिटेड लाइट का इंटेंसिटी सेम है, इसका मतलब ये हो जाएगा कि इन दोनों केसेस में इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर जो होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डायरेक्शन होगा इक्वली इंक्लाइंड होगा। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वली इंक्लाइंड है तभी तो एंगल सेम आएगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वली इंक्लाइंड होना चाहिए, समझ में आ रही बात। इलेक्ट्रिक फील्ड का इक्वल इंक्लिनेशन होना चाहिए इस वाले पास एक्सिस के लिए भी, और जब इस पोलराइज़र को रोटेट करके इस पोजीशन में लेते हैं तब भी, ठीक है, तभी तो इक्वल इंटेंसिटी पास करेगा। तो ये दोनों एंगल इक्वल होना चाहिए। तो अगर ये अल्फ़ा है तो ये भी अल्फ़ा होना चाहिए, ठीक है ना। तो two alpha should be equal to thirty eight degree minus thirty eight eight degree यानी थर्टी डिग्री। तो अल्फ़ा का वैल्यू कितना आ गया, thirty eight minus eight thirty ना, सही बोल रहा हूँ ना मैं, हाँ पंद्रह डिग्री आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब है कि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और एक्सिस के बीच का एंगल कितना है, angle between electric field vector and X axis, ये कितना हो गया, अल्फ़ा प्लस एट यानी ट्वेंटी थ्री डिग्री, है ना। अब आंसर देखो तो ट्वेंटी थ्री नहीं है, लेकिन one eighty plus twenty three है, ठीक है, ये वाला एंगल नहीं है, तो क्या हुआ, दूसरा वाला एंगल दिया हुआ है, ये वाला एंगल दिया हुआ है ना, हुआ है, ठीक है ना। तो ये वाला एंगल आप निकालोगे तो वन एट्टी प्लस ट्वेंटी थ्री आएगा, ठीक है, है ना। ये वाला पूरा एंगल निकालोगे तो वन एट्टी प्लस ट्वेंटी थ्री आएगा, ठीक है ना।
तो 23 डिग्री का 180 ऐड कर देंगे तो इतना आ जाएगा। Central maximum in a single slit diffraction pattern is 60 degrees, width of slit is इतना, slit is illuminated by monochromatic plane waves. If another slit of same width is made near it, Young's fringes can be observed on a screen at a distance of 50 centimeter from the slits. Okay, if the observed fringe width is itna, what is the slit separation distance? Small d पूछा गया, ठीक है। तो चलो पहला इन्फॉर्मेशन से हम लोग पता कर लेंगे लैम्डा के बारे में प्रॉब्ली। तो angular width of central maximum आपको दे दिया 60 डिग्री, ठीक है ना। अब सेंट्रल मैक्सिमा का एंगुलर विथ होता है sine theta equal to lambda by A से मिलेगा, तो ये 60 डिग्री है ना, 30 डिग्री है इनफैक्ट, ठीक है। ये टोटल विथ ना एंगुलर विथ 60 डिग्री है, मतलब ईच साइड 30 30 डिग्री होगा, तो यानी फर्स्ट मिनिमा 30 डिग्री पे है, ठीक है। एंगुलर ये आपका सेंट्रल मैक्सिमा इस रीजन में, ठीक है, तो ईच साइड से 30 30 डिग्री है ना। ओके, तो साइन 30 आपका लैम्डा बाय ए, ठीक है। और विथ ऑफ स्लिट भी हमें दे दिया है 1 माइक्रोमीटर, तो स्लिट, तो लैम्डा का वैल्यू यहाँ से मिल जाएगा हाफ ऑफ दिस, है ना। The slit is illuminated by monochromatic plane waves. If another slit of same width, ठीक है, तो आप डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, स्क्रीन को 50 सेंटीमीटर दूर रखे हैं, तो स्लिट फ्रिंज विथ अगर इतना है तो स्लिट का सेपरेशन क्या होगा, स्मॉल डी पूछा है, तो फ्रिंज विथ होता है lambda D by small D, तो हम लोग से स्मॉल डी पूछा है, हो जाएगा lambda D by fringe width, है ना। लैम्डा वैल्यू तो हमको मिल गया था, पुट कर दो। इस कैपिटल डी कितना है 50 सेंटीमीटर यानी 0.5 मीटर, और बीटा का वैल्यू आपको दे दिया 1 सेंटीमीटर, ठीक है, यानी 1 बाय हंड्रेड मीटर, है ना। आएगा माइक्रोमीटर में 25 माइक्रोमीटर, है ना, option A. Unpolarized light of intensity I passes through an ideal polarizer A, another identical polarizer B is placed behind A. Intensity of light beyond B is found to be I by 2, ठीक है। तो फिर से वही लॉजिक है, I intensity का अनपोलराइज्ड लाइट A से पास होगा तो I by 2 बचेगा, और B से पास होने के बाद भी I by 2 है, मतलब A और B parallel है। ये अनपोलराइज्ड लाइट था, ठीक है, ये भी पोलराइज है, ये भी पोलराइज है ना। Okay, now third polarizer C is placed between A and B और intensity of light after passing through all the polarizer is I by eight, तो angle between A and C क्या होगा, ठीक है। तो A यहाँ पे है, B तो A के पैरेलल है और C यहाँ बीच में है, ठीक है। अब ऑफकोर्स A और B parallel है, तो A और C के बीच का एंगल अगर थीटा है तो C और B के बीच का एंगल भी थीटा होगा। तो यहाँ से I घुसा, अनपोलराइज्ड है, ये तो पोलराइजर को पास करने तो आई बाई टू, अब आई बाई टू जो है पोलराइज लाइट है, पोलराइज पोलराइजर को पास करेगा तो मलूज लॉ लगाएंगे, है ना, कॉस स्क्वायर ऑफ इन दोनों पोलराइजर के बीच का एंगल जो कि थीटा है, ठीक है। फिर से ये पोलराइज लाइट है, ये पोलराइज लाइट दूसरे पोलराइजर मतलब इसको बी को क्रॉस करें तो फिर से मलूज लॉ लगाएंगे, तो incident intensity into cos square of angle between C and B और इसका वैल्यू क्वेश्चन में दे दिया आई बाय एट, ठीक है। तो कॉस की पावर फोर हो जाएगा आपका आई बाय फोर, फोर आएगा वन बाय रूट टू, तो थीटा कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, ठीक है। 2019 के questions, question number 62, in an interference experiment the ratio of amplitudes of coherent waves is A one by A two. Okay, तो एम्पलीट्यूड का रेशियो दे दिया है वन बाई थ्री, तो मैक्सिमम और मिनिमम इंटेंसिटी पूछा है, तो मैक्सिमम इंटेंसिटी और मिनिमम इंटेंसिटी, तो मैक्सिमम हो जाता है आपका A one plus A two का स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, और मिनिमम होता है A one minus A two के स्क्वायर, थ्री माइनस वन, ठीक है, फोर बाय टू यानी फोर, यानी option C. Sources produce waves of different intensities which interfere. After interference the ratio of maximum intensity to minimum intensity is 16. तो intensity of waves in the ratio, ठीक है, तो मैक्सिमम और मिनिमम का इतना है, तो मैक्सिमम कितना होता है I one plus I two का स्क्वायर, और मिनिमम होता है इतना, ठीक है, तो ये आपको दे दिया 16, है ना, मैक्सिमम बाय मिनिमम। तो हमें I one by I two ही तो पूछा है, तो यहाँ से अगर इसको सिंप्लीफाई करें हम लोग, और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, टू हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाय नाइन, है ना, कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना। Suppose YDSE setup, in it is observed that when a thin transparent sheet of thickness T and refractive index one by four mu होना चाहिए, यहाँ पे प्रिंटिंग एरर होगा ऑफ कोर्स, क्योंकि आंसर तो म्यू के टर्म्स में। Mu is put in front of one of the slits, the central maximum shifts by a distance equal to n fringe widths. Okay, <clears throat> if the wavelength of light used is lambda, then t will be equal to, okay, तो thickness क्या होगा, तो shift हमें पता है, shift निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, अगर y का shift आया है, if shift is equal to y, ठीक है, तो हमें पता है कि t का पाथ डिफरेंस आता उस पॉइंट पे, अगर कोई स्लैब पुट नहीं करते, और स्लैब पुट करने के बाद स्लैब के कारण इफेक्ट नलीफाई हो जाएगा, और स्लैब के कारण जो इफेक्ट होता है वो इतना होता है, ठीक है। तो शिफ्ट की वैल्यू जो होती है, पूछा गया ना हम लोग, सॉरी, तो थिकनेस की वैल्यू पूछी गई है D Y by D mu minus one, ठीक है, करेगा ही नहीं, ठीक है। एन के टर्म्स में अगर लिखना है तो ऐसे भी लिख सकते हैं कि शिफ्ट जो वाई की वैल्यू है फिर वो वाई पे डिपेंड कर, वो वाई के टर्म्स में लिखना होगा, सॉरी। तो जो शिफ्ट है, तो shift is equal to N beta है ना, तो शिफ्ट के वैल्यू एन बीटा यूज़ करना होगा। अब ये सॉरी वाई के टर्म्स में था ना, तो शिफ्ट का वैल्यू एन बीटा यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है।
है lambda D by small D, ठीक है। तो D by D, D by D cancel, thickness of slab, ठीक है। तो किसी से मैच नहीं कर रहा है तो ये बोनस हुआ होगा क्वेश्चन, ठीक है। YDSE में path difference at a certain point between two interfering waves is lambda by eight, तो ratio of intensity at this point to the central point क्या होगा, ठीक है। तो लैम्डा बाई एट का पाथ डिफरेंस है, है ना, तो फेज डिफरेंस तो two pi by lambda into path difference होता है, ठीक है। तो फेज डिफरेंस आपका हो जाएगा पाई बाय फोर, ठीक है, ओके। तो रेशियो ऑफ इंटेंसिटी पूछा है, तो इंटेंसिटी जो होता है मैक्सिमम इंटेंसिटी, किसी पॉइंट पे इंटेंसिटी हो जाता है maximum intensity into cos square phase difference at that point divided by two, यही होता है ना। तो I naught into cos square pi by four, और ये कॉस फोर्टी फाइव डिग्री है, one by root two, one by root two का स्क्वायर मतलब हाफ, ठीक है। ये फोर्टी फाइव डिग्री तो है ना, दो चार करना है ना, तो पाई बाय एट हो जाएगा, ठीक है। कैलकुलेट करोगे तो zero point eight five I naught आएगा, ठीक है ना। अब मैं बता दे रहा हूँ मैथ्स वालों को, ये cos square of twenty two point five degrees है ना, तो कॉस twenty two point five degree आपको याद नहीं है तो फिर वही हाफ एंगल वाले फॉर्मूला से निकालना होगा, है ना, one plus cos forty five divided by two करके। तो मैं तो कैलकुलेटर से कैलकुलेट किया इसलिए आ गया, आपको निकालना पड़ेगा अगर याद नहीं है तो, ठीक है। YDSE में स्मॉल डी का वैल्यू इतना है और वन बाई फोर्टी रेडियन इस एंगल पे ब्राइट फ्रिंज दिख रहा है, चाहे लैम्डा वन यूज़ करे या लैम्डा टू यूज़ करे, ठीक है। तो अगर लैम्डा वन लैम्डा टू इस रीजन को बिलोंग करते हैं तो उनका पॉसिबल वैल्यूज़ क्या हो सकता है। तो सबसे पहली बात, अगर आप पाथ डिफरेंस निकाल ले, पाथ डिफरेंस क्या होता है, डी इंटू टेन थीटा, और थीटा स्मॉल है तो डी इंटू थीटा, ठीक है। तो डी आपको दे दिया जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर यानी टेन की पावर फाइव माइनस फोर मीटर, और थीटा दे दिया है वन बाई फोर्टी रेडियन, है ना। तो पाथ डिफरेंस इतने का है, ठीक है। तो इसको अगर हम लोग नैनोमीटर में कन्वर्ट करें तो दिस इंटू नैनोमीटर करने के लिए टेन की पावर नाइन से मल्टीप्लाई करना होगा, हंड्रेड नैनोमीटर आ रहा है, ठीक है ना। तो पाथ डिफरेंस जो है उस पॉइंट पे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड नैनोमीटर का है ना। अब अगर लैम्डा वन उस पॉइंट पे जहाँ पे path difference twenty five hundred nanometre है उस पॉइंट पे अगर कंस्ट्रक्टिव कर रहा है, मतलब ये पाथ डिफरेंस लैम्डा वन के टेबल में आना चाहिए, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे जो चारों ऑप्शन दिए गए हैं, और बस सिमिलरली लैम्डा टू के लिए वही है, लैम्डा टू भी वहाँ पर अगर कंस्ट्रक्टिव कर रहा है तो लैम्डा टू का भी टेबल में वो आना चाहिए, मतलब लैम्डा टू का ही मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है ना। तो जो भी आंसर यहाँ पे होगा वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड उसके टेबल में आना चाहिए दोनों के, ठीक है। तो अगर आप देखोगे six twenty five into four twenty five hundred होता है, और five hundred into five twenty five hundred होता है। तो ये इसमें तो दोनों के दोनों इसके टेबल में भी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आता है, this into four twenty five hundred होगा, इसके टेबल में भी आता है, ठीक है। इस केस में नहीं आएगा इस केस में नहीं आएगा, एक भी नहीं आएगा तो नहीं आएगा, है ना। इसमें भी इसके केस में नहीं आएगा, इसके टेबल में तो आएगा लेकिन इसके टेबल में नहीं आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए ही करेक्ट है। S C as shown, what should be the slit separation D in terms of wavelength lambda such that the first minima occurs directly in front of the slit, ठीक है। तो फर्स्ट मिनिमा आपको यहाँ पे चाहिए, है ना। तो फर्स्ट मिनिमा देखोगे, ये डिस्टेंस फर्स्ट मिनिमा का जो लोकेशन है वाई, ये क्या होना चाहिए, डी बाई टू, ठीक है। ओके, अब फर्स्ट मिनिमा वहाँ पे आता है जहाँ पे पाथ डिफरेंस लैम्डा बाय टू होता है, ठीक है ना। और पाथ डिफरेंस होता है डी वाई बाय डी, ठीक है। और वाई की वैल्यू हम लोग क्या यूज़ करेंगे, डी बाई टू। लोग से क्या पूछा था, लैम्डा की वैल्यू ना, तो लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी D square by capital D. Okay, D का वैल्यू पूछा है, तब भी तो ये मेरे से तो नहीं आ रहा है। अरे ये सेपरेशन कम दिया, सॉरी मैं गलती किया, बहुत बड़ा गलती किया, आपको दिखेगा अभी क्या गलती किया, ठीक है। अब यहाँ सबसे पहली बात तो ये रियलाइज़ करना है आपको कि ये सेपरेशन बहुत ही बड़ा नहीं है कंपेयर टू ये सेपरेशन, ठीक है, बस डबल है। बहुत बड़ा होता है मतलब फिफ्टी टाइम्स सिक्सटी टाइम्स वैसा कुछ होता है मान लो, ठीक है ना। तो ये सेपरेशन इसके कंपेरिजन में बहुत बड़ा नहीं है, तो आपका जो फॉर्मूलाज है ना D sine theta D tan theta, वो सब यहाँ यूज़ कर ही नहीं सकते, ठीक है। यहाँ तो एकदम बेसिक से चलना होगा। तो पाथ डिफरेंस जो होता है फर्स्ट मिनिमा पे पाथ डिफरेंस कितना होता है, लैम्डा बाई टू का होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे पाथ डिफरेंस निकाले तो ये वाला पाथ लेंथ निकाले तो ये पाथ लेंथ हो जाएगा डी प्लस इतना, तो रूट फाइव डी है ना, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, ठीक है। और ये वाला पाथ लेंथ तो टू डी है, तो पाथ डिफरेंस हो जाएगा आपका root five D minus two D, है ना, S two P minus S one P. और ये फर्स्ट मिनिमा के लिए इतना होना चाहिए, ठीक है ना। तो हम लोगों को क्या पूछा गया है, आ, है ना, तो डी यहीं से आ जाएगा lambda by two root five minus two, ठीक है, lambda by two root five minus two, यानी ऑप्शन ए से मैच कर रहे हैं। ये तो y equal to D by T तो यूज़ ही नहीं किए, ये आप इम्प्लिसिटली इसमें यूज़ कर लिए ना, आपने मान लिया ना कि ये इसको और इसको ज्वाइन करने वाला लाइन जो है इसके पैरेलल है, इसको ज्वाइन करने वाला लाइन इसके पैरेलल है, मतलब ये दोनों सेम लेवल पे है, ठीक है। तभी तो आप इसको 90 डिग्री मान रहे हो, क्योंकि इस लाइन और इस लाइन के बीच में एंगल 90 डिग्री है, ये इसके पैरेलल है तो ये भी 90, तभी तो पाइथागोरस लगा के इसको निकालो। तो इसको जब निकाले तब आपने मान लिया कि ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने वाला लाइन इसके पैरेलल है, ठीक है। In Y D S C the slits are placed इतना मीटर अपार्ट, तो स्मॉल डी दे दिया है, वेवलेंथ दे दिया है, total number of bright fringes that are observed in the in this range, okay, minus thirty degree से थर्टी डिग्री के बीच में, ठीक है ना। ओके, तो थर्टी डिग्री के लिए अगर आप देखोगे तो maximum value of path difference इस केस में कितना हो सकता है, डी साइन थर्टी, है ना, ठीक है। एंगल याद रखने स्मॉल नहीं है तो हम लोग tan थर्टी यूज़ नहीं कर सकते हैं ना, टैन एक्चुअल में फॉर्मूला में साइन आता है, एंगल छोटा होता है तो साइन को टैन लिख देते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा डी बाय टू, है ना, और डी का वैल्यू है zero point three two millimetre, ठीक है, तो 0.16 मिलीमीटर है ना। पाथ डिफरेंस इतने का हो सकता है, ठीक है। तो जो ब्राइट फ्रिंज होगा उसका मैक्सिमम ऑर्डर मान लो एन है, ठीक है, तो एन इंटू लैम्डा आपका डेल्टा एक्स के बराबर होता है, यानी N max into lambda will correspond to delta X max, ठीक है। ओके, डेल्टा एक्स मैक्स का वैल्यू कितना है, 0.16 मिलीमीटर है ना। तो यहाँ से एन मैक्स का वैल्यू मिल जाएगा आपको 0.16 मिलीमीटर डिवाइडेड बाय लैम्डा, और लैम्डा का वैल्यू दिया हुआ है आपको 500 नैनोमीटर, ठीक है। तो यूनिट में कन्वर्ट करो कैलकुलेशन आसान करने के लिए, आ रहा है, ठीक है। एन का मैक्सिमम वैल्यू कितना आ रहा है, 320 है ना। तो 320 मतलब एक साइड में 320 बना है ना, वैसे दूसरे साइड में भी 320 बनेगा तो 640 हो गया, और सेंटर पे 1 बनेगा तो 641 हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। समझो इस चीज़ को, मैं बोलना चाहता हूँ ये दोनों स्लिट्स है, यहाँ पे स्क्रीन है, ठीक है। तो जो 30 डिग्री वाला एंगल है ना, सिक्स फोर्टी एथ ब्राइट बन रहा है, वैसे इस तरफ भी 30 डिग्री वाला एंगल पे, सॉरी थ्री ट्वेंटी एथ बोलना चाहिए था, तीन सौ बीसवां ब्राइट, वैसे यहाँ पे भी तीन सौ बीसवां ब्राइट, और ये तो ज़ीरोथ ब्राइट होता है ना, है ना, सेंट्रल ब्राइट को ज़ीरोथ बोले तो थ्री, इस तरफ भी थ्री ट्वेंटी है, इस तरफ भी थ्री ट्वेंटी है, तो सिक्स फोर्टी हो गया, और बीच का एक यानी सिक्स फोर्टी वन, ठीक है। Of numerical aperture of objective lens of a microscope is 1.25. If light of wavelength 500 angstrom is used, the minimum separation between two points, ठीक है। मिनिमम सेपरेशन का जो वैल्यू होता है two two lambda by twice of numerical aperture है ना, यहाँ पे वही आपका म्यू साइन बीटा होता है ना। तो वैल्यूज़ खाली पुट करते हैं one point two two into lambda, wavelength कितना है फाइव थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, अपर्चर आपको दे दिया है वन पॉइंट टू फाइव, माइक्रोमीटर में लिखे माइक्रोमीटर हो जाएगा ना, zero point two four micrometer. Polarizer setup such that P3 is in cross with respect to P1, cross मतलब 90 डिग्री पे, ठीक है। The path axis of P2 is inclined at 30 degree with P3, ठीक है। तो P1 और P3 ये दोनों एक दूसरे से 90 डिग्री पे है, और P2 जो है वो 60 डिग्री पे है विथ रिस्पेक्ट टू P3, ठीक है। तो इनके बीच में 60 डिग्री है, मतलब इनके बीच में 30 डिग्री एंगल है, है ना। हमको बोला गया when a beam of unpolarized light of intensity I naught, तो आई नॉट अनपोलराइज्ड लाइट का इंटेंसिटी है, ये अनपोलराइज्ड है, तो ये तो पहला पोलराइजर से पास होने के बाद आधा इंटेंसिटी का हो जाएगा, ठीक है। यह पोलराइज्ड लाइट है, अब पोलराइज्ड लाइट किसी पोलराइजर से पास होगा तो मलूस लगाना होगा, तो this into cos square thirty light है, पोलराइज लाइट किसी पोलराइजर से पास होगा तो मलूस लगाना होगा, तो कॉस स्क्वायर सिक्सटी फिर से आ जाएगा। तो इंसिडेंट लाइट का इंटेंसिटी इतना है, That into cos square sixty, ठीक है, जो भी एंगल है इन दोनों पोलराइजर के बीच सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो फाइनल इंटेंसिटी कितना होगा, तो यही फाइनल इंटेंसिटी है। तो यहाँ से आई बाय आई नॉट की वैल्यू हाफ ऑफ कॉस थर्टी का square three by four cos sixty square का वन बाय फोर, तो थ्री बाय तीन बटा बत्तीस है ना। आई नॉट बाई पूछा है तो आई नॉट बाई आई हो जाएगा टेन पॉइंट समथिंग, ठीक है। Objective lens of telescope is इतना और लाइट ऑफ वेवलेंथ इतना coming from a distance planet, limit of resolution, ठीक है। तो डेल्टा थीटा पूछा गया आपसे, डेल्टा थीटा होता है one point two two lambda by diameter, तो बस वैल्यू पुट करना है, लैम्डा है छः सौ नैनोमीटर और डायमीटर आपको दे दिया है ढाई सौ सेंटीमीटर इंटू टेन की power minus seven, option C. Resolution of a telescope objective having diameter of 200 centimeter if it is if it has to detect light of wavelength इतना coming from the star, ठीक है। टू टू लैम्डा जो कि है 500 नैनोमीटर, डायमीटर जो कि है 2 मीटर, ठीक है, माइनस टेन के पावर माइनस नाइन अप्रोक्सीमेटली इतना रेडियन आ रहा है, तो ऑप्शन ए से मैच कर, ठीक है। Green light falls on a double slit having separation of इतना स्मॉल डी दे दिया है एंड विड्थ ऑफ इतना, ठीक है। तो ए का वैल्यू भी दे दिया है, number of bright fringes between the first and the second diffraction minimum, ठीक है। तो जो फर्स्ट डिफ्रैक्शन मिनिमा होगा वो आपको हो जाएगा लैम्डा बाय ए पे और सेकंड डिफ्रैक्शन मिनिमा टू लैम्डा बाय ए पे, ठीक है। तो उनके बीच का जो डिस्टेंस है उस डिस्टेंस में कितने ब्राइट फ्रिंजेस आएंगे, है ना। तो नंबर ऑफ ब्राइट फ्रिंजेस अगर एन है तो n into beta should be equal to separation between second and first diffraction minima, ठीक है। तो सेकंड डिफ्रैक्शन मिनिमा और फर्स्ट डिफ्रैक्शन मिनिमा के बीच का सेपरेशन, सेकंड डिफ्रैक्शन मिनिमा जो होगा वो टू ए पे होगा और फर्स्ट वाला लैम्डा बाय ए पे होगा। अब ये सब एंगल्स है, एंगुलर विथ इंटू डी करना होगा, ठीक है। समझ में आ रही बात। बेसिकली ये सोर्स है, ये आपका स्क्रीन है, ये आपका फर्स्ट मिनिमा, ये सेकंड मिनिमा है ना। इस लेंथ में फर्स्ट मिनिमा ये है, सेकंड मिनिमा ये है, इस लेंथ में कितने ब्राइट फ्रिंजेस बनेंगे, है ना, अगर डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के फ्रिंजेस देखें तो, ठीक है। तो बस एन की वैल्यू बीटा होता है लैम्डा डी बाय डी, ये हो जाएगा lambda by A into D, D D cut गया, लैम्डा लैम्डा भी कट गया, एन की वैल्यू डी बाय ए।
डी है आपका 19.44 माइक्रोमीटर और ए है 4.05 माइक्रो एट आ रहा है, ठीक है। तो इसको अप्रॉक्सीमेटली आप फाइव बोल दो, वैसे एक्चुअली में तो फोर ही बोलना चाहिए, ठीक है। इस सेंस में इसको इंटरप्रेट करेगा, ऑलमोस्ट फाइव हो गया तो मतलब इसको राउंड ऑफ करके कर देगा, या एग्जैक्ट गिन रहा होगा तो फोर पॉइंट एट बोला है मतलब चार आना चाहिए, ठीक है। तो मैं तो इसको मानूंगा, ठीक है। Made of glass with a thick bottom, it is filled with liquid of refractive index mu. A student finds that irrespective of what the incident angle I is for a beam of light entering the liquid, okay, ये angle का वैल्यू कुछ भी हो, the light reflected from the liquid glass interface is never completely polarized, ठीक है। तो ये वाला light is never completely polarized, ठीक है। तो अगर ये वाला light is never completely polarized, इसका मतलब एक ही चीज़ हो सकता है कि ये वाला angle can never be equal to Brewster angle, ठीक है। तो ये वाला angle can never be equal to Brewster angle, मतलब इस एंगल को हम आर बोल रहे हैं, आर क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे स्नेल्स लगाएंगे तो ये आई है तो ये आर होगा, है ना। तो R can never be equal to Brewster angle, ठीक है, ओके। अब वो कब नहीं होगा वो सोचते हैं। अब आपको पता है कि आपको क्या बोला गया है, filled with okay student find irrespective what the, ठीक है। अब एंगल ऑफ इंसिडेंस तो आप कितना ही बड़ा कर सकते हो, है ना, जीरो से लेकर नाइन्टी तक, तो आई को बड़ा कर सकते हो मतलब आर को ही बड़ा कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आर का एक मैक्सिमम वैल्यू होता है ना, आई जब नाइन्टी डिग्री रहेगा, जब आई मैक्सिमम होगा तब आर मैक्सिमम होगा, ठीक है ना। तो आर का मैक्सिमम वैल्यू भी जो होगा वो भी आई बी तक नहीं पहुंच पा रहा होगा, मतलब समझ में आ रही है बात, मतलब आई बी की value maximum value of R से भी ज़्यादा होगा, तो I B must be greater than R का मैक्सिमम वैल्यू, समझ में आई बात। तभी तो हो सकता है, अगर आई बी का वैल्यू लेस देन आर का मैक्सिमम वैल्यू होगा तो कभी ना कभी आर तो आई बी को अटेन कर ही लेगा। सपोज आर का मैक्सिमम वैल्यू फिफ्टी डिग्री है और आई बी का वैल्यू फोर्टी डिग्री है, ठीक है। तो आर का मैक्सिमम वैल्यू अगर फिफ्टी डिग्री है तो कोई ना कोई पर्टिकुलर एंगल ऑफ इंसिडेंस मिल ही जाएगा जब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन फोर्टी डिग्री हो, और फोर्टी डिग्री तो आई बी के बराबर होगा तो फिर ये कंप्लीटली पोलराइज हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन अगर आर का मैक्सिमम वैल्यू खुद फोर्टी डिग्री है और आई बी का वैल्यू फिफ्टी डिग्री है तो आर कोई भी आप एंगल ऑफ इंसिडेंस का वैल्यू रख लो, आर का वैल्यू कभी फिफ्टी हो ही नहीं सकता क्योंकि आर का मैक्सिमम वैल्यू जो है आई बी से कम है, ठीक है, okay. Is never completely polarise, तो नेवर का मतलब यही हो सकता है कि angle Brewster angle is greater than maximum possible value of ये एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पे जो है, जो कि आर से डिनोट कर रहे हैं हम लोग, है ना, ठीक है, okay. For this to happen minimum value of mu क्या होगा, ठीक है। तो आर का मैक्सिमम वैल्यू पहले निकालते हैं यहाँ पे, तो आर का मैक्सिमम वैल्यू कब होगा, जब आई का मैक्सिमम वैल्यू होगा, तो आर यहाँ पे लिख देते हैं, चलो बाद में आप नोट्स देखोगे तो अजीब लगेगा, तो यहीं देख लेते हैं। Maximum occurs I is ninety, ठीक है। तो वहाँ पे लिखते हैं, तो mu of air sine ninety is equal to mu of water, mu of water को म्यू बोल रहे हैं ना हम लोग, Refractive index 1.5, tank is made up of 1.5, liquid का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, ठीक है, तो ये म्यू है, साइन आर मैक्स, ठीक है। तो निकाल लेते हैं। तो आपको पता है कि tan आई बी जो होता है वो म्यू रिफ्रैक्टेड रेस वाला medium divided by mu incident rays है ना। तो यहाँ पे आई बी निकाला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे इंसिडेंट रे ये है, रिफ्रैक्टेड रे 1.5 में जाता और इंसिडेंट रे ये है, रिफ्रैक्टेड रे यहाँ जाता, तो इंसिडेंट रे वाला मीडियम का म्यू कितना है, म्यू है, ठीक है। तो tan I B 1.5 by mu है, है ना। बस अब इसमें पुट कर देते हैं, टेन आर मैक्स से ज़्यादा होना चाहिए, साइन आर मैक्स आपको पता है, ठीक है। तो यहाँ से साइन आर मैक्स आपको पता है वन बाय म्यू है, हो जाएगा ये तो पी बाय एच हो गया, P by B R max इतना हो गया, है ना। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये रिलेशन पता है, दोनों तरफ टेन लगा दो, ज़ीरो से नाइन्टी के बीच का ही बात करें ना, तो टेन लगाएंगे तब भी ये इनइक्वालिटी होल्ड करेगा। तो अगर कोई एंगल किसी एंगल से बड़ा है तो उसका टेन भी उससे बड़ा रहेगा ज़ीरो से नाइन्टी के बीच में। तो tan I B greater than tan R max, ठीक है, tan I B greater than tan R max. बस टेन आई बी का value 1.5 divided by mu R max, tan R max कितना है वन बाय करते हैं, ठीक है। तो स्क्वायर करने से इनइक्वालिटी फिर से चेंज नहीं होगा, ठीक है। वो छोटी छोटी चीज़ें याद रखनी पड़ेगी मैथ्स वाली। Two five mu square greater than two point two five, point two five divided by one point two five का square greater than one point three four ये आ रहा है, ठीक है। क्या हुआ तो चलो इसको फ्रैक्शन में ही निकालते हैं। मैं तो कैलकुलेटर से जल्दी जल्दी निकाल दिया, फ्रैक्शन में ही निकाल लेते हैं क्योंकि ऑप्शन फ्रैक्शन में दिया है। तो पच्चीस पचे और ये पच्चीस नमा, तो थ्री बाय रूट फाइव है ना। तो mu should be greater than three by root five, ठीक है। तो ये ऑप्शन होना चाहिए, ऑप्शन बी, है ना। ट्वेंटी ट्वेंटी के questions. In the figure below P and Q are two points which P and Q are two equally intense coherent sources emitting radiation of wavelength 20 metre. Okay, P और Q sources of light है। तीन पॉइंट्स यहाँ पे दिया गया, ए बी और सी। पी और क्यू का मिड पॉइंट से तीनों इक्वल डिस्टेंस पे, मतलब इस पॉइंट से ए की दूरी, इस पॉइंट से बी की दूरी और इस पॉइंट से सी की दूरी इक्वल है, ठीक है। ओके, आपको बोल दिया गया है कि phase of P is ahead of that of Q by 90 degree. तो इसका फेज अगर ज़ीरो डिग्री है तो ये 90 डिग्री है, ठीक है। ओके, मतलब इनिशियली ही अगर आप देखो तो ये अगर ज़ीरो डिस्टेंस कवर किया है तो ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही ये कवर कर चुका है 90 डिग्री के इक्विवेलेंट, यानी पाई लैम्डा बाय फोर ये ऑलरेडी कवर कर चुका है, ठीक है। मतलब यहीं से स्टार्ट कर रहे हैं मान लो, है ना। Okay, intensities at A B and C किस रेशियो में होगा। ओके, अगर ए की बात करें तो ए पे अगर देखें तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस में इसका डिस्टेंस ज़्यादा है ठीक है। तो पाथ डिफरेंस एट ए अगर देखें तो पी क्यू के बराबर हो जाएगा वो डिस्टेंस, और पी क्यू आपको बोल दिया है लैम्डा बाई फोर है ना, लैम्डा याद रखना बीस मीटर है और पी और क्यू के बीच का डिस्टेंस फाइव मीटर है, तो लैम्डा बाई फोर है, ठीक है ना। ओके, अब क्यू ऑलरेडी मतलब क्यू को देखा है तो क्यू कम डिस्टेंस कवर करके ए में आ रहा है, तो क्यू का तो वैसे ही फेस पीछे रहने वाला है। On top of that starting में ही पी का जो है, पी को एक हेड स्टार्ट मिल गया लैम्डा बाई फोर का, ठीक है ना। तो net path difference at A अगर आप देखें तो ये P Q plus lambda by two हो जाएगा, ठीक है ना। समझ में आ रही बात? क्योंकि पहली बात तो ये ए तक जाने के लिए एक्स्ट्रा चलने को मिल रहा है इसको, दूसरी बात स्टार्टिंग में ही इसके पास लैम्डा फोर का हेड स्टार्ट है, ठीक है, तो खुद लैम्डा फोर के बराबर है, हो गया है ना। तो path difference at A lambda by two का है टोटल हर चीज़ मिला के, ठीक है ना। ओके, लैम्डा बाई टू का है मतलब डिस्ट्रक्टिव होगा, ठीक है। तो इंटेंसिटी एट ए क्या हो जाएगा, ज़ीरो, है ना, डिस्ट्रक्टिव हो गया ना, ठीक है ना। ब्राइट सोर्सेस अगर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस करें तो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो ए पे तो ज़ीरो हो गया। Similarly path difference at B देखें तो बी के लिए तो देखो ये वाला और ये वाला पाथ ज्योमेट्रिकली दोनों इक्वल लेंथ के हैं, तो कोई पाथ डिफरेंस नहीं आएगा, तो ज्योमेट्रिकल वाला तो ज़ीरो है, लेकिन पी के पास लैम्डा फोर का हेड स्टार्ट था तो इतना हो गया, ठीक है। मतलब पॉइंट बी पे ओवरऑल पाथ डिफरेंस पी और क्यू के बीच का कितने का है, इतने का, लैम्डा फोर का है ना, ठीक है। तो इंटेंसिटी एट बी हो जाएगा मैक्सिमम इंटेंसिटी, ठीक है। लैम्डा फोर मतलब कितने का फेज डिफरेंस वो निकाल लेते हैं ना, उससे जल्दी कर पाऊँगा फिर मैं। फोर मतलब फेज डिफरेंस एट बी ये हो जाएगा आपका two pi by lambda into lambda by four, यानी पाई बाय टू का, ठीक है। ओके, तो बी पे फेज डिफरेंस इतने का है तो आपका बी हो जाएगा मैक्सिमम इंटेंसिटी जो भी हो cos square pi by four, यही होता है ना फेज डिफरेंस का आधा, ठीक है, यानी आई नॉट बाय टू है ना। ओके, और path difference for point C, ठीक है, सी के लिए क्या होता है तो ये पी कम डिस्टेंस चल रहा है, क्यू ज़्यादा डिस्टेंस चल रहा है, ठीक है ना। तो डिस्टेंस वाइज देखें तो सी के लिए देखेंगे तो ये ज़्यादा डिस्टेंस चल रहा है, ये कम डिस्टेंस चल रहा है, ठीक है। तो, तो ये डिस्टेंस माइनस ये डिस्टेंस करेंगे तो माइनस लैम्डा बाय फोर आएगा, प्लस, ठीक है, प्लस लैम्डा बाय फोर, तो ये ज़ीरो हो जाएगा। समझ में आ रही बात? अब देखो सी के लिए क्यू को ज़्यादा डिस्टेंस चलना पड़ा, क्यू कितना एक्स्ट्रा चल रहा है, लैम्डा बाय फोर, ठीक है ना। तो खाली लेंथ के डिफरेंस से देखेंगे तो क्यू का इतना पाथ डिफरेंस मिलना चाहिए ओवरऑल, लेकिन साथ में ही पी जो है वो लैम्डा फोर से स्टार्ट किया है, तो ये इसको हेड स्टार्ट मिला था, ये लेकिन एक्स्ट्रा चल के पहुंच रहा है, तो दोनों का कैंसिल हो जाएगा, एग्जैक्टली कैंसिल, तो ज़ीरो हो गया, ठीक है ना।
इसका मतलब है कि इंटेंसिटी एट सी जो हो जाएगा वो मैक्सिमम के बराबर हो जाएगा आई नॉट, है ना। तो intensity at A B C zero, B पे आया आई नॉट बाई टू, सी पे आया आई नॉट, ठीक है। तो ज़ीरो टू ऑप्शन सी से मैच कर रहे हैं, ठीक है। इनमें two coherent sources S one and S two produce sound waves of same wavelength one metre and in phase, ठीक है। एस वन एस टू के बीच का डिस्टेंस दे दिया है। Listener located at L directly in front of S two, तो एल जो है एस टू के एकदम सामने है, मतलब ये वाला लाइन नाइन्टी डिग्री पे इस लाइन से, ठीक है। Find the intensity is minimum when is two metre away from S two, तो यहाँ पे जब यहाँ पे इस पॉइंट पे इंटेंसिटी मिनिमम है, मतलब ये दोनों डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कर रहे हैं इस पॉइंट पे। अब ये टू मीटर दूर, ये टू मीटर वाले रेडियस के सर्कल में चलते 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 देखा तो इस पॉइंट पे उसको मैक्सिमम इंटेंसिटी दिखा, ठीक है। इससे पहले यहाँ पे मिनिमम दिखा था, उसके बाद नेक्स्ट यहीं पे उसको मैक्सिमम दिखा, बीच में नहीं मिनिमम नहीं मैक्सिमम, ठीक है। तो आपको बोला गया है स्मॉल डी का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। तो किस पॉइंट पे आपको बोला गया है, किस पॉइंट पे उसको मैक्सिमम सुनाई देगा वो बताना है। नेक्स्ट एडजेसेंट मैक्सिमम वाला पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ मिनिमम है, यहाँ मिनिमम इंटेंसिटी है, यहाँ पे मैक्सिमम इंटेंसिटी है, ये एडजेसेंट वाला मैक्सिमम है, ठीक है। मतलब और कहीं बीच में मैक्सिमम नहीं मिला होगा, है ना, यहीं पे मिला डायरेक्टली, ठीक है। तो अभी मिनिमम है, तो यहाँ पे अगर पाथ डिफरेंस देखें तो इस पॉइंट पे पाथ डिफरेंस देखेंगे तो ये वाला डिस्टेंस, तो यहाँ पे पाथ डिफरेंस अगर आप देखोगे, ठीक है, इस पॉइंट के लिए पाथ डिफरेंस देखोगे तो ये लेंथ कितना है, ये लेंथ हो जाएगा टू पॉइंट फाइव, एस टू से एस वन से इसका दूरी टू पॉइंट फाइव और एस टू से इसका दूरी टू, ठीक है, पॉइंट फाइव मीटर, है ना। तो इस पॉइंट में पाथ डिफरेंस पॉइंट फाइव मीटर का है, ठीक है। ओके, वेवलेंथ कितने का है, वन मीटर का है, है ना। वेवलेंथ कितने का है, वन मीटर का, ठीक है ना। तो ये आपका लैम्डा बाय टू के बराबर है, वन बाय टू, ठीक है ना। तो ये पॉइंट फाइव टाइम्स ऑफ लैम्डा है। तो अगर ये मैक्सिमा है, एडजेसेंट मैक्सिमा है, तो यहाँ पे यानी path difference must be one lambda, और कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। टू लैम्डा नहीं बोल सकते, अब टू लैम्डा होगा तो फिर इन दोनों के बीच में वन लैम्डा वाला भी एक पॉइंट मिस हो जाता है, लेकिन ये एडजेसेंट वाला पॉइंट है मैक्सिमा वाला, तो मैक्सिमा वाला पॉइंट है तो one lambda, two lambda, three lambda कुछ भी हो सकता है, लेकिन एडजेसेंट है तो ज़ीरो पॉइंट फाइव के नियरेस्ट इंटीजर को ही देखना होगा, तो वन लैम्डा, ठीक है। ठीक है, तो अब इस पॉइंट का दूरी एस वन से जो भी हो डी माइनस इस पॉइंट का दूरी एस टू से टू, ये लैम्डा तो वन ही है, तो डी का वैल्यू कितना हो गया, तीन मीटर, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा तीन metre. Having same wavelength lambda in vacuum are in phase initially, then the first wave travels a path of L1 through a medium of refractive index N1, while the second travels a path of L2 in a medium of refractive index N2. तो फेज डिफरेंस उनके बीच का क्या होगा, ठीक है।
तो geometrical path length L one है, लेकिन ऑप्टिकल पाथ लेंथ क्या होता है, म्यू इंटू इतना, ठीक है। तो पहला वाला ऑप्टिकली कितना डिस्टेंस कवर किया N one into L one, वैसे दूसरा वाला ऑप्टिकली कितना डिस्टेंस कवर किया N two into L two, ठीक है। तो इनिशियली तो सेम फाज वो है, फेज पे है, तो फेज डिफरेंस जो होगा in difference in optical path length के कारण होगा, ठीक है। तो N one L one minus N two L two, ठीक है, यही आपका पाथ डिफरेंस के करस्पॉन्डिंग ही फेज डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो पाथ डिफरेंस इतना हो जाएगा, है ना। एक्चुअली में इसका मैग्नीट्यूड होना चाहिए, लेकिन ठीक है उतना नहीं सोचे लोग, ऑप्शन में कहीं मॉड दिया हो नहीं तो इसे मैं डायरेक्टली ऐसे ले ले रहा हूँ। अब फेज डिफरेंस हो जाएगा two pi by lambda into path difference, ठीक है। तो two pi by lambda into N one L one minus N two L two, ठीक है, option C. Double slit experiment is performed using monochromatic light of wavelength lambda. <clears throat> Intensity of light at a point on the screen, जहाँ पे पाथ डिफरेंस लैम्डा है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट कितना है, के है। Intensity of light at a point जहाँ पे path difference lambda by six is N K by twelve, ठीक है। तुम्हें पता है इंटेंसिटी जो होता है maximum intensity into cos square path difference by sorry phase difference by two होता है, ठीक है। अब फेज डिफरेंस की value two pi by lambda into path difference होता है, और पाथ डिफरेंस इस क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है, लैम्डा बाय सिक्स, ठीक है। तो हो जाएगा पाई बाय थ्री, तो पाई बाय थ्री को यहाँ पुट करें तो पाई बाय सिक्स हो गया। अब पाई बाय सिक्स होता है आपका थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री मतलब थ्री बाय फोर, ओके। अब इंटेंसिटी इतना आ गया। अब जहाँ पे इंटेंसिटी लैम्डा है, सॉरी जहाँ पे पाथ डिफरेंस लैम्डा का है वहाँ पे इंटेंसिटी के है। अब जहाँ पे पाथ डिफरेंस इतना होगा वहाँ पे इंटेंसिटी कितना होगा, मैक्सिमम ही तो होगा, क्योंकि ये मल्टीपल ऑफ लैम्डा है ना, ठीक है। तो K is in fact nothing but I naught, ठीक है ना। तो आपको बोल दिया था इंटेंसिटी जो है एन के बाई ट्वेल्व है, और आपको पता है I naught is nothing but K हो गया, एन का वैल्यू नाइन आया, ठीक है। ऑफ वेवलेंथ इतना is use to produce interference pattern when the distance between the slits इतना, तो स्मॉल डी दे दिया, कैपिटल डी दे दिया। Angular width of the fringes formed on the distance screen is close to, angular width of fringes पूछा है, ठीक है, ओके। तो फ्रिंज विथ होता है लैम्डा डी बाई डी, आपका इतना है ना, एंगुलर विथ जो होता है वो fringe width divided by capital D होता है, ठीक है। यानी लैम्डा बाय डी का वैल्यू पूछा है, लैम्डा आपका 500 नैनोमीटर और स्मॉल डी का वैल्यू है 0.05, टू रेडियन आया आंसर, लेकिन डिग्री में दिया हुआ है तो इसको डिग्री में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो 180 बाय पाई से मल्टीप्लाई करना होगा डिग्री के लिए, ठीक है, वन डिग्रीज।
Interference fringes are observed on a screen by illuminating two thin slits one millimetre apart. ठीक है, स्मॉल डी का वैल्यू दे दिया है, लैम्डा का वैल्यू भी दे दिया है, distance between the screen and the slit capital D का वैल्यू भी दे दिया है। If bright fringe is observed on the screen at distance of इतना मिलीमीटर, तो इस वाई के वैल्यू पे ब्राइट फ्रिंज मिल रहा है, तो path difference between the waves which are reaching this point is close to, ठीक है, तो आपको बोल दिया है bright fringe y equal to इतना पे मिल रहा है, ठीक है ना, मिल रहा है ना, ब्राइट मिल रहा है मतलब ये N lambda D by D है ना, ब्राइट फ्रिंजेस का लोकेशन तो ऐसा ही होता है ना। आपसे क्या पूछा है, पाथ डिफरेंस कितना होगा, ठीक है, टेन थीटा करके भी निकाल सकते थे, पाथ डिफरेंस ही निकालना है ना, तो टेन थीटा निकल जाता। मैं सोच रहा हूँ इससे छोटा तरीका है क्या, हो सकता है मैं लंबा तरीका से यूज़ कर रहा हूँ, सोच लेते हैं एक बार। कैपिटल डी दे दिया है, है तो टेन थीटा निकाल लेते हैं बस, ठीक है, हाँ टेन थीटा निकाल लेते जल्दी होगा, तो इस तरीके से भी आ जाएगा ऑफकोर्स, लेकिन मैं लंबा कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं अपना लॉजिक बताता हूँ आपको। इस एंगल पे आपको ब्राइट दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको ब्राइट दिख रहा है, ये वाई है, तो सीधा टेन थीटा निकालो ना, टेन थीटा कितना हो जाएगा, वाई बाई डी, वाई का वैल्यू है one point two seven millimetre, one metre है ना, हंड्रेड सेंटीमीटर मतलब वन मीटर, तो टेन थीटा मिल गया, ठीक है। पाथ डिफरेंस जो होता है वो आपका क्या होता है, डी टेन थीटा, ठीक है। स्मॉल डी का वैल्यू है वन मिलीमीटर और टेन थीटा का वैल्यू है one point two seven into ten की पावर माइनस थ्री, बस, तो वन पॉइंट टू सेवन माइक्रोमीटर आ जाएगा, ठीक है, option A. In YDSE 16 fringes are observed in a certain segment of the screen when light of wavelength इतना is used. अगर लाइट ऑफ वेवलेंथ को चेंज करके 400 कर दे तो नंबर ऑफ फ्रिंजेस ऑब्जर्व कितना होगा, ठीक है। तो मान लो लेंथ ऑफ स्क्रीन इतना है, ठीक है ना। फर्स्ट केस में जब लैम्डा वन यूज़ कर रहे हैं तो एन वन ब्राइट फ्रिंजेस मिल रहा है लैम्डा वन वाले केस में, जिसका फ्रिंज विथ मान लो बीटा वन है, और सेकेंड केस में सेम लेंथ में एन टू ब्राइट फ्रिंजेस मिल रहा है। अब ऑफकोर्स सेकंड केस में लैम्डा चेंज हो गया तो बीटा भी फ्रिंज विथ भी चेंज हो जाएगा, ठीक है ना। याद रखना जितना ज़्यादा फ्रिंज विथ उतना कम आपका नंबर ऑफ फ्रिंजेस होगा, है ना, ठीक है। तो यहाँ से आपको N one lambda one D by D is equal to N two lambda two D by D, तो लैम्डा टू की value lambda one into N one by N two, ठीक है। लैम्डा वन फर्स्ट केस का, सॉरी हम लोग को तो नंबर ऑफ फ्रिंजेस पूछा है ना, है ना, तो एन टू की वैल्यू हो जाएगा एन वन की value into lambda one by lambda two, ठीक है। एन वन का वैल्यू कितना है सोलह, कितना है सात सौ और ये चार सौ, ठीक है, तो 28 हो जाएगा option D. 15 fringes are observed on a small portion of screen when light of wavelength इतना is used. 10 are observed on the same length when lambda is used. फिर से वही चीज़, एन वन लैम्डा वन पिछले क्वेश्चन जैसा is equal to N two lambda two, ठीक है ना। तो 15 फ्रिंजेस मिला जब लैम्डा का वैल्यू इतना था और 10 मिला तो लैम्डा का वैल्यू कितना होगा, तो लैम्डा का वैल्यू हो जाएगा 750 नैनोमीटर, ठीक है। In YDSE, uh, at a certain point on the screen the path difference is 1 by 8, तो ratio of intensity at this point to the intensity at center क्या होगा, तो इंटेंसिटी होता है मैक्सिमम इंटेंसिटी यानी intensity centre into cos square delta phi by two, और डेल्टा फाई की value 2 pi by lambda into path difference होता है। पाथ डिफरेंस यहाँ पे लैम्डा बाई एट है ना, वन एट्थ ऑफ लैम्डा, ठीक है, यानी ये पाई बाई फोर है, एट आएगा। तो इंटेंसिटी एट जो भी पॉइंट पे बोला गया इतना पाथ डिफरेंस है, डिवाइडेड बाय मैक्सिमम इंटेंसिटी हो जाएगा कॉस स्क्वायर की पॉइंट एट फाइव होता है, ठीक है। The separation between the slits इतना, ओके, स्मॉल डी दे दिया है, लैम्डा का वैल्यू दे दिया है, interference pattern is observed on screen इतना डिस्टेंस अब है, यानी कैपिटल डी का वैल्यू दे दिया है। The separation between the successive bright fringes, तो बीटा का वैल्यू पूछा है आपसे, तो बीटा होता है लैम्डा डी बाई डी, बस डेटा पुट करो। लैम्डा का वैल्यू है 589 नैनोमीटर, कैपिटल डी है 1.5 और स्मॉल डी है 0.15, लेकिन मिलीमीटर में उसको मीटर में कन्वर्ट करो, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा। When a thin film of thickness T having refractive index mu is introduced in front of one of the slits, the maximum at the center of the fringe pattern shifts by one fringe width, ठीक है। तो शिफ्ट का वैल्यू आपको बोल दिया वन फ्रिंज विथ है, ओके, तो शिफ्ट वन फ्रिंज विथ के बराबर है वन टाइम्स बीटा, ठीक है, यानी लैम्डा डी बाय डी के बराबर है ना। तो थिकनेस क्या होगा, है ना, तो हमें पता है शिफ्ट निकालने के लिए पाथ डिफरेंस होगा वो स्लैब के कारण कैंसिल हो जाएगा, स्लैब के कारण कितना होता है mu minus one into thickness, ठीक है। तो यहाँ से y का वैल्यू आप यहाँ पुट कर दो, y का वैल्यू यहाँ से कितना आएगा mu minus one into T D by D, <clears throat> y का वैल्यू है ना is equal to lambda D by D, तो D by D sorry value हो जाएगी lambda by mu minus one, option C. में a beam of plane polarized light of large cross section area and uniform intensity falls normally on a polarizer which rotates about its axis with angular speed इतना, तो energy that passes through the polarizer, ठीक है। तो एनर्जी इंटेंसिटी जो पोलराइजर क्रॉस करता है वो होता है I naught into cos square theta, है ना, पोलराइज लाइट है ना, तो पोलराइज लाइट जब पोलराइजर को क्रॉस करता है तो मलूजो लगाते हैं हम लोग, ठीक है ना। अब प्रॉब्लम क्या है, थीटा चेंज हो रहा है कंटिन्यूसली, ठीक है ना, तो एंग वो घूम रहा है आपका ये चीज़, तो थीटा जो कंटिन्यूस चेंज हो रहा है, ठीक है ना, तो थीटा कंटिन्यूस चेंज हो रहा है तो उसका एवरेज वैल्यू लेंगे हम लोग, है ना। तो जो इंटेंसिटी जो पास होगा ठीक है, ये एवरेज ही हमें दिखेगा, वो हो जाएगा इतना, और कॉस स्क्वायर का एवरेज वैल्यू, ठीक है, ऐसे पीरियोडिक रोटेशन में या यूनिफॉर्म रोटेशन में हाफ रहता है, तो आई नॉट बाई टू कर दो तो इंटेंसिटी कितना है, डिवाइडेड बाई टू, ठीक है। तो एवरेज इंटेंसिटी इतना है जो पास करेगा पर रेवोल्यूशन, एक रेवोल्यूशन में कितना पास करेगा, ठीक है ना। तो एक रेवोल्यूशन में कितना टाइम लगेगा, तो टाइम लगेगा टू पाई बाय ओमेगा, है ना। ओमेगा आपको दे दिया है थर्टी वन पॉइंट फोर यानी टेन पाई, है ना। ये क्या है, टेन पाई तो है, सेकंड ने पूछा है। तो इंटेंसिटी आपको पता है, एनर्जी पूछ रहा है, ठीक है। अब इंटेंसिटी क्या होता है, energy per unit area per unit time, यही तो होता है इंटेंसिटी, आएगा एरिया इंटू टाइम। एरिया आपको दे दिया है थ्री इंटू टेन की पावर माइनस फोर और टाइम है वन बाय फाइव, ठीक है। फोर जूल आ रहा अगर मेरा कैलकुलेशन सही है तो, ठीक है। ऑरेंज लाइट ऑफ वेवलेंथ इतना illuminates a single slit of width इतना, the maximum possible number of diffraction minima produced on both sides of the central maxima is, ठीक है। ओके, के लिए हम लोग क्या फॉर्मूला यूज़ करते हैं, A sine theta equal to N lambda, ठीक है। ओके, साइन थीटा का मैक्सिमम वैल्यू कितना हो सकता है, वन, ठीक है, लेकिन एक्चुअली में नहीं हो सकता क्योंकि साइन थीटा वन होना मतलब theta equal to ninety degree, theta equal to ninety मतलब वाई इक्वल टू इन्फिनिटी, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो ये चीज़ की वैल्यू हमेशा लेस देन ए रहेगी, ठीक है। तो आपका एन का value less than A by lambda, A का वैल्यू कितना है zero point six six into ten की पावर माइनस फाइव, वैल्यू है सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, लेस देन आ रहा है आपका ये हंड्रेड है ना, ठीक है। एन का वैल्यू लेस देन हंड्रेड है मतलब एन क्या क्या हो सकता है, वन टू थ्री से लेके नाइन्टी नाइन, ठीक है। वैसे माइनस वन दूसरे साइड के लिए माइनस माइनस नाइन्टी नाइन और साथ में ज़ीरो, ठीक है। यहाँ भी नाइन्टी नाइन वैल्यूज़ है, यहाँ भी नाइन्टी नाइन वैल्यूज़ है, यहाँ एक वैल्यू है, तो टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज़ कितना हो जाएगा, पॉसिबल वैल्यूज़ ऑफ एन कितने हो जाएंगे टोटल, one ninety eight plus one यानी वन नाइन्टी नाइन। ठीक है, ये ज़ीरो पे तो मैक्सिमम मैक्सिमम बनता है ना, मिनिमम तो नहीं बनता है, इसको क्यों काउंट कर रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे सिंपली ये दोनों को ही काउंट करना है बस, ठीक है। ये तो आपका ज़ीरो में तो मिनिमम नहीं बनता है ना, मैक्सिमम बनता है ना, ठीक है। तो टोटल हो जाएगा वन नाइन्टी एट, ये मैंने गलती की थी, ठीक है। क्यों थीटा को नाइन्टी नहीं लिए, थीटा को नाइन्टी लोगे तो आप फिर वो इन्फिनिटी की बात हो जाएगी, इन्फिनिटी वाला आप देख ही नहीं पाओगे, है ना। तो यहाँ पे आपका स्लिट है, स्क्रीन है ना, यहाँ से आप एंगल नाप रहे हो तो थीटा का वैल्यू 90 लोगे तो मतलब y equal to infinity, theta equal to 90 मतलब हो जाएगा y equal to infinity, ठीक है। तो y equal to infinity वाला पॉइंट तो आप देख ही नहीं पाओगे ना, इसलिए। Aperture diameter of telescope is 5 meter, the separation between the moon and the earth is this much, ठीक है। With light of wavelength इतना, the minimum separation between objects on the surface of moon so that they are just resolved. तो जस्ट रिजॉल्व वाला केस है, ठीक है, यानी उन दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच का, मतलब उन दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच का angular separation should be equal to 1.22 lambda by D, बस, ठीक है ना। तो ये जो होगा ये हो जाएगा D minimum, D minimum divided by distance between earth and moon, जो कि ऐसा है ना। तो ये मून के दो पॉइंट्स है जिसको अर्थ से हम लोग देख रहे हैं, रिजॉल्व है, मतलब ये दोनों पॉइंट्स कितना एंगुलर सेपरेशन पे, डेल्टा थीटा, तो इसको मैं डी मिनिमम बोल रहा हूँ, और ये है distance between earth and moon. ऐसा क्वेश्चन बहुत सारा किया इससे पहले भी हम लोग, है ना। तो डी मिनिमम हो जाएगा 1.22 lambda 5500 angstrom divide by distance between earth and, sorry, into distance between earth and moon, जो कि है फोर इंटू टेन की पावर एट मीटर, है ना, इंटू टेन की पावर थ्री भी करेंगे, ठीक है, divide by diameter of lens, diameter of lens है 5, ठीक है। ये पॉइंट सिक्स एट मीटर आ रहा है, जो कि किसी से मैच नहीं कर रहा। अगर मुझे एक चूज़ करना पड़े तो मैं ए को चूज़ करूँगा, ठीक है। A polarizer analyzer set is adjusted such that the intensity of light coming out of analyzer is 10% of original intensity. Okay. Assuming that polarizer analyzer set does not absorb any light, the angle by which the analyzer need to be rotated further to reduce the output intensity to zero. ठीक है, तो 10% ऑफ ओरिजिनल इंटेंसिटी मतलब ये पोलराइज़र है मान लो, ठीक है, उससे मुझे मतलब ही नहीं है, एनालाइज़र की खाली बात करते हैं। एनालाइज़र मतलब सेकेंड पोलराइज़र जो है ना, तो सेकेंड पोलराइज़र जो है इसमें लाइट अगर आई इंटेंसिटी का गिर रहा है तो बाहर कितना निकल रहा है, 10% ही बाहर निकल पा रहा है, ठीक है। तो ये हो सकता है कि ये लाइट और इस पोलराइज़र के बीच का एंगल अगर थीटा है तो I by ten must be equal to I cos square theta. तो यहाँ से कॉस थीटा का वैल्यू वन बाय रूट टेन होना चाहिए, ठीक है। तो अगर इसको यानी इन दोनों के बीच का एंगल अभी थीटा है, है ना, अब अगर आपको चाहिए कि फाइनल इंटेंसिटी ज़ीरो हो जाए, यहाँ पे ज़ीरो हो जाए, इसका मतलब क्या हो सकता है, इन दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री हो जाएगा। तो अभी एंगल थीटा है, बाद में एंगल 90 डिग्री होगा ना। तो यहाँ पे अभी इलेक्ट्रिक फील्ड जो भी हो, यहाँ पे अभी इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और इसके बीच का एंगल ये पोलराइज़र का पास एक्सिस है ना, एक्सिस और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का एंगल कितना है अभी, थीटा है, ठीक है। बाद में पोलराइज़र और इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर के बीच का पास एंगल कितना होना चाहिए, 90, ठीक है ना, तब इंटेंसिटी आई घुसेगा लेकिन ज़ीरो बाहर निकलेगा, है ना। तो कितना से रोटेट करना पड़ेगा, therefore rotation, further rotation required, further rotation कितना करना पड़ेगा, 90 माइनस थीटा, ठीक है। डिग्रीज होता है, मैं कैलकुलेटर से कैलकुलेट किया 71.5 डिग्रीज, तो दिस और 90 का डिफरेंस हो जाएगा 18.4 डिग्रीज, यानी ऑप्शन बी मैच करेगा, ठीक है ना। आप कैलकुलेटर नहीं भी यूज़ करोगे तो ऑप्शन इतने गंदे गंदे हैं कि आपको पता है 30 डिग्री से कम ही आंसर आना चाहिए, 30 डिग्री से कम सिर्फ एक ही ऑप्शन है तो इतना हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर तो ऑफकोर्स ये चीज़ आपको पता है 30 से कम होगा, सॉरी हाँ 30 से कम होगा, तो 90 माइनस 30 से कम वाला ऑप्शन जो होगा वो, सॉरी ये चीज़ 60 से ज़्यादा ही होगा, तो 90 माइनस समथिंग वो चीज़ 60 से ज़्यादा, वो चीज़ 30 से कम आएगा, ठीक है। तो ऐसे ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो आप। 2021 के क्वेश्चंस, तो यहाँ पे क्वेश्चन 1 जो इसको इग्नोर करो, ठीक है। 2021 का ये फर्स्ट क्वेश्चन है फरवरी अटेम्प्ट का, ठीक है। तो एक्चुअल में हमारे PDF के हिसाब से ये क्वेश्चन नंबर कितना हो जाएगा, शुरू से जो कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 90 है, ठीक है। वैसे करके बाकी क्वेश्चंस के लिए भी कंफ्यूज मत होना है ना। ओके, मैं जिस PDF में लिया वहाँ से इसको हटाने में टाइम लगता है, इसलिए मैं हटाया ही नहीं, ठीक है। In Young's double slit experiment, the width of one of the slit is 3 times the other. Amplitude of light coming from the slit is proportional to slit width. ठीक है, आपको बोल दिया amplitude proportional to slit width है, ठीक है। Find the ratio of the maximum to minimum intensity. तो amplitude it is thrice of the other, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड का रेशियो स्लिट विड्थ के प्रोपोर्शनल है, है ना, क्वेश्चन ने बोल दिया, ठीक है। तो मैक्सिमम और मिनिमम इंटेंसिटी, तो मैक्सिमम इंटेंसिटी में तो A one plus A two का स्क्वायर आ जाएगा, और मिनिमम में A one minus A two का स्क्वायर हो जाएगा प्रोपोर्शनलिटी के लिए, ठीक है। तो A one plus A two का square, A one minus A two का स्क्वायर, तो ये चार बाय दो यानी दो यानी चार, यानी ऑप्शन 1, ठीक है। Beam is incident on the polarizer of a polarization experiment and the intensity of light beam emerging from the analyzer is measured as 100. Now if the analyzer is rotated around the horizontal axis by 30 degree in clockwise direction, intensity of emerging light will be. Okay, तो यहाँ पे पहले एक इनिशियल एंगल हमें पता होना चाहिए ना। Unpolarized light is incident on the polarizer of a polarization experiment and intensity light emerging from the analyzer is measured to be 100. Now if the analyzer is rotated around the horizontal axis by 30 degree, तो जो भी मिल रहा होगा उसका cos square 30 आना चाहिए ना, रहा होगा। क्वेश्चन में मैं बता रहा हूँ क्या, ये सपोज ये फर्स्ट ये पोलराइजर है एनालाइजर है ना, फर्स्ट पोलराइजर एनालाइजर मतलब सेकंड पोलराइजर बस, ठीक है। तो यहाँ पे इंटेंसिटी अगर आई नॉट है तो तो पता है अनपोलराइज लाइट जब पोलराइजर को पास करेगा तो आई नॉट बाई टू होगा, ठीक है ना। अब इसके और इसके बीच का एंगल हमें दिया नहीं है, अगर मैं एंगल अल्फा मान लूँ तब इससे जो बाहर निकलेगा वो हो जाएगा I naught by two cos square alpha, और इसका वैल्यू क्वेश्चन में दे दिया 100, चलो यहाँ तक तो ठीक है। अब आपको बोला गया है एनालाइजर को रोटेट किया गया बाय थर्टी डिग्री, ठीक है। तो इसको फर्दर थर्टी डिग्री से अगर रोटेट करें तो cos square alpha plus thirty हो जाएगा, ठीक है। तो इंटेंसिटी ऑफ इमर्जिंग लाइट कितना होगा, ठीक है। तो फिर सेकंड केस में I naught, I naught by two, अब जो एंगल हो गया है वो अल्फ़ा प्लस थर्टी है, तो I naught by two cos square alpha plus thirty equal to ये क्या होगा, यही तो पूछा है आपसे, ठीक है। ओके, प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि आपके पास दो अननोन है, आई नॉट और अल्फ़ा, और एक ही इक्वेशन है। ये तो इक्वेशन है ना, यहाँ पे तो उसका वैल्यू पता ही नहीं आपको, तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको। तो ये मुझे लगता है या तो क्वेश्चन में कुछ मिसिंग है या तो ये बोनस हुआ होगा, इन दोनों में से एक चीज़ ही हो सकता है। शुरू में मैं मान लेता हूँ कि जो एंगल है ना ये शुरू में ज़ीरो है, मतलब अल्फ़ा के वैल्यू में ज़ीरो मान लेता हूँ, assuming alpha to be zero, तब ये क्वेश्चन बना लेंगे, ठीक है। तो अज्यूम कर रहा हूँ मैं अल्फ़ा टू बी ज़ीरो, और मुझे नहीं समझ में आ रहा है क्वेश्चन, मतलब और कुछ कर ही नहीं सकती इसमें, ठीक है। हो सकता है मैं मिस इंटरप्रेट कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा कुछ है ही नहीं मिस इंटरप्रेट करने के लिए। तो अल्फ़ा को मैं ज़ीरो मान लूँ, अल्फ़ा का एक वैल्यू मान लेता हूँ, उसके बाद ये क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो अल्फ़ा को अगर मैं ज़ीरो मान लूँ तब ये हो जाएगा। तो अल्फ़ा को ज़ीरो मान लूँ तो आई नॉट बाई टू की वैल्यू हंड्रेड है, तो इसकी वैल्यू, इसको अगर मैं आई बोलूँ तो आई की वैल्यू हो जाएगी I naught by two into cos square thirty. I naught by two की वैल्यू तो हंड्रेड है और कॉस थर्टी का स्क्वायर थ्री बाई फोर, तो ये सेवेंटी फाइव हो जाएगा। लेकिन ये अज्यूमिंग की initial angle between analyser and polariser कितना है, ज़ीरो डिग्री, ठीक है। और कोई तरीका मुझे नहीं सूझ रहा है यहाँ पे। If the source of light used in YDSE is change from red to violet, तो विबग्योर अगर देखें हम लोग, ठीक है, तो रेड से वायलेट में जा रहे हैं, रेड का याद रखना लैम्डा मैक्सिमम होता है इस सब में से, और वायलेट का लैम्डा मिनिमम होता है, ठीक है ना। तो रेड से वायलेट जा रहे हैं मतलब लैम्डा डिक्रीज़ कर रहे हैं हम लोग, है ना। तो रेड से वायलेट जाएंगे मतलब लैम्डा, रेड से वायलेट जाएंगे मतलब लैम्डा डिक्रीज़ हो गया, ठीक है ना। तो बेसिकली हम लोग लैम्डा डिक्रीज़ कर रहे हैं तो क्या होगा, फ्रिंज विथ, तो फ्रिंज विथ होता है लैम्डा डी बाई डी, तो लैम्डा डिक्रीज़ करेंगे तो फ्रिंज विथ डिक्रीज़ होगा, ठीक है ना। तो consecutive fringe lines will become closer, यानी फ्रिंज विथ डिक्रीज़ होगा, ठीक है ना। Two coherent sources having intensity in the ratio two x, तो I one और आई टू का रेशियो दे दिया two x, produce an interference pattern. तो I max minus I mean divided by I max plus I mean का रेशियो पूछा, ठीक है। तो I max हो जाता है I one plus I two का स्क्वायर, और I mean होता है I one minus I two का स्क्वायर, कितना आएगा, इतना आएगा, ठीक है। अब खाली वैल्यूज पुट कर लेते हैं। I one by I two तो इतना है, और ये हो जाएगा two x divided by two x plus one, यानी ऑप्शन तीन, ठीक है।
Consider diffraction pattern obtained from the sunlight incident on a pinhole of diameter 0.1 micrometer. If the diameter of the pinhole is slightly increased, तो डिफ्रैक्शन पैटर्न में क्या फ़र्क पड़ेगा, ठीक है। ओके, तो हम लोग पता है कि अगर होल का साइज़ को बड़ा करेंगे तो जो है डिफ्रैक्शन कम होता है, ठीक है ना, क्योंकि आपका जो फर्स्ट मिनिमा होता है, है ना, ये क्या होता है लैम्डा बाय ए, ठीक है ना। तो अगर होल का साइज़ को या स्लिट का साइज़ को बड़ा करेंगे तो ये छोटा होगा, ठीक है ना। तो डिफ्रैक्शन का जो साइज़ है पैटर्न है वो डिक्रीज़ होगा, तो डिक्रीज़ वाला ऑप्शन सिर्फ दो है, ठीक है। इंटेंसिटी तो इंक्रीज़ होगा क्योंकि ज़्यादा बड़ा होल मतलब ज़्यादा लाइट एंटर करेगा, तो intensity will increase but size of diffraction pattern will decrease, option one. में in YDSE two slits are separated by two millimetre and the screen is placed one metre away, तो स्मॉल डी दे दिया है, कैपिटल डी दे दिया है। व्हेन लाइट ऑफ वेवलेंथ इतना is use, fringe separation क्या होगा, तो बीटा का वैल्यू पूछा है, fringe with lambda D by D, ठीक है। तो लैम्डा आपको है, कैपिटल डी है वन मीटर और स्मॉल डी है टू मिलीमीटर, तो ढाई सौ इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर, तो मिलीमीटर में ये हो जाएगा ढाई सौ इंटू टेन की पावर माइनस थ्री मिलीमीटर, यानी zero point two five millimetre, option four. Twenty twenty one के JEE Main के questions. Question number ninety seven, fringe width of इतना was produced for two slit separated by इतना, तो स्मॉल डी दे दिया है, बीटा दे दिया है, कैपिटल डी दे दिया है, वेवलेंथ लाइट का क्या होगा, ठीक है। तो फ्रिंज विथ होता है लैम्डा डी बाई डी, हमें वेवलेंथ चाहिए तो वेवलेंथ का फॉर्मूला एक्सप्रेशन यहाँ से हो जाएगा D into beta by capital D. Fringe small D है आपका वन मिलीमीटर, छः मिलीमीटर, मिलीमीटर मतलब टेन की पावर माइनस थ्री, और कैपिटल डी जो है वो है टेन मीटर, है ना। तो सिक्स इंटू तीन तीन छः एक सात इतना मीटर, तो नैनोमीटर में छः सौ नैनोमीटर हो जाएगा। आपको नैनोमीटर में आंसर चाहिए था, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा छः सौ। क्वेश्चन में YDSE में slits are separated by gap small D दे दिया, स्क्रीन is placed इतना कैपिटल डी दे दिया, distance between the first and the third bright, ठीक है। तो फर्स्ट और थर्ड ब्राइट के बीच का जो सेपरेशन होगा, distance between first and third bright हो जाएगा टू बीटा, है ना, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड का डिफरेंस टू, ठीक है ना, दो फ्रिंजेस हटेंगे उनके बीच में, है ना, तो two lambda D by D, ठीक है। तो लैम्डा कितना है, फाइव एट नाइन जीरो एंगस्ट्रॉम होगा प्रॉब्ली, ठीक है, यहाँ प्रिंटिंग एरर है, lamb five eight nine zero angstrom, capital D point five, By gap of point five metre, ठीक है, स्मॉल डी है पॉइंट फाइव मिलीमीटर, तो बस इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमें मिल जाएगा। तो ये तो बारह हज़ार हो जाएगा, पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, तो अप्रॉक्सीमेटली बारह सौ इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, तो बारह सौ इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स इसके आसपास है, ठीक है, metre. Distance between the slits is varied with time है जितना, ठीक है, तो ये ओमेगा होगा, D equal to distance between the slit जो है D naught plus A naught sine omega T है, ठीक है। Okay, the difference between the largest fringe width and the smallest fringe width, ठीक है, तो फ्रिंज विथ जो होता है वो लैम्डा डी बाय टी होता है, तो फ्रिंज विथ का मैक्सिमम वैल्यू के लिए उस समय डी मिनिमम होगा, वैल्यू यहाँ से देख सकते हो आप, D naught A naught sine omega T है ना, तो मिनिमम वैल्यू हो जाएगा D minus A naught. Similarly B का, बीटा का मिनिमम वैल्यू के लिए स्मॉल डी का मैक्सिमम वैल्यू यूज़ करेंगे, और कुछ वेरी नहीं कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, और maximum value D naught plus A naught हो जाएगा, क्योंकि साइन ओमेगा टी का मैक्सिमम वैल्यू वन होता है, ठीक है। वाले A naught divided by D square minus A naught square, ठीक है, तो ऑप्शन किससे मैच कर रहा है, ये दोनों सेम ही दिख रहे हैं मुझे। ओके, ऊपर में ए नॉट है ना, हाँ ए नॉट मतलब ऑप्शन टू से मैच कर रहा है। Question in Y D S if the source of light changes from orange to blue, तो विबग्योर अगर आप देखे हो तो ऑरेंज से ब्लू जा रहे हैं, मतलब वेवलेंथ डिक्रीज कर रहे हैं ना, वेवलेंथ सबसे ज़्यादा इसका होता है, इस तरह वेवलेंथ कम होता है, तो ऑरेंज से ब्लू जा रहे हैं मतलब वेवलेंथ डिक्रीज हो रहा है, ठीक है, होगा डिक्रीजेस, बीटा भी डिक्रीज होगा, ठीक है, तो distance between consecutive fringes will decrease, है ना। Number of waves when yellow light propagates through air and through vacuum of same thickness is one, okay, thickness of air column in millimetre क्या होगा, ठीक है, तो थिकनेस मान लो टी है, तो <clears throat> रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर और वैक्यूम दे दिया है, तो difference in the number of wavelengths है ना इज वन, ओके, तो number of wavelengths in air minus number of wavelengths in vacuum, ठीक है। अब number of wavelength in air हो जाएगा thickness divided by lambda in air, thickness divided by lambda in vacuum, है ना, ओके। अब ये चीज़ का वैल्यू क्वेश्चन में दे दिया है वन, थिकनेस कॉमन ले लो, lambda in vacuum minus lambda in air, ठीक है, या इसको चलो सिंप्लीफाई कर लेते हैं पहले ही। ओके, लैम्डा इन एयर क्या होगा, mu times lambda in lambda in vacuum divided by mu of air, है ना, lambda in vacuum divided by mu lambda in vacuum. तो यहाँ से आपको दिख रहा होगा थिकनेस की वैल्यू हो जाएगी lambda V by T mu minus one, यही थिकनेस हो जाएगा ना लैम्डा इन वैक्यूम। अब लैम्डा इन वैक्यूम कितना है, सिक्स थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, ठीक है, तो वैल्यू पुट करेंगे तो सिक्स थाउजेंड एंगस्ट्रॉम, म्यू का वैल्यू कितना है, इतना, माइनस वन मतलब zero point zero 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 three मतलब टू मिलीमीटर। तो आंसर आपको मिलीमीटर में चाहिए था, तो आंसर क्या हो जाएगा, टू, ठीक है। ट्वेंटी वन के अटेम्प्ट्स, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अगस्त और सितंबर वाले अटेम्प्ट्स, ठीक है। Question number one hundred three, width of one of the two slits is three times the other slit. If the amplitude of light is proportional to slit width, amplitude of light slit width के प्रोपोर्शनल है और स्लिट विड्थ का रेशियो थ्री टू वन का है, तो ratio of minimum to maximum intensity, ठीक है, मिनिमम टू मैक्सिमम इंटेंसिटी का रेशियो आपको बोल दिया एक्स बाय फोर है, है ना। अब मिनिमम हो जाएगा A one plus A two का, A one minus A two का स्क्वायर, और मैक्सिमम हो जाएगा A one plus A two का स्क्वायर, ठीक है। टू बाय फोर यानी वन बाय फोर, तो एक्स बाय फोर, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा वन। स्लिट्स आर सेपरेटेड बाय इतना, तो स्मॉल डी दे दिया है, कैपिटल डी दे दिया है, distance between the fourth bright fringes on both sides of central bright is इतना, ओके। अब फोर्थ ब्राइट फ्रिंज जो होता है, ठीक है, उसका लोकेशन जो होता है वो फोर बीटा दूर होता है वो सेंट्रल ब्राइट से, ठीक है। और दोनों फोर्थ ब्राइट के बीच का डिस्टेंस हो जाएगा eight beta, therefore a four beta from central bright होता है, ठीक है ना। तो वैसे दूसरा वाला उस तरफ जो फोर्थ ब्राइट होगा वो भी four beta from central bright होगा, तो दोनों फोर्थ ब्राइट के बीच का डिस्टेंस, एक उस तरफ एक इस तरफ के बीच का डिस्टेंस एट बीटा हो जाएगा, ठीक है। साइज टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर है ना। तो फ्रीक्वेंसी पूछा है तो बीटा का वैल्यू लिख देते हैं लैम्डा डी बाय डी, ठीक है। लैम्डा, लैम्डा कितना है, ओके लैम्डा ही तो पता करना है, lambda D by D, capital D कितना है one point five divided by small D, small D है two point, okay sorry small D है ज़ीरो पॉइंट थ्री मिलीमीटर, ठीक है। कैपिटल डी इतना, स्मॉल डी इतना है ना, ये टू पॉइंट फोर सेंटीमीटर है, ठीक है। तो यहाँ से लैम्डा मिल जाएगा, डर आया, ठीक है। पूछा है फ्रीक्वेंसी क्या होता है, सी बाय लैम्डा, सी होता है थ्री इंटू टेन की power eight, five into ten की पावर फोर्टीन हर्ट्स, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा five. Two coherent sources have intensity equal intensity I naught. In the interference pattern the intensity of light at minima is zero, what will the intensity at maxima, ठीक है। तो अगर मिनिमा पे ज़ीरो है, ठीक है, तो मैक्सिमा पे तो हमें पता है फोर आई नॉट ही तो होता है, तभी तो एवरेज सेम आएगा। हमें तो क्या पता है एवरेज क्या होना चाहिए, टू आई नॉट होना चाहिए। तो अगर ये ज़ीरो है तो ज़ीरो का फोर आई नॉट के साथ ही तो एवरेज टू आई नॉट का होगा, ठीक है। तो ये फोर आई नॉट होना चाहिए। A source of light is placed in front of screen, intensity of light on the screen is I. Two polaroids P1 P2 are placed in such a way, uh, it between, uh, is placed between the source of light and the screen such that the intensity of light on screen is I by 2. Okay, by an angle of how much degree so that the intensity of light becomes 3I by 8. Okay, ठीक है, तो P1 और P2 पहले पैरेलल रखे हुए होंगे तभी तो आई है, क्योंकि अनपोलराइज लाइट है ना। Source of light is placed in front of a screen, ठीक है, कुछ बोला नहीं गया, मैं अनपोलराइज लाइट ही मान रहा हूँ, ठीक है। तो अनपोलराइज लाइट है, इंटेंसिटी इतना है उसका, ठीक है। पहला पोलराइजर से पास होने के बाद इंटेंसिटी आधा हो जाएगा, दूसरे से पास होने के बाद है, इसका मतलब है कि दोनों पैरेलल है, ठीक है। ये पहला केस है। सेकेंड केस में दूसरे वाले को रोटेट कर दिए हम लोग, दूसरा वाला पोलराइज़र रोटेट कर दिए हम लोग, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इन दोनों के बीच का एंगल अभी थीटा है तो मलूस लॉ से, क्योंकि ये पोलराइज लाइट है, याद रखना ये भी पोलराइज लाइट था, पोलराइज लाइट है तो कॉस स्क्वायर थीटा टाइम्स हो जाएगा इमरजेंट लाइट का इंटेंसिटी, और ये थ्री आई बाय एट के बराबर है। तो कॉस थीटा यहाँ पे रूट थ्री बाय मतलब थीटा हो जाएगा आपका थर्टी डिग्री, तो थर्टी डिग्री से उसको रोटेट किए होंगे, ठीक है। आंसर हो जाएगा थर्टी डिग्री से पूछा था ना, तो thirty. Double slit and the interference is observed on screen 1.5 meter away. The separation between the slits इतना। First violet and red fringes are formed 2 millimeter and 3.5 millimeter away from the central white fringe. The difference in wavelengths of red and violet, ठीक है। तो फर्स्ट ब्राइट, जो फर्स्ट ब्राइट होता है, ठीक है, उसका लोकेशन क्या होता है, लैम्डा डी बाई डी, है ना, यही तो होता है ना। तो फर्स्ट रेड फर्स्ट वायलेट बनेगा इतने लोकेशन में, ठीक है ना, फर्स्ट वायलेट बनेगा इस लोकेशन में, है ना, और फर्स्ट रेड जो बनेगा वो इतने लोकेशन में बनेगा, lambda of red D by D, ठीक है। ओके, डिफरेंस इन वेवलेंथ पूछा है तो दोनों का डिफरेंस निकाल लो, ठीक है। Lambda red minus lambda violet कर, क्योंकि ये बड़ा है ना, इसलिए बस पॉजिटिव रखने के लिए, ठीक है। अब डेल्टा वाई तो हमें पता है थ्री पॉइंट फाइव माइनस टू यानी वन पॉइंट फाइव मिलीमीटर होगा, और ये पूछा गया हमसे lambda of red minus lambda of violet into D by D, capital D है वन पॉइंट फाइव और स्मॉल डी है ज़ीरो पॉइंट थ्री मिलीमीटर। वाले को मैं नहीं लिख रहा हूँ उसका unit. Lambda of red minus lambda of violet हो जाएगा one point five into one point five one point five cancel, point three into millimetre into millimetre यानी टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक है। तो थ्री इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर, तो नैनोमीटर में हो जाएगा थ्री हंड्रेड नैनोमीटर है, तो थ्री हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। अच्छा लगा होगा, बहुत बड़ा लेक्चर था, एक सौ सात क्वेश्चंस किए, मतलब तीन चार क्वेश्चन रिपीट हो गए थे, तो एक सौ तीन एक सौ चार क्वेश्चन तो किए ही होंगे, ठीक है। बताना कमेंट में कैसा लगा, और PDF तो आपको पता है Telegram channel पर मिल जाएगा, डी वाई जी सर लिंक भी मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, कमेंट ज़रूर करना, फीडबैक ज़रूर देना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, अंटिल then bye.